हेलो एवरीवन, मैं फिर से स्वागत करता हूं आपका इस सीरीज़ की एक और नए बेहतरीन चैप्टर के साथ। तो आज का हमारा सेशन रहने वाला है Mathematical operations. तो आपको पता ही है कि हमने एक सीरीज़ स्टार्ट की हुई है जिसमें हम TCS द्वारा पूछे गए एसएससी के जितने भी एग्जाम्स हैं, CHSL, CGL, MTS, CPO, तो इन सभी एग्जाम में जितने भी आपके टॉप लेवल के टॉपिक वाइज क्वेश्चन बनते हैं उन सारे के सारे टॉपिक वाइज क्वेश्चंस की हम क्या है विद डिटेल एक्सप्लेनेशन जो है बेस्ट मेथड के साथ प्रैक्टिस कर रहे हैं। ओवरऑल देखा जाए हम रीजनिंग की पूरी की पूरी रीजनिंग की रिवीजन कर रहे हैं। तो इससे पहले हम काफ़ी चैप्टर्स जो हैं वो कवर अप कर चुके हैं, जिसमें कि coding, decoding, blood relation, analogy, dice, मतलब दो चार और भी चैप्टर्स हैं जो ऑलरेडी हो रखे हैं। तो अगर आपने वो सेशंस अभी तक नहीं देखे हैं तो ज़रूर जाके देखिए। अगर आपको उनकी पीडीएफ चाहिए तो ऐप डाउनलोड कीजिए। ऐप के अंदर यूट्यूब पीडीएफ का नाम का टैब है, वहाँ पर आपको सारी की सारी पीडीएफ्स मिल जाएंगी। ओके, चलो बाकी डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है इस playlist का, कि जितने भी हमारे टॉपिक्स हो चुके हैं वो सारे के सारे आपको एक सिंगल playlist में ही मिल जाएंगे, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट मैसेज करते हैं कि playlist बनवा दीजिए। गाइस ऑलरेडी playlist बनी हुई है, आप डिस्क्रिप्शन में देखिए, आपको playlist का लिंक भी दिया हुआ है। तो चलो शुरू करते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए। आज का हमारा सेशन रहने वाला है Mathematical operations. कई जगह इस टॉपिक का नाम कोडेड इक्वेशन के नाम से भी है। कुछ एक बुक्स के अंदर इसे सिंबल्स एंड नोटेशंस भी बोला गया है। हिंदी में बात करें गणितीय संक्रियाएं। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है और एग्जाम में आपको पक्का आता है। 2020-21 की बात करें तो CHSL की शिफ्ट के अंदर जितने भी शिफ्ट हुई थी CHSL exam में, मोस्टली शिफ्ट में इसी चैप्टर से ही चार पांच क्वेश्चन भी पूछे गए हैं डायरेक्टली, वो एक ही सिंगल टाइप के। तो हम ये एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि अगर एग्जाम में क्वेश्चन आया तो दो ही बनेंगे, एक या दो बनेंगे, इतने ज़्यादा नहीं है कि पूरे के पूरे 25 में से क्वेश्चन आपको पांच क्वेश्चन तो Mathematical ऑपरेशन के ही आ गए। तो इन चैप्टर में क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का तरीका ध्यान से देखिएगा, क्योंकि बहुत से कैंडिडेट्स को क्या है कुछ एक टाइप्स ऐसी बनती हैं जो काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग लगती है। तो ध्यान से समझिएगा, करने की अप्रोच आपको पता होनी चाहिए। तो बेसिक तो वैसे आपको पता ही होगा, मैं फिर भी एक हल्का सा आपको ओवरव्यू ज़रूर दे दूंगा। चलिए सुनिए, तो आपको वैसे ऑलरेडी पता ही है कि हम ये जो चैप्टर है किसको टारगेट करते हुए सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, बोडमास रूल को। तो बोडमास रूल हमारा क्या कहता है, जिसमें आपको हर एक टर्म का आइडिया होना चाहिए। पहली टर्म है बी, that is bracket.
कि हमारे पास कोई भी आप अगर इक्वेशन अवेलेबल होगी उसमें हम सबसे पहले क्या है ब्रैकेट्स को सॉल्व करते हैं। अब ब्रैकेट्स की भी प्रायोरिटीज़ है, तो ब्रैकेट देखा जाए पूरी इक्वेशन में आपको तीन ही होंगी, या तो होंगी आपको राउंड ब्रैकेट्स, उसके बाद आती हैं आपकी कर्ली ब्रैकेट्स और उसके बाद आती हैं आपकी स्क्वायर ब्रैकेट्स। तो जिस तरह से मैंने ये ब्रैकेट्स डिफाइन की है अकॉर्डिंगली इक्वेशन में उन्हें आपको ही ऐसे ही सॉल्व करना है कि अगर आपके पास ये कंप्लीट सारी की सारी ब्रैकेट्स का सेट अवेलेबल है तो सबसे पहला हमारा टास्क रहेगा कि हम राउंड ब्रैकेट्स को सॉल्व करेंगे, उसके बाद कर्ली ब्रैकेट्स को ओपन करेंगे या उसे सॉल्व करेंगे, लास्ट में बारी किसकी आएगी, स्क्वायर ब्रैकेट्स की। नेक्स्ट हमारी टर्म रहती है ऑफ। ऑफ का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन। हालांकि मल्टीप्लिकेशन आगे भी गिवन है, बट यहाँ पर ऑफ अगर अवेलेबल है और मल्टीप्लिकेशन भी हो रही है किन्हीं भी दो नंबर्स में, तो हम ऑफ को पहले प्रायोरिटी देते हैं। बाकी मीनिंग्स आपको पता ही है, ये हो गया डिवीजन और ये हो गया मल्टीप्लिकेशन, ये हो गया एडिशन और फिर क्या हो गया सब्ट्रैक्शन। तो इसी सीक्वेंस को फॉलो करते हुए, बोर्ड मास के सीक्वेंस को फॉलो करते हुए हम पूरी की पूरी इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। लास्ट में जाके आप एडिशन और सब्ट्रैक्शन कुछ भी कर सकते हो, ये मैटर नहीं करेगा कि आप पहले सब्ट्रैक्शन को टारगेट कर रहे हो या एडिशन को टारगेट कर रहे हो। ओके, चलो, हालांकि देखा जाए तो बोर्ड मास का कंप्लीट नेम क्या है वैसे, वी बोर्ड मास। तो वी का मतलब क्या होता है, वेनिकुलम, मतलब के बार। अगर मैं आपको एक इक्वेशन गिवन करूं चार गुना पाँच माइनस छः डिवाइडेड बाय दो, तो बोर्ड मास रूल क्या कहता है कि हम सबसे पहले डिवीजन करेंगे, भाग का साइन उठाएंगे, उसे पहले सॉल्व करेंगे, फिर मल्टीप्लिकेशन की बारी आएगी, फिर एडिशन और सब्ट्रैक्शन। ठीक है, बट चलो मैं इसे थोड़ा सा एक्सटेंड कर रहा हूँ और बट अगर मैं यहाँ पर आपको कहता हूँ कि यहाँ पर आपको तीन और चार के ऊपर एक बार अवेलेबल है, बार का मतलब क्या होता है, वेनिकुलम, तो आप यहाँ पर सबसे पहले प्रायोरिटी किसको देंगे, इस बार के साइन को, कि यहाँ पर पहले वो बार सॉल्व होगा। तो चार और तीन सात गुना पाँच माइनस छः भाग दो। इसके बाद आपका एग्जैक्ट जो भी सीक्वेंस है बोर्ड मास रूल का उसी ही फॉलो अप करेंगे। तो हालांकि जितने भी एग्जाम्स हो रहे हैं एसएससी के, उसमें इस बार या वेन्यूकुलम का रोल हो ही नहीं रहा। यहाँ पर जो क्वेश्चन आजकल बन रहे हैं वो ब्रैकेट से भी बन रहे हैं। पहले क्या होता था, सिंपल सी इक्वेशन दी, दी, दे दी जाती थी जिसमें डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन, एडिशन और सब्ट्रैक्शन होती थी। अब क्या है, पिछले दो तीन सालों में ब्रैकेट्स को भी प्रेफरेंस दी जा रही है, ब्रैकेट्स को भी इंक्लूड किया जा रहा है। ऑफ भी नहीं देखा गया अभी तक, बट जैसे जैसे ईयर टू ईयर एग्जाम में क्वेश्चंस का लेवल बढ़ रहा है तो ऑफ भी आने लग जाएगा, क्या पता वेन्यूकुलम भी आ जाए। तो अनप्रेडिक्टेबल है अभी तक के लिए रीजनिंग का जो सेक्शन है या उसमें जो क्वेश्चन का लेवल है। ओके, तो बोर्ड मास रूल से रिलेटेड आपने एक क्वेश्चन तो बहुत सारे देखे होंगे, तो यहाँ पर हम मॉडरेट से हाई लेवल के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, बेहतरीन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आपको बेसिक से बिल्कुल भी सीखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि मैं ये एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ कि आपने कहीं ना कहीं से या मुझसे या किसी और टीचर से ये टॉपिक्स ऑलरेडी पढ़ रखे हैं, जितने भी हम ये सीरीज में चैप्टर्स डिस्कस कर रहे हैं।
तो एक जनरल सा ओवरव्यू रहेगा स्टार्टिंग में, ये मत एक्सपेक्ट कीजिएगा कि आपको बेसिक से ही सारी की सारी चीज़ें करवाऊँ। यहाँ पर हम सिर्फ जो है मेथड सीखेंगे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के, उन्हें जल्दी से जल्दी एग्जाम में किस तरह से टारगेट करना है, क्योंकि इजी क्वेश्चन तो हो ही जाते हैं। प्रॉब्लम कहाँ आती है, जो क्वेश्चंस टाइम कंज्यूमिंग कंज्यूमिंग होते हैं। ओके, उनको हैंडल करने की अप्रोच देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन हम डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें कि आपको कुछ ना कुछ Mathematical operations दिए गए हैं, मतलब हर एक टर्म का आपको मीनिंग अवेलेबल है कि P का मतलब यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन है, Q का मतलब डिवीजन है, R का प्लस है, S का क्या है माइनस। तो हमें बताना है then what will come in place of question mark. Question mark मतलब पूरी इक्वेशन को सॉल्व करने पे इस क्वेश्चन मार्क मतलब इस इक्वेशन की वैल्यू क्या रहने वाली है। तो आपने ये बेसिक क्वेश्चन तो देख ही रखा होगा। तो पहला आइडिया आपको बस ये लेके चलना है कि जब भी इस तरह का क्वेश्चन है तो आपको ये नोटेशंस नहीं पढ़ने हैं कि किसका मीनिंग क्या है, डायरेक्टली आपको फोकस किसके ऊपर करना है, अपनी इक्वेशन के ऊपर। ओके, बस इतना टास्क करना है। अभी तक के लिए जो आपकी अप्रोच है, पहले मैं तो उससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाता हूं, फिर मेरे तरीकों को आप फॉलो कर सकते हो। पहले आप अपने वाला मेथड देखिए, आप अभी तक के लिए क्या करते आ रहे हो, 130, यहां पर S का मतलब क्या हो गया माइनस, उसके बाद क्या है 61, पूरी नहीं आएगी इक्वेशन, फिर से देखिए क्या था 130 माइनस 61, आर का मतलब वहां पर क्या है प्लस, ब्रैकेट में कितना हो गया 23 P4, P का मतलब क्या हो गया मल्टीप्लिकेशन, इस तरह से ही होगा। उसके बाद देखिए S का मतलब यहां पर क्या हो गया माइनस, माइनस एट्टी थ्री, आर का मतलब क्या हो गया फिर से प्लस 62, Q का मतलब क्या है डिवाइडेड बाय 2। आप ऐसे ही सॉल्व करते हैं कि सबसे पहले सारे के सारे सिंबल्स जो हैं वो रिप्लेस कर देते हैं अकॉर्डिंगली जो आपको क्वेश्चन में दिए गए हैं। तो सबसे पहला टास्क क्या रहता है, ब्रैकेट्स को सॉल्व करने का। तो अगर हम ब्रैकेट्स को सॉल्व करें तो ध्यान से देखिएगा, तेईस को चार से गुना करो 92, ब्रैकेट ओपन हो गई, माइनस एट्टी थ्री प्लस, फिर इस ब्रैकेट को सॉल्व करो तो कितना आ जाएगा 31। फिर उसके बाद हमारा टारगेट क्या रहता है एडिशन करना, फिर उसके बाद क्या रहता है सब्ट्रैक्ट करना। अब ऐसे ही सॉल्व करेंगे ना, तो देखो कंपलसरी नहीं है कि पहले एडिशन ही टारगेट करनी है, आप पहले सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हो नंबर्स को। एडिशन सब्ट्रैक्शन में मैटर नहीं करती हैं ये चीज़ें, बस आपको थोड़ा केयरफुली अटेम्प्ट करना होगा इक्वेशन को कि माइनस वाली टर्म्स कौन सी हैं और प्लस वाली टर्म्स कौन सी हैं। एक तो आप ऐसे करते आ रहे हो सॉल्व, बट आपको क्या है कहीं ना कहीं स्टेप्स को सेव भी करके चलना है। ज़रूरी नहीं है कि मुझे सारे के सारे पहले साइंस को रिप्लेस करना है उसके बाद इक्वेशन को सॉल्व करना होगा, बिल्कुल भी नहीं।
अब जैसे कि यहाँ पर मैंने सिंबल्स को रिप्लेस तो कर दिया, अब आप यहाँ पर एक काम कर सकते हो, आप अपना एक स्टेप सेव कर सकते हो। अभी तक के लिए सिर्फ मैंने ब्रैकेट को सॉल्व किया, फिर यहाँ पर डिवीजन का साइन होता तो एक और स्टेप क्रिएट होता, फिर मैं डिवाइड बाय के साइन को सॉल्व करता, फिर अगले स्टेप में मल्टीप्लीकेशन का साइन होता तो मैं मल्टीप्लीकेशन को सॉल्व करता। मतलब स्टेप बाय स्टेप जो बोर्ड मास का सीक्वेंस है अकॉर्डिंगली आप क्वेश्चन को सॉल्व करते जाते, यही होता। बट कुछ एक इक्वेशन के अंदर ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं आपको जिसमें इक्वेशन के अंदर जरूरी नहीं है कि आपको डिवीजन को ही देखना है अकेला, फिर अगले स्टेप में मल्टीप्लीकेशन को देखना है। आप सिंगल स्टेप के अंदर कहीं ना कहीं डिवीजन भी कर सकते हो, मल्टीप्लीकेशन भी कर सकते हो, एडिशन और सब्ट्रैक्शन भी कर सकते हो। जैसे कि यहां पर थोड़ा ध्यान से देखिएगा, इस स्टेप के अंदर देखो मैं क्या करने वाला हूं। हमारे पास यहां पर रिप्लेसमेंट तो हो गई, हर एक नोटेशन को हमने यहां पर इंटरचेंज कर दिया। अब मुझे यहां पर देखना है कि मल्टीप्लीकेशन का साइन कहां है, डिवीजन का साइन कहां है। आप एक ही स्टेप के अंदर मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन कर सकते थे, हालांकि यहां पर दोनों के दोनों साइंस ब्रैकेट्स के अंदर इंक्लूडेड है। तो अगर मैं यहां पर आपको सिंपल एक इक्वेशन दे दूं, बारह गुना चार माइनस छः प्लस नौ डिवाइडेड बाय तीन, ओके। तो आप अभी तक के लिए क्या कहेंगे कि पहले तो डिवाइड सॉल्व होगा, तो आप कैसे लिखेंगे बारह गुना चार माइनस छः प्लस तीन, नौ भाग तीन कितना हुआ, तीन ही हुआ। बट यहां पर आप एक ही सिंगल स्टेप में मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन को फॉलो अप कर सकते हो एक ही शर्त के ऊपर। अगर तो ये डिवीजन और मल्टीप्लीकेशन का जो साइन है इनमें और डिफरेंट साइंस का गैप है, मतलब प्लस और माइनस का गैप है, तो आप इन्हें सिंगल स्टेप में ही फॉलो कर सकते हो। बट अगर मैं आपको एक इक्वेशन दे दूं बारह गुना छत्तीस डिवाइडेड बाय चार इस तरह से, तो आप सिंगल स्टेप में मत करिएगा इस चीज़ को फॉलो अप। पहले आपको क्या करना है, डिवाइडेड बाय के साइन को सॉल्व करना है, उसके बाद आपको मल्टीप्लीकेशन का साइन सॉल्व करना है, क्योंकि इन बिटवीन देखो आपको कोई भी प्लस और माइनस के साइंस अवेलेबल नहीं है। ओके, तो जब भी आपको दोनों के दोनों साइंस, एक प्लस मल्टीप्लाई का साइन और डिवाइडेड बाय का साइन कंसेक्यूटिव अवेलेबल हो एक साथ, तो उन्हें स्टेप बाय स्टेप सॉल्व कीजिए। अगर आपको उन दोनों साइंस के बीच में कुछ डिफरेंट साइंस मतलब प्लस या माइनस के साइंस अवेलेबल हैं, तो आप इन्हें सिंगल स्टेप में ही कंप्लीट कर सकते हो। जैसे कि मैं इस इक्वेशन को किस तरह से सॉल्व करता जो आपको ऊपर दी गई है अभी तक के लिए, मतलब जो मैंने यहाँ पर लिखी है, तो इस इक्वेशन को हम लिख सकते हैं डायरेक्टली अड़तालीस माइनस छः प्लस तीन। ओके, तो ये बेसिक चीज़ें हैं, काफ़ी यूजफुल रहते हैं, ये टाइम सेविंग अप्रोच कहते हैं इसे। आप आप इसे फॉलो कर सकते हो। तो बेसिकली आपको प्रैक्टिस इससे करनी है। देखो स्टार्टिंग है तो थोड़ा सा फ्लो बनाना पड़ेगा, क्योंकि कुछ एक कैंडिडेट ऐसे भी हैं जो मुझसे पहली बार पढ़ रहे होंगे, तो उनको तरीका पता होना चाहिए ना कि मैं कैसे क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा हूँ। ये ना हो आगे चल के मैं डायरेक्टली नंबर लिखूं और आपके पल्ले ही ना पड़े, भाई ये क्या लिख दिया और ऐसा क्यों लिखा गया।
ओके, तो स्टार्टिंग में स्पीड हमारी स्लो रहेगी ताकि एक ट्यूनिंग मैच हो जाए, जो मैं आपको कन्वे करने जा रहा हूँ, जो आप समझ रहे हैं यहाँ पर चीज़ें। ठीक है, चलो अब समझ में आ गया। अब यहाँ पर देखिए ऊपर दी गई इक्वेशन के अंदर मुझे एक बात बताओ, ये माइनस का साइन है, ये प्लस का साइन है। अब ये 61 में वैल्यू ऐड कब होगी? जब आप इसे मल्टीप्लाई कर देंगे। बट इनके ऊपर तो कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा ना अभी स्टार्टिंग के लिए, तो आप इसे कैसे सॉल्व कर सकते हो? देखो 130 माइनस सिक्सटी वन कर सकते हो डायरेक्टली, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, अगर अभी डायरेक्टली करना चाहें तो धीरे धीरे हम अगले क्वेश्चन में आपको मैं अप्रोच बता दूंगा। अभी तक के लिए जैसे आप करते आ रहे हो वैसे करो। ठीक है, 92 माइनस 83 प्लस 31। कैलकुलेशंस को इजी बनाते हैं। ये देखो, ये माइनस का 61 है, ये प्लस का 31 है। Minus sixty one plus thirty one, minus होगा, प्लस माइनस माइनस ही होता है, तो ये कितना हो गया 30। क्लियर है? ओरली करवा रहा हूँ। ये कितना हो गया माइनस का 30, ये बना माइनस का 30 और ये है प्लस का 130। 130 माइनस 30 कितने हो गए? 100 हो गया। 100 में बानवे और जोड़ दो, अगर बानवे नहीं जोड़ना तो 92 माइनस 83 कर दो, कितना हो गया 9 हो गया। 100 और 9 कितना हो गया 109 मेरा फाइनल आंसर। देखो मैंने क्या किया, मैंने यूनिट डिजिट्स को टारगेट किया। यूनिट डिजिट्स कैसे देखे? <coughs> ध्यान से देखिए, <coughs> सॉरी, 130 में 31 जोड़ दो, क्योंकि दोनों टर्म्स क्या है, पॉजिटिव है, प्लस वाली है। 130 और 31 कितने हो गए 161। 161 में से ये माइनस का 61, 61 जो है वो माइनस कर दो, ये हो गया 161 माइनस इकसठ कितना हो गया 100 हो गया। फिर इनके ऊपर आ जाओ, ये प्लस का 92 है, ये माइनस का 83 है। 92 माइनस 83 कितना हो गया 9। इनसे रिजल्ट 100 आया था, 100 और 9 कितने हो गए 109। पर ध्यान रखना है कि छोटी वैल्यू के साथ माइनस का साइन आए, बड़ी वैल्यू के साथ अकॉर्डिंगली साइन आएगा ना, या तो प्लस का आएगा या तो माइनस का आएगा। समझ आ गया? अब जैसे कि अगले क्वेश्चन की तरफ देखिए, अब यहाँ पर देखो सारी की सारी ब्रैकेट्स इंक्लूडेड है। तो यहाँ पर देखो आपको क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है। इतना तो मुझे क्लियर है कि मुझे पहले ब्रैकेट्स ओपन करनी होंगी, और ब्रैकेट भी कौन सी, राउंड ब्रैकेट भी है यहाँ पर, कर्ली ब्रैकेट्स भी हैं और स्क्वायर ब्रैकेट भी हैं। तो पहले हम राउंड ब्रैकेट्स को ओपन करके देखते हैं। ये देखो मल्टीप्लिकेशन का साइन है, आपको सिंबल रिप्लेस करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली सॉल्व करना है, क्योंकि राउंड ब्रैकेट सॉल्व होने वाली है जिससे कि हम कर्ली ब्रैकेट्स में लिखेंगे। ठीक है, तो कर्ली ब्रैकेट देखो यहां से लेके यहां तक अवेलेबल है। ओके, तो इनका रिजल्ट हम डिटरमिन कर लेते हैं। जैसे कि यहां पर मल्टीप्लिकेशन का साइन क्या है, माइनस, तो 38 माइनस 23 कितना हो गया 15। इसके बाद माइनस का साइन यहां पर क्या है, प्लस, तो माइनस की जगह प्लस आ गया। डिवाइडेड बाय के साइन का मतलब क्या है, मल्टीप्लाई, तो इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो 4 को 3 से गुना करो तो कितना आ जाएगा 12। ये हो गया आपका करली ब्रैकेट का केस। समझ आ गया इतना। फिर उसके बाद देखिए क्या है, फिर प्लस का मतलब यहां पर क्या कहता है, डिवाइडेड बाय, छः माइनस का मतलब यहाँ पर क्या है, माइनस का मतलब यहाँ पर क्या है, प्लस। तो छः प्लस तीन कितना हो गया, नौ। ये आपकी स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज हो गई, ठीक है। तो पहले आपको देखना है कर्ली ब्रैकेट कहाँ से लेके कहाँ तक है, पहले उसे सॉल्व कर लो राउंड ब्रैकेट्स के केस में, जैसे कि अभी किया। फिर वो कर्ली ब्रैकेट जो है किसके अंदर इंक्लूडेड है, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर इंक्लूडेड है, तो स्क्वायर ब्रैकेट को टारगेट करो, क्योंकि ब्रैकेट्स अपने आप में काफ़ी ज़्यादा वैल्यू रखती हैं यहाँ पर। अगर आपने ब्रैकेट्स का कंसर्न यहाँ पर नहीं लेके चला तो क्वेश्चन आपका टोटली रॉन्ग, आप आंसर डिटरमिन ही नहीं कर पाओगे, पक्का गलती होगी। ओके चलो, तो उसके बाद क्या है, divided by two. Divided by का मतलब क्या है, मल्टीप्लाई। बस इस इक्वेशन को सॉल्व कीजिए। पहले करली ब्रैकेट सॉल्व करेंगे इस केस में, तो बारह और पंद्रह कितना हो गया, सत्ताईस भाग नौ। ओके, सत्ताईस भाग नौ करेंगे तो कितना आ गया, तीन। तीन गुना दो करेंगे तो आंसर कितना आ गया, छः। ठीक है, तो ये वाला स्टेप भी सॉल्व वर्बली किया जा सकता था। आप ऐसे ही देखेंगे, सत्ताईस को नौ से डिवाइड करोगे तीन, तीन गुना दो, ये वाली ब्रैकेट हो जाएगी, तो फिर कितना आ जाएगा, छः। मतलब सिंगल स्टेप का आंसर है, मल्टीपल स्टेप्स क्रिएट नहीं करने आपको, इस चीज़ का ध्यान रखना। समझ आ गया होगा। अब करें आगे। अब इन क्वेश्चन के ऊपर देखिए, ये सिंबल्स का सीक्वेंस आपको रिप्लेस करना है जिससे आपकी इक्वेशन जो है वो बैलेंस हो जाए। आपने काफ़ी बार देखा होगा। तो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैं आपको एक ट्रिक बताता हूं। यहां पर आपको क्वेश्चन जो है अब से जितने भी डिस्कस होंगे, हर एक क्वेश्चन आपको ऑप्शन के थ्रू ही सॉल्व करना होता है। ऑप्शन के थ्रू सॉल्व करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो सकता है वो क्वेश्चन, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग कैसे, पहले आप ए ऑप्शन रख के देखेंगे, फिर चेक करेंगे ये 83 या फाइनल रिजल्ट इक्वेशन बैलेंस होती है नहीं, ना हुई तो बी ऑप्शन उठा के देखेंगे, वो ना हुआ तो सी ऑप्शन उठा के देखेंगे, वो ना हुआ तो डी, तो आंसर है ही है, इसे रख के नहीं देखना फिर, ठीक है। सिंगल अटेम्प्ट में ही क्वेश्चन सॉल्व करना है, तो काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग रहेगा। तो हम क्या है यहाँ पर हिट एंड ट्रायल लगाना सीखेंगे। हिट एंड ट्रायल लगाने के लिए मैं आपको कन्वे कर देता हूँ कि आपको पहले कौन से साइन को प्रायोरिटी देनी है, फिर उसके बाद कौन से साइन को। सबसे पहले हमारा फोकस होगा कि हम पूरी की पूरी इक्वेशन में हिट एंड ट्रायल लगा के देखेंगे, जिसमें डिवाइडेड बाय के साइन को हम सबसे पहले टारगेट करेंगे। डिवाइडेड बाय का साइन अगर मेरे लिए इक्वेशन के अंदर यूजफुल रहा, ठीक है, तो बहुत बढ़िया है, अगर नहीं तो फिर मैं मल्टीप्लिकेशन के साइन को भी टारगेट करके चलूंगा। कैसे, वो क्वेश्चन में एग्जाम्पल के थ्रू बताऊंगा। अब सुनिए ध्यान से। सबसे पहले मैं बात करने जा रहा हूं डिवाइडेड बाय के साइन की। देखिए आप इसे किस तरह से यूसेज में ला सकते हैं। हमें क्या करना है, इस पूरी की पूरी इक्वेशन में कोई बड़ा नंबर टारगेट करना है, ठीक है। कोशिश करना वो सबसे बड़ा दिखाई दे। सबसे बड़ा नंबर अभी तक के लिए मुझे कौन सा अवेलेबल है, 156। ओके, हिट एंड ट्राई लगवाना सिखा रहा हूं कि आपको अगर ऑप्शन के थ्रू ही करना है, मुझे सारी ऑप्शंस ना पिक करनी पड़े, मैं कुछ एक ऑप्शंस को अवॉइड करके चल सकता हूँ।
ओके, सिर्फ वही ऑप्शन उठाएंगे जहां पर आपको प्रोबेबिलिटी लगे कि हाँ संभावना है इससे ज़्यादा है कि इससे मेरा क्वेश्चन का आंसर आ सकता है। तो एक सौ छप्पन मुझे सबसे बड़ा नंबर दिखाई दिया। आपको क्या करना है, उस एक सौ छप्पन के बाद वाली संख्या को टारगेट करना है। एक सौ छप्पन के बाद यहां पर क्या है, तेरह। बस ये क्रॉस चेक कीजिए क्या वो बड़ी संख्या उसके बाद आने वाली छोटी संख्या का मल्टीपल या गुणांक है या नहीं। अब देखो एक सौ छप्पन तेरह के टेबल पे आता है, तेरह को बारह से गुना कर दो कितना आ जाएगा, एक सौ छप्पन। तो ये इसका मल्टीपल है ना, एक सौ छप्पन जो है तेरह का मल्टीपल है, तेरह से एग्जैक्टली डिविजिबल है। तो फॉर श्योर इसके बीच में आप क्या है, इन दोनों टर्म्स के बीच में डिवाइडेड बाय का साइन रिप्लेस कर सकते हो। हिट एंड ट्रायल सिखा रहा हूं, मुझे हर एक इक्वेशन को सॉल्व नहीं करके देखना है, ठीक है। मैं कुछ एक ऑप्शन में दी गई इक्वेशंस को टारगेट करूंगा, मतलब कि यहां पर मुझे डिवाइडेड बाय का साइन चाहिए। इतना क्लियर हो गया। अब ये डिवाइडेड बाय का साइन मुझे कितने नंबर पे बैठा हुआ दिखाई देगा, ये एक दो तीसरे नंबर पे दिखाई देगा। ऑप्शन के थ्रू देखिए ऐसा कौन सा साइन का सीक्वेंस है जहां पर आपको थर्ड प्लेस पे डिवाइडेड बाय दिख रहा हो। तीसरे नंबर पे क्या है, मल्टीप्लीकेशन का साइन। यहां से आप इस ऑप्शन को अवॉइड कर सकते हो। हमें देखिए रिजल्ट क्या चाहिए, तिरासी। अगर मैं तीसरे नंबर पे इधर मल्टीप्लीकेशन का साइन लगा दूंगा तो एक सौ छप्पन का तेरह गुना, सोचो कितनी वैल्यू हो जाएगी, एक सौ छप्पन का तेरह गुना अठारह सौ के करीब जाएगी वैल्यू। बट हमें तो रिजल्ट सिर्फ दो डिजिट की वैल्यू में चाहिए, तो आप ऐसे ऑप्शन को डायरेक्टली एलिमिनेट कर सकते हो। देखो एक होता है अवॉइड करना, अवॉइड मतलब मैं उसे होल्ड पे रख के चल रहा हूं। एक होता है एलिमिनेट करना, एलिमिनेट मतलब इसकी जरूरत ही नहीं है क्योंकि इससे आंसर कभी आने ही नहीं वाला। तो ये दोनों टर्म्स का ध्यान रखिएगा, किसको हम अवॉइड करके या होल्ड पे रख के चलेंगे या किसे हम डायरेक्टली एलिमिनेट करेंगे। अब यहां पर देखिए तीसरे नंबर पे डिवाइडेड बाय का साइन है तो मेरा ये आंसर हो सकता है। इधर भी देखिए तीसरे नंबर पे डिवाइडेड बाय का साइन है, ये भी मेरा आंसर हो सकता है। अब यहां पर तीसरे नंबर पे माइनस का साइन है। अब डिवाइडेड बाय देखो कहां पर आ रहा है, डिवाइडेड बाय आ रहा है चार डिवाइडेड बाय एक सौ छप्पन, ठीक है। अब चार डिवाइडेड बाय एक सौ छप्पन करेंगे तो यह क्या है, एक फ्रैक्शन क्रिएट करेगा, एक फ्रैक्शन क्रिएट कर देगा। तो मोस्ट ऑफ द टाइम आप देखेंगे जहां कहीं से भी प्रैक्टिस कीजिए 99.99999% केसेस में जितना भी आपको यहां पर रिजल्ट दिखेगा वो एक न्यूमरल वैल्यू में होता है, ना कोई डेसिमल में होगा ना कि कोई फ्रैक्शनल वैल्यू में आता है। जितने भी यहाँ क्वेश्चन आप उठा के देख सकते हैं। हाँ, आने वाले टाइम में कुछ नहीं पता, फ्रैक्शंस में भी क्या पता क्वेश्चंस आने लग जाए जिस तरह से लेवल बढ़ रहा है, ठीक है। तो चीज़ों को फॉर ग्रांटेड नहीं लेके चलेंगे। अगर आपको ये मेथड्स क्लियर है, क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का तरीका पता है, तो अगर चाहे लेवल बढ़ भी जाए तो आपको कभी भी दिक्कत नहीं आने वाली। ओके है जी, चलो तो यहाँ पर मेरा जो है ये ऑप्शन भी एलिमिनेट हो गया क्योंकि एक फ्रैक्शन क्रिएट कर रहा है, तो हम डायरेक्टली बी और सी में से किसी को भी ऑप्ट कर सकते हैं। अब इससे आगे देखिए बी और सी में से किसको ऑप्ट करना है, यहां पर भी एक आपको एक कला सिखाता हूं।
अगर मैं बी और सी को थोड़ा सा केयरफुली देखूं ध्यान से, यहां पर मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन का साइन का जो सीक्वेंस है वो सेम है। पहला और तीसरा साइन कौन कौन सा है? मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन, दोनों का कॉमन है। दोनों में से हम प्लस और माइनस को नहीं रिप्लेस करके देखते हैं, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन को रख के देखते हैं। जैसे कि यहाँ पर आ गया 21 मल्टीप्लिकेशन 4, यहाँ पर हमें साइन रिप्लेस करना है एक सौ छप्पन डिवाइडेड बाय तेरह, यहाँ साइन हमें रिप्लेस करना है, कितना आ गया ग्यारह। मुझे नहीं पता यहाँ पर प्लस आएगा या माइनस, मुझे नहीं पता यहाँ पर माइनस आएगा या प्लस आएगा, क्योंकि माइनस और प्लस का ही गेम रह गया ना। मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन का तो सीक्वेंस सेम ही है, चाहे मैं ये ऑप्शन उठाऊं चाहे ये ऑप्शन उठाऊं। अभी तक के लिए हम इसे सॉल्व करते हैं। देखो मल्टीप्लिकेशन का साइन यहाँ पर है, डिवीजन का साइन यहाँ पर है, बीच में प्लस या माइनस का साइन कोई ना कोई तो आएगा, तो आप इसे एक ही स्टेप में कवर अप कर सकते हैं। तो मतलब मैं इसे क्या लिख सकता हूँ, 84 डैश ये कितना हो गया 12 डैश ग्यारह। इतना समझ में आ गया। अब यहाँ पर प्लस का साइन होगा या तो यहाँ पर माइनस होगा, या तो यहाँ प्लस होगा या तो यहाँ माइनस होगा। अब फिर से चलेगा हिट एंड ट्रायल। कैसे? मुझे रिजल्ट देखो क्या चाहिए, 83। टर्म मुझे 84 गिवन है, मतलब 84 में से एक कम करूंगा तभी 83 आएगा। तो मैं इसे क्या लिख सकता हूं, यहां पर माइनस का साइन और यहां पर प्लस का साइन। माइनस बारह प्लस ग्यारह कितना हुआ, माइनस एक हुआ। तो 84 माइनस वन कितना हो गया, 83। मतलब पहले माइनस चाहिए फिर प्लस का साइन चाहिए, मतलब कि सी ऑप्शन। हालांकि देखा जाए इससे एक और कैसे क्रिएट कर सकते थे, इधर प्लस रख दो इधर माइनस रख दो। अगर इधर प्लस रखूंगा इधर माइनस रखूंगा तो बड़ी वैल्यूज के साथ तो प्लस आ रहा है ना, देखो तो 12 में से 11 कम करो तो तो एक आ रहा है, बट 84 में एक जुड़ जाएगा क्योंकि बड़ी वैल्यू के साथ प्लस का साइन है। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि 83 अगर डिटरमिन करना था तो मुझे 84 में एक ऐड करना है या एक सब्ट्रैक्ट करना है। सब्ट्रैक्ट करना था, सब्ट्रैक्ट करना है, माइनस करना है, घटाना है, तो मुझे बड़ी वैल्यू के साथ माइनस का साइन चाहिए होगा। समझ में आ गया? धीरे धीरे स्पीड ज़्यादा बढ़ती रहेगी। ये तो अभी इस टाइप के क्वेश्चन का पहला क्वेश्चन था, ठीक है, जिसमें आपको सिंबल्स को रिप्लेस करना है साइन के सीक्वेंस के साथ ताकि आपकी इक्वेशन बैलेंस हो जाए। अगला क्वेश्चन देखिए, तो वही अप्रोच है यहाँ पर भी, पूरी की पूरी इक्वेशन को सॉल्व करना है और इक्वेशन बैलेंस करनी है। अब बैलेंस कैसे करें, जैसे कि पिछले क्वेश्चन में तो इज इक्वल्स टू के बाद आपको टर्म दी गई थी, अब यहाँ पर इज इक्वल्स टू का साइन जो है आपको ऑप्शन में अवेलेबल है, तो आप इसे डायरेक्टली ऑप्ट कर सकते हो, क्योंकि सभी ऑप्शन में आपको इज इक्वल्स टू का जो साइन है वो सबसे लास्ट में अवेलेबल है। मतलब मुझे रिजल्ट कितना निकालना है, 64। यहां पर हमें साइन का सीक्वेंस रिप्लेस करना है, तो बात वही आती है, हम पहले फोकस करेंगे डिवाइडेड बाय का साइन कहां रखा जा सकता है हिट एंड ट्रायल के थ्रू। तो 66 60 देखो चार छः से डिवाइड हो सकता है, भाग हो सकता है डायरेक्टली। तो हिट एंड ट्रायल क्या कहता है, इन दोनों के बीच में भाग का साइन होगा। कौन से नंबर पे आ रहा है ये डिवाइड का साइन, एक दो तीन, तीसरे नंबर पे आ रहा है, तो ऑप्शन ऑप्ट करते हैं। यहां पर देखो चौथे स्थान पे आपको डिवाइडेड बाय का साइन है छः भाग ग्यारह, तो छः बटा ग्यारह बनेगा। डिवाइडेड बाय का साइन अगर इधर रिप्लेस करेंगे, फ्रैक्शन क्रिएट कर देगा, इसे बाहर निकालो, एलिमिनेट करो। इधर डिवाइडेड बाय का साइन तीसरे नंबर पे आया और हमें तीसरे पे ही चाहिए, ये मेरा आंसर हो सकता है। इधर फिर से देखिए डिवाइडेड बाय का साइन चौथे नंबर पे आ रहा है, एक दो तीन चार, फिर से छः बटा ग्यारह फ्रैक्शन क्रिएट करेगा, एलिमिनेट करो। आंसर तो मुझे एक न्यूमरल वैल्यू में चाहिए। इधर फिर से चौथे स्थान पे आ रहा है हमारे पास डिवाइडेड बाय का साइन, ठीक है, तो आप इसे भी डायरेक्टली एलिमिनेट कर सकते हो। अब एक चीज का और ध्यान रखिएगा, मैंने आपको पिछले क्वेश्चन को समझाने से पहले एक ट्रिक बताई थी कि हम प्रायोरिटीज लेके चलेंगे हर एक साइन की। साइन कौन सा, पहले तो डिवाइडेड बाय, फिर उसके बाद किसको फोकस करेंगे, मल्टीप्लिकेशन के साइन को, ठीक है। अब मल्टीप्लिकेशन का साइन भी अपने आप में बहुत ज़्यादा वैल्यू रखता है। जैसे कि थोड़ा सा केयरफुली देखिए, यहां पर मुझे डिवाइडेड बाय और मल्टीप्लाई का साइन एक साथ अवेलेबल है। ध्यान से देखिएगा, यहां डिवाइडेड और मल्टीप्लाई का साइन मुझे एक साथ अवेलेबल है। बाय चांस अगर मैं ऐसी इक्वेशन क्रिएट करता, जैसे कि मैं लिखता साठ गुना छः डिवाइडेड बाय ग्यारह, इस तरह से होता। समझ में आ गई बात? क्योंकि मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन जो है दोनों एक साथ अवेलेबल हैं, तो मैंने इनको यहां पर रिप्लेस कर दिया। ओके, अगर देखो दिक्कत आए, डाउट आए तो रिवाइंड करके देख लीजिएगा। यहां पर जो है अगर 11 की जगह बाय चांस 12 होता, क्या होता, 12 होता, ठीक है, तो तो ये फ्रैक्शन क्रिएट कर रहा है। छह बटा बारह कितना हो गया, एक बटा दो। बट एक बटा दो यहां पर रिजल्ट आने से जो यहां पर उसके साथ बैठा मल्टीप्लिकेशन का साइन है, ये फ्रैक्शनल वैल्यू को अवॉइड कर रहा है, फ्रैक्शन ही खत्म करके आ रहा है। तो कहने का मतलब क्या हुआ, अगर आप डिवाइडेड बाय का साइन देख रहे हो, भाग का साइन देख रहे हो किन्हीं भी दो नंबर्स के बीच में, जो एक फ्रैक्शन क्रिएट कर रहा है, ठीक है, एक फ्रैक्शन क्रिएट कर रहा हो, तो फ्रैक्शन क्रिएट करने पे अगर साथ में मल्टीप्लिकेशन का साइन है और उससे पहले जो बैठी हुई है उसके बाद जो बैठी हुई संख्या है उस फ्रैक्शन को या डिनोमिनेटर में बैठी वैल्यू को वैनिश कर रही है, फिर आप उस ऑप्शन को एलिमिनेट नहीं करोगे। ऐसे क्वेश्चन आगे चल के भी आएंगे। यहां पर तो छः बटा ग्यारह है, अगर छः में बटा ग्यारह लग जाता है तो साठ जो है वो ग्यारह का मल्टीपल नहीं है। इस वजह से हम कह रहे थे कि फ्रैक्शन क्रिएट हो रहा है तो ये ऑप्शन भी एलिमिनेट है, ये भी एलिमिनेट है और ये भी एलिमिनेट है, ठीक है। ऐसी सिचुएशन में वैलिड है। अगर छः बटा बारह हो जाता तो बारह जो है, साठ जो है बारह का मल्टीपल आता जो कि उस डिनोमिनेटर को वैनिश कर सकता था। ये तो मैं चीज़ें वर्बली बता रहा हूं अभी, आगे जाके ये वाली चीज़ें इंक्लूड होंगी, फिर उससे और ज़्यादा क्लियर करूंगा। देखो क्वेश्चन टू क्वेश्चन जैसे स्विच करते रहेंगे आपको नई नई चीज़ें बताता रहूंगा कि पहले इसका ध्यान रखना है, अब एक चीज़ आपको समझ में आ गई, अब फिर उसका भी ध्यान रखना है, ऐसे आपको और क्लियरिटी देता रहूंगा। तो अभी तक के लिए हम तीनों ऑप्शंस एलिमिनेट कर चुके थे। आपको ये साइन का सीक्वेंस फिल करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली आप इसे ऑप्ट कर सकते हो।
अगर फिर भी आपको अपने आप के ऊपर डाउट है थोड़ा तो सॉल्व कर लो। अब देखो, मैं पूरी इक्वेशन को यहाँ पर रिप्लेस करने जा रहा हूँ साइन के सीक्वेंस को, तो मल्टीप्लिकेशन और डिवाइड का साइन जो है मैं एक ही स्टेप के अंदर सॉल्व कर सकता हूँ, क्योंकि मल्टीप्लिकेशन का साइन इधर आ जाएगा, डिवाइड का साइन इधर आ जाएगा, दोनों में प्लस या माइनस का तो साइन आ ही रहा है, तो एक ही स्टेप में इसे कवर कर लेंगे। तो इसका मतलब कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई रख के देखें तो पैंसठ, उसके बाद यहाँ पर क्या आ रहा है, प्लस का साइन, साठ डिवाइडेड बाय छः कितना हो गया दस, फिर क्या आ रहा है माइनस का साइन ग्यारह, तो पैंसठ में एक कम कर दो तो कितना आ गया रिजल्ट चौंसठ। देखो प्लस का टेन माइनस का इलेवन, माइनस वन आएगा ना, तो पैंसठ में एक कम कर दिया तो कितना आ गया चौंसठ ही तो आएगा। ओके, बट अगर आप कॉन्फिडेंट हैं कि जो भी हमने ऑप्शंस एलिमिनेट किए हैं वो जेन्युइनली एलिमिनेट हो रहे हैं, उससे आंसर नहीं आ सकता, फिर आपको सॉल्व करने की इससे ज़रूरत नहीं है, अपना आंसर मार्क कीजिए और आगे बढ़िए। ओके, बट कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो जो चीज़ें आपने एलिमिनेट की हुई है। नेक्स्ट देखो, वही बात आती है, इक्वेशन बैलेंस करनी है। हर एक इक्वेशन के अंदर जो आपको ऑप्शन में दिया गया साइन का सीक्वेंस है उसमें इज इक्वल्स टू सबसे लास्ट में आ रहा है, मतलब मुझे रिजल्ट कितना चाहिए, 160 चाहिए, तो मतलब कि इधर इक्वल टू का साइन आ गया, बाकियों को देख लेंगे। अब वही बात आती है, सबसे पहले किसको फोकस करेंगे हम, डिवाइडेड बाय का साइन कहाँ आ सकता है। देखो अठहत्तर छः का मल्टीपल है तो डिवाइडेड बाय फिर से यहाँ पर होना चाहिए, तो तीसरे नंबर पे डिवाइडेड बाय दिखना चाहिए, तो तीसरे नंबर पे डिवाइडेड बाय मुझे यहाँ भी दिखाई दे रहा है, यहाँ पर भी दिखाई दे रहा है, ठीक है, दोनों जगह अवेलेबल है। अब थोड़ा सा और ध्यान दीजिए, अब डिवाइडेड बाय मुझे आपको ए चौथे ऑप्शन पे या चौथे प्लेस पे दिखाई दे रहा है, ए और सी ऑप्शन में, मतलब कि यहाँ पर छः बटा अठारह, अगर मैं इधर डिवाइडेड बाय रिप्लेस कर भी देता हूँ ए और सी ऑप्शन के थ्रू, क्योंकि फोर्थ प्लेस पे आ रहा है ना यहाँ पर डिवाइडेड बाय, तो एक बटा तीन ऐसे होगा। अगर तो इधर मल्टीप्लिकेशन का साइन आया तो अठहत्तर तीन का मल्टीपल है, मतलब फ्रैक्शन अवॉइड हो रहा है। ऑप्शन के थ्रू देखिए, डिवाइडेड बाय के साथ माइनस है, डिवाइड के, के साथ क्या है माइनस, तो मतलब या तो इधर माइनस का साइन आएगा या तो प्लस का साइन, इससे आपका डिनोमिनेटर थोड़ा वैनिश होगा, फ्रैक्शन तो क्रिएट होगा ही होगा, तो आप डायरेक्टली इन ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकते हैं। <coughs> थोड़ा कोऑपरेट करना, तबीयत ठीक नहीं है। ओके, चलो आगे की तरफ चलते हैं। अब यहाँ देखिए दोनों की दोनों इक्वेशन में मुझे डिवाइडेड बाय का साइन कहाँ अवेलेबल है, तीसरे प्लेस पे, तो या तो मेरा आंसर बी ऑप्शन होगा या तो मेरा आंसर क्या होगा, डी ऑप्शन होगा। आप डिवाइडेड बाय का साइन रिप्लेस कर सकते हो, ध्यान से देखिएगा, ग्यारह पंद्रह अठहत्तर डिवाइडेड बाय छः, इधर कितना आ गया अठारह। अच्छा, मैं माइनस का साइन भी यहाँ पर रख रहा हूँ क्योंकि दोनों ऑप्शंस के अंदर डिवाइड और माइनस का साइन जो है वो सेम है, सीक्वेंस उनका क्या है सेम है, उनसे मुझे रिजल्ट कितना चाहिए 160।
अब ग्यारह पंद्रह, इधर कितना आ गया? तेरह माइनस अठारह। ओके, इन्हीं से ही मुझे 160 क्रिएट करना है, बट डिपेंड करेगा मल्टीप्लिकेशन इधर आएगा प्लस इधर आएगा, या मल्टीप्लिकेशन इधर आएगा प्लस यहाँ पर आएगा। बस इन बातों का ध्यान रखना। आप इन चीज़ों को ओरली कर सकते हो क्योंकि इतनी हार्ड एंड फास्ट जैसे इतनी ज़्यादा ह्यूज अमाउंट में वैल्यूज़ नहीं है, तो आप कैसे कर सकते हो। अगर मैं इधर मल्टीप्लिकेशन का साइन रखता हूँ और इधर प्लस का साइन रखता हूँ, ध्यान से देखना, जब मैं पंद्रह को तेरह से गुना कर दूंगा तो कितना आएगा रिजल्ट? वन नाइन्टी फाइव, एक सौ पिचानवे। एक सौ पिचानवे में कितना माइनस होगा? सिर्फ सात माइनस होगा, क्योंकि माइनस का अठारह और प्लस का ग्यारह, माइनस सात आ गया। तो एक सौ पचानवे में सात कम करोगे तो एक सौ अट्ठासी, रिजल्ट क्या चाहिए? वन सिक्सटी। मतलब कि यहाँ पर मल्टीप्लाई और पहला प्लस का साइन वैलिड नहीं है, मतलब आपका डी ऑप्शन एलिमिनेट, आंसर क्या आ गया? बी ऑप्शन। अब आप इसे रख के देख सकते हो। अगर मैं यहाँ पर साइन का सीक्वेंस इधर मल्टीप्लिकेशन इधर प्लस का साइन रख भी देता तो ग्यारह को पंद्रह से करो एक सौ पैंसठ, ये क्या आ गया? माइनस का पाँच, एक सौ पैंसठ में पाँच कम कर दो एक सौ साठ हमारा फाइनल रिजल्ट। ठीक है, तो उसके बाद आपका यहाँ पर क्या आ जाता है, ओरली अगर आप करना चाहें तो आपका हिट एंड ट्रायल रहेगा। ठीक है, तो वही बात आती है, अगर आप इसे कम से कम टाइम में विद इन सेकेंड्स के अंदर सॉल्व करना चाहते हो तो पहले तो प्रायोरिटी मैटर करेगी, डिवाइड का साइन फिर मल्टीप्लिकेशन का। ठीक है, रिजल्ट भी मैटर करेगा किस वैल्यू तक आप पहुंचना चाहते हो, बट उससे भी पहले कैलकुलेशंस स्ट्रॉन्ग होने चाहिए। आपको मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए, फिर तो वही बात होगी, टाइम कंज्यूमिंग तो रहेगा ही रहेगा। ठीक है, तो कैलकुलेशंस पे आपको होल्ड बनाना ही पड़ना है पहले तो। नेक्स्ट, चलो करो फोकस यहाँ पर भी। हाँ जी, कोई बड़ी वैल्यू टारगेट करते हैं। हाँ जी, बड़ी वैल्यू यहाँ पर मुझे दिखाई दे रही है फिफ्टी फोर। फिफ्टी फोर बारह के टेबल पे आता ही नहीं है, खत्म बात। तेरह सात का मल्टीपल नहीं है, इकतीस तेरह का मल्टीपल नहीं है, बट बारह चार का मल्टीपल है। तो बारह और चार में हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि दोनों के बीच में डिवाइडेड बाय का साइन आएगा, बट एक्सपेक्ट कर सकते हैं फॉर श्योर, गारंटी नहीं है उस चीज़ की। फिर आपको क्या है, फिर आपको ऑप्शन उठाने हैं। ध्यान से देखना मैं अब कैसे सॉल्व करवा रहा हूँ क्वेश्चन को। अगर मैं यहाँ पर टारगेट करूँ पहली इक्वेशन के अंदर मुझे डिवाइडेड बाय कहाँ दिखाई दे रहा है, दूसरे नंबर पे, मतलब इधर इक्वल टू इधर डिवाइडेड बाय, ऐसे हुआ। तो ये कितना हुआ तेरह बटा सात, फिर क्या आ गया माइनस का साइन, तो तेरह बटा सात तो एज इट इज ही रहेगा, फ्रैक्शन क्रिएट करेगा, पूरी इक्वेशन में भी वो फ्रैक्शन क्रिएट करके ही रखेगा। बट हम, हमें तो न्यूमरल वैल्यू चाहिए, क्योंकि सारे के सारे नंबर क्या है, एक न्यूमरल वैल्यू में है, कोई डेसिमल में नहीं है, कोई फ्रैक्शंस में नहीं है, तो आप डायरेक्टली पहला ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हो। समझ आ गया इतना? ऑप्शन के थ्रू प्रायोरिटी दे दो अगर आप हिट एंड ट्रायल नहीं लगा पा रहे हैं।
दूसरे ऑप्शन में मुझे डिवाइडेड बाय का साइन नहीं गिवन, चौथे में भी नहीं गिवन, फिर मैं टारगेट करता हूँ एक बार सी ऑप्शन को। देखो डिटेल में समझा रहा हूँ तो टाइम कंज्यूमिंग होगा, आपके दिमाग में घुसनी भी तो चाहिए ना बातें, लॉजिक पकड़ में आना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए डिवाइडेड बाय का साइन मुझे सबसे लास्ट में दिखाई दे रहा है, मतलब चार बटा बीस। चार बटा बीस का मतलब कितना हो जाएगा, एक बटा पाँच, अगर मैं इधर डिवाइडेड बाय का साइन रखता हूँ तो। बट फ्रैक्शन क्रिएट हुआ फिर से, और बारह जो है अगर मैं इधर गुणा का साइन रख भी देता हूँ तो बारह जो है वो पाँच का टेबल पे नहीं आता, तो ये भी फ्रैक्शन क्रिएट करेगा, तो मतलब ये भी एलिमिनेट हो गया। हालांकि इसके साथ गुना का साइन नहीं था डिवाइड और मल्टीप्लाई, बट स्टिल सोच लेते हैं, बट यहाँ पर तो था भी नहीं, तो ये भी एलिमिनेट हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। देखो अगर कुछ दिक्कत आए तो रिवाइंड ज़रूर कर लेना, मैं ये चीज़ बार बार बोल रहा हूँ आपको। अब इन दोनों को टारगेट करते हैं, बट दुख की बात यह है कि यहाँ पर दोनों के दोनों इक्वेशन के अंदर हमें डिवाइडेड बाय का साइन अवेलेबल नहीं है। तो मैंने आपको क्या क्लू दिया था कि अगर डिवाइडेड बाय का साइन अगर आपको ना दिखाई दे, फिर आप किस साइन को प्रायोरिटी दे सकते हो, मल्टीप्लिकेशन के साइन को। ठीक है, मैंने माइनस लिख दिया, मल्टीप्लिकेशन के साइन को आप प्रायोरिटी दे सकते हो। अब सुनिए ध्यान से, अगर मैं डी ऑप्शन की बात करूं तो यहां पर मल्टीप्लिकेशन का साइन जो है वो फोर्थ प्लेस पे आ रहा है, तो चौथे नंबर पे टारगेट करो, एक दो तीन और चार, मतलब कि यहां पर आ रहा है मल्टीप्लिकेशन का साइन, और तो मल्टीप्लिकेशन का साइन नहीं है। बाय चांस अगर मैं यहां पर रख भी देता हूं मल्टीप्लिकेशन का साइन, तो पहले तो आप मल्टीप्लिकेशन को सॉल्व करेंगे, ऐसा ही होगा ना। ये मैं चीजें करके दिखा रहा हूं आपको, मेंटली करना है question solve without pen and paper. तो ये वैल्यू पता है कितनी बनेगी, 648, ठीक है, 648। और इस मल्टीप्लिकेशन से पहले क्या है, इक्वल टू का साइन है। तो मुझे एक बात बताइए, ये जो एक सिंगल डिजिट और एक दो डिजिट की वैल्यू जो है, वैल्यू तो आंसर यहां पर राइट हैंड साइड पे 600 से ऊपर ही रहेगा, क्या सिर्फ ये तीन नंबर प्लस माइनस के साथ 600 के करीब वैल्यू बना पाएंगे? तो मतलब कि आपको रिजल्ट के ऊपर भी फोकस करना है कि आपको फाइनल रिजल्ट क्या चाहिए इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए। आपको एग्जैक्ट नंबर को ऐड या सब्ट्रैक्ट करके नहीं देखना है, सिर्फ अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकालनी है। जैसे मैं यहाँ पर करके थोड़ा देख रहा हूँ कि 648 में मैं चार जोड़ूंगा या चार माइनस करूंगा, फिर 20 जोड़ दूंगा, फिर इधर प्लस करूंगा, फिर माइनस करूंगा, ऐसे नहीं करके देखना है। सिर्फ आपको एक रफली एक, एक अप्रोक्सीमेट आइडिया लेके चलना है कि वो मेरा आंसर बना सकते हैं फाइनल वाला या नहीं, मतलब इक्वेशन को बैलेंस कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो ये मेरी इक्वेशन थोड़ा बैलेंस हो जाएगी इससे। एक एक सिंगल डिजिट वाली, दो डिजिट वाली, कहाँ पर आपको तीन डिजिट की वैल्यू क्रिएट करके दे देगा। तो मतलब ये आपकी वैल्यूज जो है डिटरमिन नहीं करने देगा, इसलिए आपका डी ऑप्शन भी एलिमिनेट। तो फाइनल आंसर क्या आ गया आपका, ऑप्शन बी।
ऑप्ट करना चाहें तो कर सकते हैं, मतलब रख के देखना चाहें साइन का सीक्वेंस तो देख सकते हैं। चलो तसल्ली कर ही लेते हैं। इकतीस प्लस, मैं डायरेक्टली मल्टीप्लाई, देखो पहला प्लस का साइन था तो मल्टीप्लाई सॉल्व कर लो। तेरह को सात से गुना करो कितना आ गया, ninety one minus fifty four, okay, is equals to, यहाँ पर चौथा साइन इज इक्वल्स टू का है, बारह गुना चार प्लस बीस, बारह गुना चार आया मतलब अड़तालीस प्लस बीस। बस कर लीजिए सॉल्व इस चीज़ को। तो <clears throat> इजी बन सकता है क्वेश्चन। आप यूनिट प्लेस से भी रेफरेंस ले सकते हो, जैसे कि यहाँ पर यूनिट प्लेस कितना आया दो, बारह में से चार कम करो आठ, आ ही रहा है वैसे देखा जाए तो। चलो ध्यान से देखिए फिर इक्वेशन को थोड़ा इजी कैसे बना लेते हैं। मैं इकतीस को लिख देता हूँ इधर बाईस प्लस नौ, इकतीस को मैंने ब्रेक कर दिया, क्या लिख दिया बाईस प्लस नौ, ताकि मुझे कैलकुलेशन टफ ना लगे। इकतीस है ना ये देखो बाईस प्लस नौ, ओके। इक्यानवे में नौ जोड़ दो, मैंने नौ क्यों स्प्लिट किया क्योंकि मुझे सौ बनाना था। ये कितना हो गया सौ, सौ में चौवन माइनस कर दो कितना हो गया forty six, forty six plus twenty two कितना हो गया सिक्सटी एट। तो आपकी इक्वेशन देखो बैलेंस हो रही है। हालांकि अगर आप कॉन्फिडेंट हैं कि जो आपने ऑप्शंस एलिमिनेट किया है वो जेन्युइनली एलिमिनेट हो रहा था, उससे आंसर क्रिएट ही नहीं हो सकता था, तो फाइनली आप अपना आंसर ऑप्ट कर सकते हैं डायरेक्टली, मार्क कीजिए और आगे बढ़िए। अदरवाइज आपको ज़रूरत नहीं है ये तामझाम करने की, ठीक है। देखो हर क्वेश्चन में आपको नया कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिलेगा, बस आपको इस अप्रोच को फॉलो अप करना है। चाहे दो बार देख लीजिए वीडियो को, डबल स्पीड के साथ देख लो, ओके, बट फॉर श्योर आपको हेल्प ज़रूर मिलने वाली है, ओके। जो मुझसे ऑलरेडी पढ़ रखे हैं उनको तो आइडिया पता है होगा ही होगा, फिर भी कई बार माइंड से स्किप हो जाता है ये कंसेप्ट, हाँ यार क्या पता कुछ एक्स्ट्रा सीखने को और मिल जाए। बाकी जो कहीं और से भी पढ़ रखे हैं फॉर श्योर उनको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है, आपको खुद फील होगा डिफरेंस, ठीक है। अगर ऐसा आपको फील हुआ है डिफरेंस तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिएगा। ऐसे नहीं है कि मैं और टीचर्स की बुराई कर रहा हूँ, ठीक है, बट हर टीचर के अपने फंडे हैं, क्या पता मुझसे कोई टीचर जो है मुझसे भी ज़्यादा बेहतर तरीके से पढ़ा रहा हो, ओके। तो जज करने वाले आप लोग हैं। चलो जी, इक्वेशन एक और आ गई है। अब देखो निन्यानवे तैंतीस का मल्टीपल है, छियासठ बाईस का मल्टीपल है, बाईस बटा छिया चौवालीस, एक बटा दो, फ्रैक्शन भी अवॉइड हो सकता है क्योंकि एक बटा दो आ गया तो इधर छियासठ है, डिनोमिनेटर वैनिश हो रहा है, हर जो है वो ख़त्म हो रहा है, ठीक है। तो बेहतर है ऑप्शंस उठा लो। अब यहाँ पर देखिए भाग का साइन यहाँ पर भी है, भाग का साइन यहाँ पर भी है, ए में सी में, मतलब पहले प्लेस पे है, डी में भी अवेलेबल है। बी ऑप्शन में डिवाइडेड बाय का साइन देखो कहाँ आ रहा है, एक दो तीन यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। फिर इसके बाद आप मल्टीप्लिकेशन का साइन टारगेट कीजिए। अब देखो इधर मल्टीप्लिकेशन का साइन नहीं अवेलेबल।
ओके, यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन का साइन नहीं अवेलेबल, तो इसे मैं अभी होल्ड पे रखूंगा, एलिमिनेट नहीं करूंगा क्योंकि मुझे कंफ्यूजन है ना, तो फ्रैक्शन क्रिएट कर रहा है तो कहीं ना कहीं कैलकुलेशंस के ऊपर बेस्ड होगा, तो मेरा इससे आंसर डिटरमिन हो सकता है। मतलब आपका दिमाग क्या काम करेगा, लॉजिक क्या लगेगा, क्या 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 कंफ्यूजन आ सकती है क्वेश्चन को सॉल्व करने में, अकॉर्डिंगली ही मैं आपको टीच करूंगा। ओके, तो बी ऑप्शन आप होल्ड पे रख सकते हैं, एलिमिनेट नहीं करना। अगर मैं कोई ऑप्शन एलिमिनेट करूंगा तो मैं उसकी जगह मेंशन कर दूंगा क्रॉस, कि वो खत्म हो चुका है ऑप्शन। अगर मैं राउंड मार्क मार्क कर रहा हूं, आप भी ऐसे कर रहे हैं, तो मतलब कि वो होल्ड पे रखा गया अभी तक के लिए। चलो अगले पे आइए। अब डिवाइडेड बाय से तो दिक्कत आ रही है, बात नहीं बन रही। फिर एक काम करते हैं, मल्टीप्लिकेशन को टारगेट करते हैं। अब देखो पैरेलली एज्यूम करते रहना वैल्यू। अगर मैं ए ऑप्शन को चूज करता निन्यानवे डिवाइडेड बाय तैतीस, रिजल्ट इधर कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। अगर मैं इधर डिवाइडेड बाय का साइन रख दूंगा, ठीक है, ध्यान से देखते रहना। फिर आ जाएगा प्लस का साइन, ये आपको ओरली करना है बट मैं करके दिखा रहा हूं। फिर देखो मल्टीप्लिकेशन का साइन आएगा यहां पर, तो छियासठ को बाईस से गुना करना पड़ेगा, तो वैल्यू पता क्या है, तकरीबन आपकी चौदह पंद्रह सौ के करीब आएगी। चार डिजिट की वैल्यू बन गई। अकेला यही नंबर जो है वो चौदह सौ के करीब आपको वैल्यू दे रहा है, और ये सिंगल डिजिट है, फिर ये डबल डिजिट है, प्लस माइनस करके क्या आपको फिफ्टी दे सकते? कहाँ चौदह सौ की वैल्यू है, कहाँ पचास की वैल्यू है, और उसमें नंबर अगर मैं चौवालीस कम भी कर दूंगा तो तेरह सौ के करीब वैल्यू रह जाएगी, पचास तो फिर भी नहीं बनेगा। तो मतलब ये ऑप्शन हो गया आपका एलिमिनेट। तो वही बात आती है, अगर आपके लिए साइन डिवाइडेड बाय का हेल्पफुल नहीं है तो आप मल्टीप्लिकेशन के साइन को फिर प्रायोरिटी देना। समझ आ गया ये वाला क्लू भी। अब इसी तरह हम डी ऑप्शन भी देख लेते हैं, क्योंकि डी ऑप्शन में भी आपको मल्टीप्लिकेशन का साइन अवेलेबल था। तो वही बात आती है, अगर मैं डिवाइडेड बाय यहाँ पर फिल कर भी देता हूँ तो इसका रिजल्ट कितना आ गया, तीन। ठीक है, ये है आपका माइनस का साइन, फिर ये हो गया आपका प्लस का sign, number as it is लिखे गए हैं। फिर आया मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन किन दोनों में आया, चवालीस और बाईस में। ठीक है, तो ये तकरीबन आपकी जो वैल्यू है वो नौ सौ हज़ार के बीच में देगा। <coughs> फिर से नौ सौ और हज़ार के बीच में वैल्यू देगा, इज इक्वल्स टू फिफ्टी बनेगा भी सही। मैं चल मान के चलता हूं यहां पर वैल्यू नौ सौ आई, लेट अस सपोज। तो ये रहा छियासठ और ये रहा तीन, तो छियासठ और तीन, एक दो डिजिट की वैल्यू है, एक तीन डिजिट की वैल्यू है। ऐड और सब्ट्रैक्ट होके क्या आपको पचास का रिजल्ट दे देंगे? नहीं, आठ सौ के करीब ही रिजल्ट देंगे। तो मतलब आपका डी ऑप्शन भी एलिमिनेट हो गया। समझ आया? तो इस तरह से आपको अप्रोक्सीमेट वैल्यूज का आइडिया लेके चलना है, रेफरेंस लेना है और ऑप्शन एलिमिनेट करना है। तो बचा मेरे पास कौन सा, सी ऑप्शन या तो बी ऑप्शन। तो ध्यान से देखिए, डिवाइडेड बाय का साइन यहाँ पर भी अवेलेबल है, डिवाइडेड बाय का साइन यहाँ पर भी अवेलेबल है, मल्टीपल है। अगर मेरा ये आंसर ना हुआ तो मैं इसे आंसर मार्क कर दूंगा, क्योंकि मैं कॉन्फिडेंट हूं जो भी ऑप्शंस मैंने एलिमिनेट किए हैं वो जेन्युइनली एलिमिनेट किए हैं, उससे मेरा आंसर बन ही नहीं सकता था।
ठीक है, तो अगर या तो मेरा आंसर सी नहीं होगा तो फिर मैं बी को मार्क करके आगे बढ़ूंगा, दोनों में से एक ऑप्ट करूंगा बस। चलो सॉल्व करके देखते हैं। एक डिवाइडेड दूसरा डिवाइड, बीच में प्लस का साइन है, एक ही स्टेप में सॉल्व करो। निन्यानवे भाग तीन कितना आ गया, मैं डायरेक्टली रिप्लेस करता जा रहा हूँ, कितना आ गया रिजल्ट तीन, प्लस का साइन, ठीक है, प्लस का साइन किस में है, तैंतीस और छियासठ में। छियासठ भाग बाईस, ये तीसरा सिंबल, यहाँ पर भाग, इधर भाग, इधर प्लस का साइन, ठीक है, छियासठ भाग बाईस कितना हो गया, तीन हो गया। उसके बाद प्लस का साइन कितना हो गया, चवालीस, देखो चौवालीस और छः कितना हो गया, इज इक्वल्स टू पचास ही तो बन रहा है, सी ऑप्शन आंसर आ गया। ओके, तो ऑप्शन सिर्फ वही ऑप्ट करने हैं आपको, वही रिप्लेस करके देखना है साइन का सीक्वेंस, जहां आपको पॉजिटिव वाइब्स आए कि हाँ यही मेरा आंसर है और तो हो ही नहीं सकते, बट ऑप्शन ज़रूर एलिमिनेट करना। डिटेल में चीज़ें समझा रहा हूँ एक तरह से कि आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, कौन सा साइन पहले कंसीडर करना है, कौन सा बाद में, कहाँ पर हमें इक्वेशन, गिवन इक्वेशन को टारगेट करना है, कहाँ पर हमें ऑप्शन के थ्रू क्वेश्चन को हिट करना है। ये सारी की सारी चीज़ें सीखते रहिए, दिमाग में फिट कर लो बातें, ठीक है, क्योंकि आपने बेसिक पढ़ा हुआ है। अब एडवांस लेवल पर प्रैक्टिस की ज़रूरत है, क्योंकि रीजनिंग आपको आ चुकी है, रीजनिंग आसान भी लग रही होगी, बट आसान वो तभी मानी जाएगी अगर आप वो 25 या 30 का सेट, चाहे आप Tier 1 में अटैम्प्ट कर रहे हैं चाहे Tier 2 में, आप उसे कम से कम टाइम में सॉल्व कर पाएँ अगर तो, तो वो ईजी मानी जाएगी, अदरवाइज नहीं। मतलब अगर आप Tier 1 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, 25 क्वेश्चन का सेट है, तो आपका 12 से 13 मिनट में वो सेक्शन कंप्लीट होना चाहिए 100% एक्यूरेसी के साथ। चाहे 23-24 क्वेश्चन हो जाए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इनफ है, क्योंकि अब तो Tier 1 क्वालिफाइंग है। ओके, बट 12 से 13 मिनट से ज़्यादा नहीं लगने चाहिए। अगर आप आधा घंटा ही सिर्फ रीजनिंग के सेक्शन को दे रहे हैं 25 क्वेश्चन का सेट करने में, हो रहे हैं, बट वो ईजी नहीं है अभी तक के आपके लिए, क्योंकि आपने बेसिक तो सीखा हुआ है, क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की प्रॉपर अप्रोच नहीं सीखी हुई है, तो वो अप्रोच को टारगेट कर रहे हैं। ओके, चलो अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। आंसर हो गया ना मार्क, ठीक है। देखो जी, फिर अठहत्तर तरतालीस का मल्टीपल नहीं है, तरतालीस दो का मल्टीपल नहीं है, दो छप्पन का मल्टीपल नहीं है, छप्पन सत्ताईस का नहीं है, सत्ताईस चार का नहीं है। डिवाइडेड बाय का साइन का रोल बहुत कम हो रहा है, तो यहाँ पर देखो डिवाइडेड बाय का साइन आ का रहा है दूसरे नंबर पे, मतलब तरतालीस बटा दो। मोर ओवर मल्टीप्लिकेशन का साइन सबसे लास्ट में है, डिनोमिनेटर जो है मतलब बटे में जो दो आ रहा है वो तो वैनिश होगा ही नहीं, फ्रैक्शन तो पक्का क्रिएट करेगा। फॉर श्योर मैं कॉन्फिडेंट हूँ कि मेरा आंसर बी ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता। और किसी भी ऑप्शन में आपको डिवीजन का साइन है ही नहीं, भाग का साइन दिया ही नहीं हुआ, फिर हम क्या फोकस करेंगे, मल्टीप्लिकेशन का साइन। अब मल्टीप्लिकेशन का साइन अगर मैं पहले ऑप्शन में टारगेट करूं तो ये चौथे नंबर पे दिखाई दे रहा है, देखो चौथे नंबर पे है, एक दो तीन चार, चौथे नंबर पे मल्टीप्लिकेशन का साइन। रिजल्ट के ऊपर भी फोकस करना है।
अठहत्तर और तरतालीस ओरली करते हैं, यहाँ पर इक्वल टू आएगा पहले इक्वेशन के थ्रू, वर्बली करना, मैं फिर से बोल रहा हूँ, अगर आप पीडीएफ पहले सॉल्व कर रहे हो तो इन इनको मन में ही रख के चलो। अगर इधर डिवाइडेड बाय आया, इधर इक्वल टू आया, इधर मल्टीप्लिकेशन आया, तो रिजल्ट क्या क्या क्रिएट हो सकता है। तो मैं वो रिजल्ट क्रिएट करना सिखा रहा हूँ आपको। ये 80 हो गया, ये 40 हो गया, अप्रॉक्सीमेट वैल्यू मान के चलते हैं। क्यों अठहत्तर और तरतालीस के चक्करों में पड़ना, अप्रॉक्सीमेट वैल्यू लेके चलते हैं कि हाँ अगर मेरा करीब करीब वैल्यू में आंसर आ रहा होगा, रिजल्ट आ रहा होगा, फिर मैं ए ऑप्शन को ऑप्ट करूंगा, अदरवाइज भाड़ में जाए। 80 और 40 120, मतलब यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड पे 120 बनना चाहिए बाईं ओर का रिजल्ट, तो इधर भी 120 बनना चाहिए, तभी इक्वेशन बैलेंस होगी ना। बट ध्यान से देखो, अगर पहली इक्वेशन को ही टारगेट कर लिया तो गुणा का साइन किस में आ रहा है, छप्पन और सत्ताईस में। क्या होगा फिर, मान लेते हैं ये 50 है और ये 30 है, एक सेकंड के लिए मान लेते हैं, तो यही दोनों मल्टीप्लाई होके रिजल्ट कितना बना देंगे, 1500। 1500 बना देंगे, ये प्लस और माइनस कितना हो जाएगा, ये 1500 के करीब रिजल्ट है, ये सिर्फ 120 बन के बैठा है, कहाँ से इक्वेशन बैलेंस होगी? आपका ए ऑप्शन भी एलिमिनेट है। ठीक है, इन चीज़ों को देखो, अप्लाई ज़रूर करके देखना। अभी तो आपको मज़ा आ रहा होगा, हाँ भाई ये तो जादू हो रहा है, क्वेश्चन इंस्टेंटली सॉल्व हो रहा है, बट जब तक खुद से नहीं करके देखोगे तब तक उस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं है। ओके, चलो उसके बाद आते हैं। अब ध्यान से देखिए, आपका सी और डी ऑप्शन, दोनों के दोनों ऑप्शन में जो बच गए हैं सी और डी ऑप्शन, जो मल्टीप्लिकेशन के साइन का सीक्वेंस है वो सेम है, मतलब कि मल्टीप्लिकेशन का साइन आपको दिखाई दे रहा है एक तो 43 और 2 के बीच में, दूसरा मल्टीप्लिकेशन का साइन आपको दिखाई दे रहा है 27 और 4 के बीच में। यहां से आपका हिट एंड ट्रायल लगेगा। ओके, मुझे नहीं पता यहां पर माइनस का साइन पहले आएगा या प्लस का साइन पहले आएगा, मुझे नहीं पता यहां पर इक्वल टू आएगा या माइनस का साइन आएगा, मुझे नहीं पता यहां पर प्लस का साइन आएगा या इक्वल टू का साइन आएगा। साइन का सीक्वेंस तो यही है ना सीओडी में। तो मैं एक काम करता हूं, पहले इन्हीं को ही सॉल्व करके देखता हूं। तो अठहत्तर तरतालीस का डबल कितना हो गया, एट्टी सिक्स, छप्पन, सत्ताईस का चार गुना पच्चीस चौका सौ और आठ कितना हो गया, एक सौ आठ। सत्ताईस का चार गुना कितना हो गया, एक सौ आठ। तो मतलब कि यहां से मल्टीप्लिकेशन का साइन हटाओ, मुझे यहां पर तीन साइन दिखने चाहिए, minus equal to plus, plus minus equal to. ठीक है, अब देखो ध्यान से, अगर मैं इसे ऑप्ट करता, ओरली करना है यहां पर भी, अगर मैं इसे ऑप्ट करता तो माइनस इक्वल टू, इधर माइनस और इधर इक्वल टू आएगा, फिर ये प्लस का साइन आएगा, ये देखो इस तरह से होगा ना, ये माइनस में आंसर आ रहा है, ये प्लस में आंसर आ रहा है, तो इसे भी बाहर निकालो, ये मेरा आंसर हो गया। समझ लगा? ये देखो माइनस में आएगा ना रिजल्ट इसका, बड़ी वैल्यू के साथ माइनस का साइन है, इधर तो माइनस का साइन है ही नहीं, ये पॉजिटिव रिजल्ट देगा, ये नेगेटिव, तो इक्वेशन बैलेंस कहाँ से हो जाएगी आपकी? तो आपका फाइनल आंसर क्या बना?
ऑप्शन नंबर डी ऑप्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो इधर प्लस का साइन हमने देखा, इधर माइनस का साइन और इधर इक्वल्स टू का साइन। तो ये कितना आ रहा था, अठहत्तर। आप अठहत्तर भी मत लिखो, एक काम करो, एक ही स्टेप में सॉल्व करते रहो जितना सॉल्व हो सकता है। अठहत्तर में छप्पन माइनस कर दो डायरेक्टली, तो कितना हो गया, बाईस प्लस छियासी इज इक्वल टू एक सौ आठ। तो देखो ये भी एक सौ आठ है, वो भी एक सौ आठ है, हो गई इक्वेशन बैलेंस। ठीक है, तो ये कर करके दिखा रहा हूँ हर एक चीज़ आपको डेप्थ में, तो आपके लिए टाइम कंज्यूमिंग होगा, बट चीज़ें पता भी तो चलनी चाहिए। ऐसे तो मैं हवा में समझा दूँ, आप में से आधे ऐसे होंगे जिनको कुछ पल्ले ही नहीं पड़ेगा। ठीक है, फिर ये डाउट में ही रहेगा लाइफ टाइम ये चैप्टर। लेंदी मेथड से सॉल्व करो, क्वेश्चन को स्किप करके आओ, वो मज़े वाली बात नहीं है। बहुत ईजी चैप्टर है अगर आपका कैलकुलेशंस पे होल्ड है। इतने भी नहीं, काफ़ी वास्ट लेवल पे आपको कैलकुलेशंस की नीड है। अप्रोक्सीमेशन भी आती है ना, अगर रेफरेंस भी आता है, देखो हम अप्रोक्सीमेशन का रेफरेंस लेके ही कर रहे हैं। ठीक है, मैंने इधर आपको क्या बोला, ये पचास है, ये तीस है, एक रेफरेंस ही तो लेना है वैल्यू का कि कौन से नंबर के करीब वैल्यू बन सकती है। मुझे नहीं पता ये सोलह सौ से ऊपर जाएगा या सत्रह सौ के करीब जाएगा या पंद्रह सौ जाएगा, कुछ नहीं पता, बट एक रेफरेंस तो मिल गया ना मुझे, ताकि मैं बाकी नंबर्स को अकॉर्डिंगली टारगेट करके देख सकूं। ओके है, चलो नेक्स्ट पे आओ। <clears throat> हाँ जी, है कहीं होप? हाँ ये है होप दिखी, बहत्तर बटा चार मल्टीपल है, मतलब जो सेकंड लास्ट साइन है वो डिवाइड का होना चाहिए। Second last sign divided by का सिर्फ यहाँ पर अवेलेबल है। अब डायरेक्टली इसे रख के देख सकते हो। ठीक है, अदरवाइज अगर देखना चाहो तो छियालीस बटा सोलह फ्रैक्शन क्रिएट करेगा। ये देखो छियालीस बटा सोलह, छियालीस सोलह का मल्टीपल नहीं है, इसे एलिमिनेट कर दो, और कहीं भी नहीं है डिवाइडेड बाय का साइन। फिर मल्टीप्लिकेशन का साइन आ रहा है, एक दो तीन चार, चौथे नंबर में मल्टीप्लिकेशन है, एक दो तीन चार, चौथे नंबर पे मल्टीप्लिकेशन आ रहा है रेफरेंस। इसे सत्तर मान लो, इसे बीस मान लो, फिर से पंद्रह सौ के करीब वैल्यू बनेगी, ये चौदह पंद्रह सौ के बीच में वैल्यू बनेगी। बाकी क्या रिजल्ट आपको चौदह पंद्रह सौ वाला दिखाई दे रहा है, इक्वेशन बैलेंस कर दे, इसे भी फॉर श्योर एलिमिनेट कर दो। अब इन दोनों में से मेरा आंसर होने वाला है। पॉजिटिव वाइब्स आ रही हैं, आंसर इससे आएगा क्योंकि बहत्तर बटा चार एग्जैक्टली मल्टीपल भी दिखाई दे रहा है आपको। मोर ओवर यहाँ पर गुना का साइन किसमें है, सोलह और चार में, चौंसठ, तो कहीं ना कहीं दो डिजिट्स की वैल्यू तो बहुत सारी एग्जिस्ट कर रही हैं, तो यही मेरा आंसर देने वाला है फॉर श्योर। ऑप्ट करके देखते हैं, तो यहाँ पर क्या आएगा, छियालीस डिवाइडेड बाय, इधर मल्टीप्लिकेशन, फिर प्लस, फिर प्लस, फिर डिवाइडेड बाय, फिर माइनस। चलो इसे सॉल्व कर लेते हैं।
तो छियालीस इज इक्वल्स टू, देखो मल्टीप्लिकेशन डिवीजन एक ही स्टेप में करो क्योंकि बीच में प्लस के साइन भी आ रहे हैं। अगर मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन गुणा और भाग का साइन कंसेक्यूटिव होता है, एक साथ बैठा होता, फिर हम एक एक स्टेप में इन्हें सॉल्व करते। तो मैं डायरेक्टली लिख सकता हूँ चौंसठ प्लस इक्कीस प्लस चौबीस माइनस का फिफ्टी सेवन। अब देख लो इससे छियालीस बन पाता है या नहीं बन पाता, बस ख़त्म बात। तो चौंसठ में से फिफ्टी सेवन कम कर दो, कितना आ गया सात, इनकी जगह क्या आ गया प्लस का सेवन आ गया, तो इनको ख़त्म कर दिया मैंने। तो चौबीस और अट्ठाईस, ये देखो ये इक्कीस और सात कितना हो गया अट्ठाईस, ये क्या गलती की है क्या, अरे अठारह आएगा, चौबीस नहीं आएगा। बहत्तर को जब चार से भाग करेंगे तो रिजल्ट अठारह आएगा, मैंने चौबीस लिख दिया, मैंने बहत्तर को तीन से डिवाइड कर दिया, इधर अठारह आएगा। अब ठीक है, अठारह और सात पच्चीस और इक्कीस कितना हो गया फोर्टी सिक्स। देखो फोर्टी सिक्स ही तो रिजल्ट चाहिए था, क्लियर। तो सी ऑप्शन आंसर। नेक्स्ट देखिए, कोई होप दिखाई दे रही है, ये दिखाई दे रही है होप। उनचास जो है वो सात का मल्टीपल है, मतलब सेकंड लास्ट साइन जो है वो किसका होना चाहिए, डिवाइडेड बाय का होना चाहिए। ओके चलो अब ऑप्शन भी एलिमिनेट कर सकते हो, जैसे कि देखा जाए तो आखिरी प्लेस पे डिवाइडेड सात बटा तीस फ्रैक्शन क्रिएट करेगा, निकालो बाहर। इधर डिवाइडेड बाय का साइन आ रहा है उनचास और सात में, इधर डिवाइडेड बाय का साइन आ रहा है उनचास और सात में। इसको भी देखें एक बार, मल्टीप्लिकेशन का साइन किस किस के बीच में है, एक तो उनचास और सात के बीच में आएगा, दूसरा पीछे से एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक इन दोनों के बीच में आ रहा है मल्टीप्लिकेशन का साइन, बट वो डाउट में चलेगा अभी, ठीक है। अगर हमें डिवाइडेड बाय का साइन अवेलेबल है तो हम पहले प्रायोरिटी उसको क्यों ना दें। अब ये भी ऑप्शन अवेलेबल है, ये भी ऑप्शन अवेलेबल है, तो ध्यान से देखिए यहाँ पर चौथे नंबर पे मल्टीप्लिकेशन है, एक दो तीन चार, चौथे नंबर पे मल्टीप्लिकेशन, ठीक है, इधर भी चौथे नंबर पे मल्टीप्लिकेशन है। तो एक काम करते हैं, हमें सी और डी में से कुछ एक चूज़ करना ही पड़ेगा। बी भी आंसर हो सकता है, बट वो सबसे लास्ट में देखेंगे, पहले मैं सी और डी में से कोई एक ऑप्ट करके देखूंगा, ठीक है। कोई भी ऑप्ट कर लो, सी ऑप्शन कर लें या डी करें, चलो डी ऑप्शन को ऑप्ट करके देखते हैं पहले। तो क्या बनेगा ये, उनतालीस इज इक्वल टू चार माइनस इकसठ प्लस अठारह गुना चार माइनस उनचास डिवाइडेड बाय सात माइनस तीस। चलिए रिजल्ट उनतालीस चाहिए, चार माइनस इकसठ, ये माइनस वाली टर्म है अभी मैंने रख लिया है, नहीं तो सिंगल स्टेप में माइनस का फिफ्टी सेवन ले सकते हो, प्लस बहत्तर माइनस का सात माइनस का तीस, ठीक है। चलो माइनस वाली टर्म्स ज़्यादा हैं, देखो बहत्तर और चार कितना हो गया छिहत्तर, तो यहाँ रिजल्ट जो है वो माइनस में आएगा, डी ऑप्शन आपका बाहर निकल गया, रिजल्ट जो है उधर माइनस में आ रहा है, ठीक है, तो इसे अवॉइड करो।
तो मतलब कि सी आंसर हो सकता है। उनतालीस गुना चार, चार चौके सोलह माइनस चार कर दो एक सौ छप्पन, माइनस का इकसठ इज इक्वल टू अठारह गुना चार बहत्तर, फिर माइनस आ गया, फिर डिवाइडेड बाय का साइन कितना हो गया सात, प्लस का कितना हो गया तीस। अब इसे क्रॉस चेक करके देखिए, एक सौ छप्पन में से पहले छप्पन माइनस कर दो सौ, फिर पाँच और माइनस कर दो, छप्पन और पाँच तभी इकसठ होता है ना, मतलब इधर रिजल्ट कितना आ गया नाइन्टी फाइव। इधर देखिए बहत्तर में से सात माइनस कर दो, या एक बहत्तर प्लस तीस कितना हो गया एक सौ दो, एक सौ दो में सात माइनस करोगे तो भी कितना आया नाइन्टी फाइव। तो वही बात आ रही है, ये थोड़ा ऑब्जेक्शन में लग रहा था मुझे, ये थोड़ा डाउटफुल केस था, ये पॉजिटिव वाइब्स नहीं दे रहा था कि मेरा इससे आंसर आएगा, इसलिए मैंने क्या किया सी और डी में से कोई एक ऑप्ट करके देखा। हालांकि अगर मेरे पास दो चॉइसेस होती तो दोनों में से एक देखता, बट मुझे डाउट लग रहा था बी ऑप्शन से ना कहीं आंसर आ जाए, फिर मुझे डी और सी दोनों ऑप्शन को ऑप्ट करना पड़ा। ठीक है, बाकी किस्मत आपकी है, अगर आप सी ऑप्शन ऑप्ट कर लेते क्या पता लकीली इससे आंसर आ जाए। समझ आ गया? बढ़े आगे, चलो अगला क्वेश्चन देखिए। इस क्वेश्चन में आपको थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, रीजन बीइंग इसमें ब्रैकेट्स इंक्लूडेड है, तो बाकी ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है, रिलैक्स होकर क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखेंगे, ध्यान से समझिएगा बस। चलो, मैंने आपको कहा था कि आपको सबसे पहले क्या है, डिवाइडेड बाय के साइन को प्रायोरिटी देनी है। अगर डिवाइडेड बाय का साइन आपके लिए यूजफुल नहीं है तो आप गुणा या मल्टीप्लिकेशन के साइन के ऊपर जा सकते हैं। अगर यहाँ पर हम ऑप्शंस को होल्ड पे रखना चाहें तो कौन कौन से ऑप्शन होल्ड पे रह सकते हैं? आपका बी और सी ऑप्शन होल्ड पे रह सकता है। रीजन बीइंग, ध्यान से समझिएगा इस चीज़ को, अगर मैं बी और सी ऑप्शन में साइंस का सीक्वेंस अभी के लिए उठा के भी चलता हूं तो पहला साइन देखिए कौन सा है, मल्टीप्लिकेशन का, इधर भी और इधर भी। और हर ऑप्शन में रियलाइज कीजिए जो इज इक्वल्स टू का साइन है, बराबर का साइन है, वो लास्ट में है, मतलब कि रिजल्ट पूरे का पूरा इस पूरी की पूरी इक्वेशन को सॉल्व करने पे कितना मिलना चाहिए, बीस मिलना चाहिए। तो वही है, अप्रोक्सीमेट वैल्यू को टारगेट करके चलते हैं। अगर मैं बी और सी ऑप्शन में साइन का सीक्वेंस उठाता और पहला साइन सॉल्व करके चलता हूं, दैट इज मल्टीप्लिकेशन का, तो बत्तीस गुना अट्ठाईस। अब अप्रोक्सीमेट वैल्यू लेने का तरीका मैं बता देता हूं, इसको तीस मान लो, इसको भी तीस मान लो, मतलब तकरीबन आपकी नौ सौ के करीब वैल्यू रहेगी। अब ये ओवरऑल बन गया नौ सौ, ध्यान से समझना, अगर ये नौ सौ बना तो आगे देखिए जितने भी आपको नंबर्स अवेलेबल हैं, संख्याएं अवेलेबल हैं, या तो वो सिंगल डिजिट में है, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगी, दो डिजिट की वैल्यू बन जाएगी। दो डिजिट की वैल्यू भी कितनी बन सकती है, ये चौबीस बन सकता है, ये सात का सात रहेगा, ये पाँच का पाँच रहेगा। तो अल्टीमेटली अगर मैं सारे के सारे नंबर्स को फिगर आउट करूं तो वो सिंगल डिजिट में है। ये है आपकी थ्री डिजिट की वैल्यू, ये है सिंगल डिजिट की वैल्यू, तो कहीं ना कहीं आपका क्या वो बीस के करीब पहुंच भी पाएगा। तो अप्रोक्सीमेट वैल्यू का आपको यहाँ पर सिनेरियो जो है वो लेके चलना है तो आप बी और सी ऑप्शन को होल्ड पे रख सकते हो, क्योंकि ये वैल्यूज़ जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा के दे रहा है, सिर्फ और सिर्फ बत्तीस और अट्ठाईस को सॉल्व करने पे ही। ओके, तो मैं इसको होल्ड पे रखता हूँ, एलिमिनेट नहीं करना, अभी के लिए होल्ड पे रख के चलता हूँ। अब बात आती है ए और डी ऑप्शन की। अब ए और डी ऑप्शन में अगर मैं साइंस का सीक्वेंस भी ध्यान से देखूं तो यहाँ पर दोनों ऑप्शन में सिर्फ चौथा साइन ऐसा है जो डिफरेंट है, बाकी साइन का सीक्वेंस जो है आपको सेम दिखाई दे रहा होगा। ध्यान से देखिए, multiply plus sorry minus plus multiply minus plus multiply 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 equal to multiply multiply equal to, सिर्फ चौथा साइन इधर डिवाइड का इधर मल्टीप्लाई का, सिर्फ यही वेरी कर रहा है। तो आपको बेस्ट आइडिया देता हूँ, जहां कहीं भी दो ऑप्शन एक दूसरे के साथ सीक्वेंस में मैच हो रहे हो ना, उसको आप अप्रोच कर लो। अब इनको सोल्व कैसे करना है इसका मैं आइडिया देता हूँ। चेंजेस कहाँ पर आ रही हैं उसको छोड़ दो, बाकी सोल्व कर दो। जैसे कि चेंजेस आ रही हैं चौथे साइन की तरफ, तो चौथा साइन मैं एज इट इज ब्लैंक रखूंगा, बाकी को सोल्व कर लेता हूँ। तो ये क्या बना, बत्तीस माइनस अट्ठाईस प्लस का क्या बन गया, जो भी वैल्यू बनेगी, इधर मल्टीप्लीकेशन का साइन, इसको मैं ब्लैंक ही रखूंगा, ठीक है, मुझे नहीं पता इधर डिवाइड आएगा या मल्टीप्लाई आएगा। उसके बाद मल्टीप्लीकेशन का साइन, इसके बाद मल्टीप्लीकेशन का साइन, लास्ट में इज इक्वल्स टू का साइन। चेक कर लीजिए, या तो मैं ए ऑप्शन उठा के चल रहा हूँ या तो मैं डी ऑप्शन उठा के चल रहा हूँ, सभी में ही, दोनों में ही साइन का सीक्वेंस सेम था। चलो वन बाय वन सॉल्व करते हैं। तो ध्यान से देखिएगा, सबसे पहले मैं सीन यहाँ पर क्लियर करने वाला हूँ करली ब्रैकेट का। ओके, तो square bracket start, curly bracket के अंदर पहले राउंड ब्रैकेट सॉल्व कर लें। बत्तीस में अट्ठाईस कम करो, कितना हो गया चार, प्लस छः को चार से गुणा कर दो, कितना हो गया चौबीस। ये आपकी करली ब्रैकेट खत्म। उसके बाद ये वाला साइन मैं होल्ड पे रख के चल रहा हूँ, मुझे नहीं पता डिवाइड आएगा या मल्टीप्लाई आएगा, इसको ब्लैंक छोड़ देते हैं। उसके बाद क्या है, एक गुना सात, कितना आ गया यहाँ पर, सात आ गया। Square bracket close, into five बराबर बीस, इंटू फाइव बराबर कितना आ गया बीस। आगे बढ़ी है। अब ये देखो ये दोनों वैल्यूज ऐड हो रही हैं, इसको भी सॉल्व भी कर दें। चौबीस और चार कितना हो गया अट्ठाईस, तो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर क्या आया अट्ठाईस डैश सात गुना पाँच इज इक्वल टू बीस। अब देखो पांच को किसी टर्म से गुणा किया जा रहा है, किससे, चार से, तभी तो बीस आएगा। तो इधर ये रिजल्ट चार बनना चाहिए। ये कब चार बनेगा, जब अट्ठाईस को सात से डिवाइड किया जाएगा। तो अट्ठाईस को सात से डिवाइड कर दो, चार आ गया, गुना पाँच, रिजल्ट मेरा कितना आ गया ट्वेंटी। मतलब कि यहाँ पर डिवाइडेड बाय फिल किया और डिवाइडेड बाय का साइन चौथे नंबर पे आपको ए ऑप्शन में दिखाई दे रहा है। ए ऑप्शन मेरा आंसर हो गया। तो वही बात आती है, यहाँ पर कोई भी ऑप्शन एलिमिनेट नहीं हुआ, हालांकि हमने उसको होल्ड पे रखा था। तो जो होल्ड पे आ रहा था उसको तो अभी साइड में रखा, क्योंकि वो चांसेस है, एक वाइब पॉजिटिव वाइब्स नहीं आ रही थी कि मेरा उससे आंसर आ सकता है। तो जो ऑप्शन के अंदर मेरे साइंस का सीक्वेंस सिमिलर था, मैंने उसको पहले उठा के देख लिया। ठीक है जी, तो ऐसे आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। तो जो जो चीज़ें मैं बोल रहा हूँ ना, कन्वे कर रहा हूँ, उसको दिमाग में फिट कर लेना। ऐसा नहीं है कि आपने सॉल्यूशन लिया चलो खत्म बात। जो जो चीज़ें बोल रहा हूँ वो आपके लिए एग्जाम में मैटर करेंगी। सेम क्वेश्चन थोड़ा उठ के आ जाएगा, चेंज हो सकता है। अगला क्वेश्चन देखो, अब यहाँ पर भी देखिए क्या है, डिवाइडेड बाय का साइन या मल्टीप्लिकेशन का साइन, अगर मैं दोनों के दोनों देखूं। अब देखो वही बात आती है, बी और डी ऑप्शन की बात करते हैं। बी और डी ऑप्शन में सिर्फ ये चौथे साइन को छोड़ के बाकी साइंस का सीक्वेंस सेम दिखाई दे रहा होगा। आप इनको उठा के देख सकते हो directly, that's up to you. अगर आप ए और सी नहीं देखना चाहते हैं, बी और डी को देख सकते हैं, क्योंकि ब्रैकेट वाले थोड़े से प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। हालांकि हमने पिछले क्वेश्चन के अंदर दो ऑप्शंस तो होल्ड पे रख दिए थे, अब यहाँ पर होल्ड पे नहीं रख सकते क्योंकि यहाँ पर दो दो डिजिट में जो वैल्यूज़ हैं वो आपको इतना ह्यूज अमाउंट में नंबर क्रिएट करके नहीं देंगे। चाहे आप ए ऑप्शन उठा लो चाहे सी। ये देखो 84 हो गया, क्या पता ये वाली टर्म जो है वो इसको थोड़ा और कम कर दे, समझ आ गया ना। तो सिंगल डिजिट में ये रिजल्ट दे सकती हैं। तो ए और सी को अभी साइड पे रखते हैं, मतलब सारे ऑप्शन मेरे आंसर हो सकते हैं, बट मैं बी और डी को पहले सॉल्व करके देख लूंगा, क्योंकि यहाँ पर देखो साइन का सीक्वेंस सेम है, मेरे दो ऑप्शन डायरेक्टली सॉल्व हो रहे हैं। ओके चलो मैं चौथा साइन एज इट इज रखूंगा, बाकी सारे अप्लाई कर देता हूँ। तो यहाँ पर क्या आ गया, माइनस का साइन, फिर आ गया प्लस का साइन, फिर मल्टीप्लिकेशन का, इसको एज इट इज रखूंगा। उसके बाद क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है, ये भी मल्टीप्लाई हो रहा है, इज इक्वल्स टू फोर का रिजल्ट। चलो सॉल्व कर लें। तो पहले मैं सॉल्व करने लगा हूँ ये करली ब्रैकेट्स। तो करली ब्रैकेट के अंदर square bracket start, curly bracket के अंदर चौदह में से छः गया, कितना हो गया आठ, प्लस का साइन, ये कितना हो रहा है दो तिया छः, करली ब्रैकेट क्लोज। उसके बाद ये वाला साइन मैं होल्ड पे रख रहा हूँ। After that one into seven कितना हो गया seven, square bracket close, multiply two is equal to four. ये रिजल्ट चाहिए। अब दो को किससे गुना करेंगे चार आ जाए, दो को दो से गुना करेंगे तभी चार आएगा। अब देखिए ध्यान से, ये आठ और छः कितना बन गया, चौदह dash seven multiply by two is equal to four. तो दो को वही बात आती है, दो से दो, दो को दो से गुना करेंगे तभी चार आएगा। अब यहाँ पर दो कब बनेगा, जब चौदह और सात के बीच में डिवाइडेड बाय का साइन है। सात दूनी चौदह, दो गुना दो कितना हो गया चार। तो मतलब कि यहाँ पर जो चौथा साइन था ये डिवाइडेड बाय का था, यहाँ पर ये साइन डिवाइडेड बाय का था। तो ये मेरा साइन आंसर कहाँ से आया, सिर्फ और सिर्फ बी और डी और ऑप्शन को अप्रोच में लेके तब, क्योंकि यहाँ पर साइन का सीक्वेंस सेम था, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन ही तो मैटर कर रहा था। तो यहाँ पर आंसर क्या आया, डी ऑप्शन। देखो कितना इजीली सॉल्व हो गया। तो घबराना नहीं है क्वेश्चन को देख के, हाँ भाई साइंस का सीक्वेंस इतना सारा आ गया, कैसे फिल करेंगे, टाइम कंज्यूमिंग है। भाई एक बार ट्राई तो करके देखो, जब तक उस चीज़ का आप एक्सपीरियंस नहीं ले रहे हो तब कैसे कह सकते हो ये काफ़ी ज़्यादा टफ क्वेश्चन है, टाइम कंज्यूमिंग है। पहले भाई सॉल्व तो करके देख लो। ओके चलो अगला।
फिर से वही बात आती है। अब होल्ड पे रख सकते हो साइन, कौन कौन से ऑप्शन होल्ड पे रख सकते हो? ए और बी ऑप्शन, क्योंकि यहाँ मल्टीप्लिकेशन है, यहाँ मल्टीप्लिकेशन है, और पहला मल्टीप्लिकेशन का साइन अगर मैं एक्सचेंज कर भी दूंगा, बयालीस गुना छब्बीस, बताओ इसको पच्चीस मान लो, इसको चालीस मान लो, तो हज़ार से ऊपर मतलब ग्यारह सौ के करीब वैल्यू रहेगी। एग्री करते हो इस बात को? ये ग्यारह सौ के करीब, बाकी देखो कितनी कितनी वैल्यूज़ हैं, तो ह्यूज अमाउंट में आपको रिजल्ट देंगी, आपको रिजल्ट टेन के इक्विवेलेंट शायद ही मिल पाए। तो बेहतर है हम इन दोनों ऑप्शंस को होल्ड पे रख के चलते हैं, एलिमिनेट नहीं करते, होल्ड पे रख के चलते हैं। मैं सी और डी ऑप्शन को पहले देखूंगा। यहां पर देखो कहाँ चेंजेस आ रही हैं, यहां पर चेंजेस आ रही हैं सिर्फ और सिर्फ चौथे और पांचवें साइन में। चौथा और पांचवा साइन डिवाइड और मल्टीप्लाई मल्टीप्लिकेशन का तो है, बट वो एक दूसरे के साथ एक्सचेंज होके बैठे हैं, बाकी साइंस का सीक्वेंस सेम है। कर दो फिल, यहाँ पर माइनस, ये प्लस, ये मल्टीप्लाई, इसे और इसे मैं होल्ड पे रखूंगा, ये मल्टीप्लिकेशन, ये इक्वल टू, ठीक है। इसकी जगह मुझे नहीं पता इधर मल्टीप्लाई बाद में डिवाइड आएगा या इधर मल्टीप्लाई यहाँ पर डिवाइड आएगा। ओके, चलो बाकी सॉल्व कर लीजिए। बयालीस में से छब्बीस माइनस कर दो, तो पहले करते हैं करली ब्रैकेट को सॉल्व, ये आपकी स्क्वायर ब्रैकेट आ गई। बयालीस में से छब्बीस गए सोलह, प्लस चौबीस, करली ब्रैकेट क्लोज, आगे का मुझे पता नहीं है, चार और पाँच का भी मुझे पता नहीं है, ठीक है ना, गुना पाँच, यहाँ पर राउंड ब्रैकेट क्लोज हो रही थी, इज इक्वल्स टू टेन। अब देखो ध्यान से, पाँच गुना इज इक्वल टू टेन आ रहा है यहाँ पर, पाँच को दो से गुना करूंगा तभी दस आएगा, तो इधर दो बनाना है मुझे। वेरीफाई करते हैं कि इधर मल्टीप्लिकेशन इधर डिवाइड आएगा या इधर मल्टीप्लिकेशन इधर डिवाइड आएगा। इधर मैं डिवाइड रख नहीं सकता चार और पाँच के बीच में, रीजन अगर इधर चार और पाँच के बीच में डिवाइडेड बाय का साइन आया तो एक फ्रैक्शन क्रिएट हो जाएगा, मतलब सी ऑप्शन को तो आप अवॉइड कर सकते हो। रही बात किसकी, यहाँ पर इधर डिवाइड आ जाए और इधर मल्टीप्लिकेशन का साइन आ जाए, यही बनता है, और तो कोई रिसोर्स ही नहीं है हमारे पास अगर हम सी और डी ऑप्शन को ही देख के चल रहे हैं। तो चौबीस और सोलह कितने हो गए, चालीस। चालीस डिवाइडेड बाय, ये स्क्वायर ब्रैकेट का सीन हम सॉल्व कर रहे हैं, चार को पाँच से गुना करो कितना हो गया बीस, गुना पाँच, ये कितना हो गया हमारे पास दो, दो गुना पाँच कितना हो गया दस। खत्म बात, डी ऑप्शन आंसर। ओके, तो इसी अप्रोच को आपको भी इंप्लीमेंट करना है ड्यूरिंग योर प्रैक्टिस। खुद से करके देखो एक बार, जैसे ये तीसरा क्वेश्चन चल रहा है ना ब्रैकेट्स के अंदर, जो साइंस का सीक्वेंस हम फिल कर रहे हैं, एक दो क्वेश्चन देख लिए, तीसरा खुद से करके देखो। ये नहीं है कि सारे का सारा पहले ही सॉल्यूशन देख रहे हो, नहीं, एक बार ट्राई करो, दिक्कत आए फिर आप सॉल्यूशन के ऊपर आओ। ओके।
चलो यहाँ पर देखिए, अब इज इक्वल्स टू का साइन ऑलरेडी अवेलेबल है, धीरे धीरे लेवल बढ़ रहा है। इज इक्वल्स टू का साइन ऑलरेडी अवेलेबल है, इधर के साइन का सीक्वेंस उधर के साइन का सीक्वेंस हमें पिक करना है। वही बात आती है 236 और 2, 236 2 का मल्टीपल है, सम संख्या है, 2 से पक्का डिवाइड होगी, तो बीच में डिवाइडेड बाय का साइन, मतलब तीसरा साइन जो है वो डिवाइडेड बाय का होना चाहिए। 1 2 3, तीसरा साइन यहाँ पर डिवाइडेड बाय है, यहाँ पर पहले प्लेस ही डिवाइडेड बाय का है। देखो सोलह बटा चार, ठीक है, डिवाइड हो रहा है, पर तीसरा साइन जो है वो गुना का है, 236 गुना 2 कितना हो गया, 472। अगर ये 472 है, ध्यान से समझिएगा इस बात को, अगर मैं पहले तीन साइन का सीक्वेंस उठाता हूं, इधर डिवाइड, ये माइनस, ये 472, ये माइनस, ये 472 अगर बन भी जाएगा तो रिजल्ट तो आपका माइनस में आने लग जाएगा, माइनस में आएगा ना, बट आगे भी माइनस बन रहा है, बट ये वैल्यू देखो कितनी ह्यूज बन रही है, 472 के करीब बन रही है। अब 472 में ये हो गया 4, 4 माइनस चार सौ बहत्तर गुणा एक सौ पाँच, सॉरी माइनस एक सौ पाँच, ये माइनस का 105, ये माइनस का 472, समझ रहे हो मैं सी ऑप्शन की बात कर रहा हूँ। सोलह बटा चार ओरली अगर सोल्व करके देखें तो इधर कितना आ गया चार, चार माइनस ये गुणा का साइन है तीसरा, देखो ये हो गया 472, फिर माइनस का साइन 105, तो ये माइनस चार सौ बहत्तर, ये माइनस का 105, बताओ ये 577 के करीब वैल्यू चल गई, वो भी माइनस में। 577 माइनस में है, ये छोटी वैल्यू है, ये बड़ी वैल्यू है, तो आंसर माइनस में आ रहा है। बट आगे अगर हम ध्यान दें तो यहाँ पर क्या 577 के करीब वैल्यू बन भी पाएगी? बिल्कुल भी नहीं। हमने क्या किया, वैल्यूज़ का ओरली रेफरेंस लिया जो कि आपकी इक्वेशन को बैलेंस नहीं कर रहा। बी ऑप्शन की अगर बात करें तो डिवाइडेड बाय का साइन आपको ला, सेकंड लास्ट प्लेस पे अवेलेबल है यहाँ पर, ठीक है, तो 10 20 भाग 10 हो सकता है। और एक और बात मजे वाली ये है, बी और डी ऑप्शन में पहले साइन को छोड़ के बाकी साइंस का सीक्वेंस देखो सेम है, तो आप पहले इनको उठाओ, बेहतर होगा आपके लिए। तो साइन का सीक्वेंस फिल कर दें, हमने अभी तक के लिए सी ऑप्शन को बाहर निकाला, बी और डी को टारगेट करते हैं। पहला साइन मैं स्किप करके चल रहा हूं, मतलब 16 और 4 में मुझे नहीं पता प्लस आएगा या माइनस आएगा, बाकी साइंस का सीक्वेंस है चिपका दो, मल्टीप्लिकेशन, उसके बाद क्या है प्लस का साइन है, उसके बाद क्या है माइनस का साइन है, देन डिवाइडेड बाय, उसके बाद क्या है माइनस। आंसर माइनस में आ रहा है क्या? दोनों ऑप्शन खत्म होएंगे अगर होएंगे तो। तो इधर देखिए क्या होगा, सोलह डैश चार, उसके बाद देखिए 236 का 4 गुना, ले भाई 236 का 4 गुना, 200 का 4 गुना 800, 36 का 4 गुना 108, 144, 800 और 144 944। भाई नहीं बन सकती वैल्यू। आपका बी और डी दोनों ऑप्शन एलिमिनेट, आपका ए ऑप्शन आंसर हो सकता है। वैल्यू ही नहीं बन रही इतनी करीब, ये देखो कितनी बन गई थी, 236 का चार गुना, क्योंकि दोनों ऑप्शन को अगर हम ऑप्ट करते भी हैं 236, क्योंकि पहले मल्टीप्लिकेशन सॉल्व होगा ना प्लस और माइनस से, तो मैं अप्रोच में ले रहा था। 236 का चार गुना जो है वो 900 से भी ऊपर जा रहा है। अब ये वैल्यू तो आपको 900 से देने से रही वैल्यू, ठीक है, साइड पे रखो, ए ऑप्शन ऑप्ट करते हैं। फिर ए ऑप्शन की बात करते हैं, तो ए ऑप्शन में देखिए क्या है, पहले प्लस, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर डिवीजन, उसके बाद क्या है माइनस, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर प्लस का साइन। चलिए सॉल्व करते हैं, पहले डिवाइडेड बाय फिर मल्टीप्लिकेशन। आप इसे एक स्टेप में कैसे कर सकते हो, पहले तो डिवाइड करोगे, 236 का आधा कितना हो गया, डिवाइडेड बाय टू है ना, 236 का आधा कितना हो गया 118, फिर 118 का चार गुना करना पड़ेगा, कितना हो गया 472। तो 16 प्लस 472, इसकी जगह रिजल्ट मैंने लिख दिया 472, ओके, माइनस का 105 इज इक्वल टू, इधर बात करें तो ये 200 प्लस एक सौ तिरासी, समझ आ गया ना, पहले वहां पर मल्टीप्लिकेशन सोल्व होगा फिर प्लस का। चलो इधर आइए, 472 और 16 कितने हो गए हमारे पास 488। 488 में से 105 माइनस करो, 3 8 3, 383 बना, ये भी कितना बन रहा है 383, इक्वेशन बैलेंस हो गई, ए ऑप्शन आंसर आ गया। ओके, तो यहाँ पर कुछ एक क्वेश्चन में आपको रफली आइडिया भी लेना पड़ेगा, जैसे कि मैंने फोर्टीन्थ क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। कंफ्यूजन आई है ना अगर, रिवाइंड करके ज़रूर देख लेना किसी भी क्वेश्चन के अंदर, ओके, चाहे डबल स्पीड के साथ देख लो पूरी की पूरी वीडियो, पर देखना ज़रूर सारी की सारी। वो कब देखनी है, एक बार आप अपने लेवल पे पीडीएफ को सारी की सारी सॉल्व कर लो, आप अपना तरीका देखिए, फिर मेरे तरीके को देखिए, जो आपको कंफर्टेबल लगे कि हाँ कि किस मेथड से जल्दी क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है उसे फॉलो अप कीजिए। मैं आपको फोर्स नहीं कर रहा हूँ मेरे वाला मेथड ही फॉलो करो, क्या पता आपको मुझसे भी ज़्यादा बेहतर तरीके से आता हो क्वेश्चन को सॉल्व करना, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखिए, वैल्यूज़ काफ़ी बड़ी हैं बट घबराना नहीं है, बट ध्यान से देखिए, ये 376 और ये 94, 376 94 का मल्टीपल है, 94 का चार गुना, चौरानवे का चार गुना क्या होता है 376। कैसे देखा, 90 का चार गुना 360, चार का चार गुना 16, तो 360 प्लस 16 376 बन गया। तो इधर डिवाइडेड बाय का साइन, दूसरा प्लेस डिवाइडेड बाय का होना चाहिए। यहाँ पर पहला प्लेस डिवाइडेड बाय के साइन का है तो ये फ्रैक्शन क्रिएट कर देगा, ठीक है, इसको आप बाहर निकाल सकते हो। डिवाइडेड बाय इधर भी है, डिवाइड इधर भी है, डिवाइड इधर भी है, ठीक है जी। चलो और कोई साइन मल्टीप्लिकेशन का, वैल्यूज़ काफ़ी ह्यूज है तो मल्टीप्लिकेशन का साइन 255 गुना चार बन जाएगा ना, अगर मैं डिवाइडेड बाय का साइन यहाँ फिल कर देता हूँ। चलो कर ही देते हैं, देखो ध्यान से, 255 डैश, अगर मैं इधर डिवाइडेड बाय का साइन फिल कर भी देता हूँ, क्योंकि बी सी डी मेरे में से मेरा कोई आंसर हो सकता है, ये हो गया डायरेक्टली चार। आगे की बात करें तो 502 इज इक्वल टू, सॉरी 388 भी था।
dash three eighty eight is equals to six thirty eight dash two sixty eight. आप सुनिए ध्यान से मैं क्या कह रहा था, अगर हम इसके बाद मल्टीप्लिकेशन के साइन को भी टारगेट करते हैं तो मल्टीप्लिकेशन का साइन 255 का चार गुना कर सकते हो, हज़ार के करीब करीब वैल्यू बनेगी, ये भी ह्यूज वैल्यूज हैं, ये भी ह्यूज वैल्यू है, रिजल्ट भी ह्यूज वैल्यू में आना है। ओके, तो आप इनको कंसीडर कर सकते हो। सी ऑप्शन आंसर हो सकता है, डी ऑप्शन आंसर हो सकता है, बात रहती है बी ऑप्शन की। बी ऑप्शन मतलब तीसरा साइन, एक दो तीन, पाँच सौ दो से पहले, पाँच सौ दो से पहले इधर क्या आएगा, गुणा का साइन, पाँच सौ दो का चार गुना होगा, थोड़ी कंफ्यूजन होगी फिर तो। अगर मैं पाँच सौ दो का चार गुना करता हूं तो दो हज़ार के करीब वैल्यू आ जाएगी। ओके, और रिजल्ट जो है यहाँ पर माइनस का साइन है, अगर मैं माइनस का साइन यहाँ फिल कर भी देता हूँ तो ये वैल्यू आपकी तीन साढ़े तीन सौ चार सौ के बीच में रहेगी। ये दो हज़ार की वैल्यू बना रहा है, साढ़े तीन सौ चार सौ की बना रहा है। तो एक काम करते हैं, हम एक सेकंड के लिए बी ऑप्शन को होल्ड पे रख के चलते हैं, इसको हम अप्लाई नहीं करेंगे। बाकियों को देख लेते हैं क्या सीन है। बाकियों में सीन ये है कि पहला साइन मल्टीप्लिकेशन का है, डिवाइड का हमने सॉल्व कर दिया जिससे कि चार आ रहा है, फिर आगे प्लस और माइनस वेरी कर रहे हैं, लास्ट में जाके भी प्लस का साइन है। ये प्लस और माइनस कुछ भी हो सकता है। देखो 255 का चार गुना एक हज़ार बीस, ढाई सौ का चार गुना हज़ार हो गया, पाँच का चार गुना बीस तो एक हज़ार बीस, आगे फाइव ज़ीरो टू, आगे थ्री एटी एट, लास्ट में जाके क्या बनेगा, आठ और आठ सोलह, छः और तीन नौ और चार, ठीक है, छः और चार दस, एक, ये बना नौ सौ छः। तो ये रिजल्ट भी हमारे पास नौ सौ छः आना चाहिए। यूनिट प्लेस का रेफरेंस ले सकते हो? हाँ ले सकते हैं। कैसे, ध्यान से देखना। अगर मैं इन दोनों वैल्यूज़ को जोड़ दूं तो यूनिट प्लेस आठ आ जाएगा। इन दोनों का यूनिट प्लेस ये ज़ीरो है, ये आठ है, आठ प्लस ज़ीरो आठ आया, माइनस का कर दो दो, आठ में से दो गया छः, मतलब इधर हम फिल कर रहे हैं हिट एंड ट्राई लगाते हुए, इधर माइनस का साइन और इधर प्लस का साइन। गॉट इट? अब देखिए ध्यान से, एक हज़ार बीस प्लस तीन सौ अट्ठासी हमारे पास कितने हो गए, आठ, सिंगल डिजिट में बना, आठ और दो दस, कैरी फॉरवर्ड वन, चौदह सौ आठ माइनस का पाँच सौ दो। रिजल्ट देखते हैं नौ सौ छः क्रिएट कर भी पा रहे हैं नहीं, तभी इक्वेशन बैलेंस होगी। आठ में से दो गया छः, चलो ज़ीरो एज इट इज़ आ जाएगी, चौदह में से पाँच गया नौ, बिल्कुल ठीक है। ये देखो तो मतलब कि सी ऑप्शन, सॉरी पहले माइनस का साइन आया ना, ये देखो फिर प्लस का आया, डी ऑप्शन में मेरा आंसर आया। बाकी या तो इक्वेशन हमारी होल्ड पे थी या तो वो डायरेक्टली एलिमिनेट हो रही थी। रही कहाँ बात घूम फिर के सी और डी ऑप्शन पे, साइन का सीक्वेंस सेम था कुछ ना कुछ, तो जहां पर साइन का सीक्वेंस फिक्स आ रहा है पहले उसको ले लो, बाद में थोड़ी सी सोल्व होने के बाद इक्वेशन को अकॉर्डिंगली आप हिट एंड ट्रायल लगा सकते हो। वही बात आती है, कैलकुलेशन स्ट्रॉन्ग होंगी तभी आप इस तरह का हिट एंड ट्रायल अप्लाई कर सकते हो। अगला देखो, चलो, यहाँ पर साइंस का सीक्वेंस होने के बाद हमारे पास इंटरचेंज का कंसेप्ट शुरू हो गया। कौन से दो साइंस को इस तरह से इंटरचेंज किया जाए आपस में कि आपकी इक्वेशन जो है वो करेक्ट बने, समीकरण आपका सही होना चाहिए। तो बात आती है सबसे पहले यहाँ पर डिवाइडेड बाय का साइन देखो उठ के कहाँ जा रहा है, किसके प्लेस पे जा रहा है। जैसे कि माइनस और डिवाइड, इधर डिवाइड आ जाएगा, इधर माइनस का साइन आ जाएगा। अगर इधर भाग का साइन आएगा भी सही तो तीन भाग दो छः, एक बटा दो हो गया। एक बटा दो में वैल्यू ऐड होगी, मतलब फ्रैक्शन का तो वही सेम एज इट इज रहा, मतलब आप माइनस और डिवाइड को इंटरचेंज नहीं कर सकते हो, ये फ्रैक्शन क्रिएट कर रहा है। दूसरा, डिवाइड और मल्टीप्लिकेशन का साइन देखिए, इधर डिवाइड आया, इधर मल्टीप्लाई आया, बट ध्यान दीजिए ये ऑप्शन मेरा आंसर हो सकता है। रीजन बीइंग मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, एग्जाम में आपको करना नहीं है, मन ही मन में सोचना है। छत्तीस गुना दो भाग बारह, अगर मैं दो बटा बारह करता भी हूँ तो ये डिनोमिनेटर जो है वो वैनिश हो रहा है, क्योंकि छत्तीस जो है वो बारह के टेबल पे आ रहा है। तो मतलब कि डिवाइड और मल्टीप्लिकेशन का साइन अगर कंसेक्यूटिव साइन हो विद इन द इक्वेशन, एक साथ बैठे हो, तो आपको क्रॉस चेक करना है। अगर भाग के साइन से एक फ्रैक्शन क्रिएट हो रहा है तो वो फ्रैक्शन में डिनोमिनेटर की जो वैल्यू है वो साथ में बैठे मल्टीप्लिकेशन के साइन के साथ में बैठे वैल्यू के साथ वैनिश तो नहीं हो रहा। अगर वो वैनिश हो रहा है तो आप उसे एलिमिनेट नहीं कर सकते, वो आपका आंसर हो सकता है। मतलब डी ऑप्शन मेरा आंसर वैलिड हो सकता है अभी तक के लिए, ठीक है। अभी के लिए सिर्फ मेरा ए ऑप्शन एलिमिनेट हुआ है। मल्टीप्लिकेशन और माइनस का साइन इंटरचेंज हो सकता है जी, ये भी कर सकते हो। प्लस और मल्टीप्लिकेशन का साइन इंटरचेंज हो सकता है जी, ये भी कर सकते हो। तो मतलब आपके सारे के सारे ऑप्शंस वैलिड हैं। तो आप कहाँ से शुरू कर सकते हो? अब डी ऑप्शन से पहले शुरू कर लो, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम देखा गया है जब ऑप्शंस एलिमिनेट नहीं होती है ना, सी और डी में से ही आपका आंसर बनता है कोई ना कोई। ऐसा कोई फिक्स्ड रूल नहीं है, आप ट्राई कर सकते हो, जैसे कि मैं ट्राई करने वाला हूँ। मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन का साइन, छत्तीस गुना दो भाग बारह प्लस तीन माइनस छः, डी ऑप्शन मैंने पहले चूज किया, तो ये कितना बन गया दो बटा बारह। ये सारे का सारा रिजल्ट मैंने सॉल्व कर लिया, आंसर आ गया छः प्लस तीन माइनस छः, खत्म बात। चौबीस थोड़ा आ रहा है, ठीक है। तो आपका ए भी एलिमिनेट था, आपका डी भी एलिमिनेट है, बी और सी में से आंसर आ गया फिर। तो छत्तीस बटा दो कितना हो गया हमारे पास अठारह प्लस बारह गुना तीन माइनस छः, ये कितना हो गया छत्तीस, छत्तीस और अठारह चौवन, चौवन में से छः कम करोगे तो भी चौबीस नहीं आएगा, तो मतलब कि आपका सी ऑप्शन भी एलिमिनेट। बचा कौन सा फिर? D option, B option, Bombay, B for Bombay. छत्तीस भाग दो अठारह, गुना की जगह माइनस का साइन आ जाएगा, प्लस बारह प्लस इधर गुना का साइन आएगा तो डायरेक्टली अठारह लिख दूं मैं, अठारह और अठारह छत्तीस, छत्तीस में से बारह कम करो चौबीस, बी ऑप्शन आंसर।
ओके, तो अगर मैं ऐसे कर रहा हूं, आप भी ऐसे करोगे, हर कोई ऐसे ही करेगा। जब भाई ऑप्शन एलिमिनेट ही नहीं हो रही तो हमारे पास कोई ऑल्टरनेट भी नहीं रह जाता उन चीज़ों का, हमें लेंदी अप्रोच करनी ही पड़ेगी फॉलो, क्योंकि हर एक ऑप्शन के थ्रू ही हमें पता चलेगा सॉल्व करने के बाद कि हमारा एग्जैक्ट आंसर क्या आने वाला है। इसी क्वेश्चन के अंदर देखिए, जो ये साइंस आपको दिए गए हैं, ये साइन का सीक्वेंस जो है या साइंस जो है कौन सी इक्वेशन में इंटरचेंज करें ताकि आपकी इक्वेशन जो है करेक्ट ना हो, विल बी नॉट करेक्ट. आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि कौन सी सही बनेगी या कौन सी सही नहीं बनेगी वो चेक करना है। बहुत से स्टूडेंट जल्दबाजी में क्या करते हैं, ये नोट वर्ड देखेंगे ही नहीं, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि चार इक्वेशन दी गई हैं, चार इक्वेशन में आपको मल्टीप्लाई और माइनस के साइन को इंटरचेंज करना है। माइनस मल्टीप्लीकेशन और माइनस के साइन को इंटरचेंज करने पे कौन सा कथन आपका सही नहीं बनेगा वो आपको चूज करना है। ओके, चलो मल्टीप्लिकेशन और माइनस के साइन को इंटरचेंज करके चलना है। ये सिचुएशन आप ओरली फॉलो कर सकते हो, जैसे कि पंद्रह प्लस पाँच डिवाइडेड बाय का साइन मैंने ऐसे ही रख दिया, सॉल्व हो गया। पंद्रह प्लस पाँच, इधर मल्टीप्लिकेशन इधर माइनस आएगा, पंद्रह प्लस पाँच गुना नौ, अब पाँच गुना नौ कितना हो गया पैंतालीस, पैंतालीस और पंद्रह हमारे पास कितना हो गया साठ, में से चार कम करो, ये वाली करेक्ट नहीं है, ए ऑप्शन में ही लकीली हमें आंसर मिल गया। बाकी के इक्वेशन में आप मल्टीप्लिकेशन और माइनस को इंटरचेंज करोगे वो इक्वेशन आपकी करेक्ट बनेगी। वेरीफाई करते हैं, इधर मल्टीप्लिकेशन का साइन आ गया, इधर माइनस का साइन आ गया। चलो सॉल्व करते हैं, ये तीस बन गया, एक ही स्टेप में डिवाइड भी कर सकते हो मल्टीप्लाई भी कर सकते हो। ये तीस आ गया, ये चार आ गया, प्लस का चार माइनस का तीन, प्लस चार माइनस तीन प्लस का एक, तीस प्लस एक इकतीस। देखो बना, ये ओरली सॉल्व करना सीखो। इधर आ जाइए, मल्टीप्लिकेशन और माइनस के साइन को आपको इंटरचेंज करना है, विजिबल हो रहा है ना ये? हाँ। चलो आइए सॉल्व करते हैं। आठ डिवाइडेड बाई टू, चार चार तीन बारह, मतलब ये माइनस के उधर वाली क्या वैल्यू रहेगी बारह, ग्यारह और छः सत्रह, सत्रह में से बारह कम करोगे तो पाँच, ये भी बिल्कुल सही है। माइनस और मल्टीप्लाई हम इंटरचेंज कर रहे हैं तो यहाँ पर आइए, ये हो गया साठ माइनस नौ, साठ में से ये कितना हो गया पंद्रह चौके साठ, अरे नौ कहाँ से बना, साठ माइनस तीन प्लस का छः, प्लस का छः माइनस का तीन, प्लस का तीन, साठ प्लस तीन तिरसठ, ये भी करेक्ट है, ये ऑप्शन आंसर। वही बात आती है कि डिवाइड और प्लस को तो आपको इंटरचेंज करना है, बस इस बार देखिए आपको क्या दिया गया है, कौन सी इक्वेशन जो है वो सही रहेगी, ठीक है, कौन सा समीकरण जो है वो सही होगा वो चूज करना है आपको। तो डिवाइड और प्लस स्टार्टिंग से शुरू कर दो या डी ऑप्शन से शुरू कर दो, चॉइस इज ऑल योर्स। इस बार नीचे से शुरू कर दें, डिवाइड और प्लस को इंटरचेंज करना है, इधर डिवाइड इधर प्लस। करने की ज़रूरत है? बिल्कुल है। क्यों? क्योंकि अगर ग्यारह बटा आठ आया, ये मल्टीप्लिकेशन का साइन है, सोलह आठ से डिवाइड नहीं हो जाएगा, फ्रैक्शन थोड़ा क्रिएट करेगा। तो इसे सॉल्व करके देखिए, ये ग्यारह बटा आठ गुना सोलह प्लस चार माइनस का सात, ये देखिए ये बाईस और चार छब्बीस, छब्बीस में से सात कम करो उन्नीस, हमें करेक्ट वाला ढूंढना है, रिजल्ट तो बीस आ रहा है वहां पर। चलो ये तो वैनिश हो गया। इधर आइए, इधर आ गया डिवाइड का साइन और इधर आ गया प्लस का साइन। ओरली सॉल्व करके देखते हैं, विजिबल हो रहा होगा आपको। ये डिवाइड का साइन है, आगे प्लस का साइन। अठारह बटा दो, नौ, नौ को छः से गुना किया चौवन, चौवन और तीन कितना हो गया हमारे पास सत्तावन, सत्तावन में सात कम किया पचास। सी ऑप्शन आंसर। सीक्वेंस में ही साइंस अवेलेबल थे, बोर्ड मास का रूल फॉलो किया और आंसर आता गया। ठीक है, चाहे आप भी करके देख लीजिएगा। नेक्स्ट, अगले क्वेश्चन पे आइए। माइनस और मल्टीप्लाई को इंटरचेंज करना है, बट इक्वेशन करेक्ट नहीं है, वो आपको देखना है। कोई भी धक्के से कोई भी ऑप्शन चूज करो। चलो बी ऑप्शन देख लेते हैं एक बार। ओके, माइनस और मल्टीप्लाई, बाकी आप चाहें तो डिवाइडेड बाय का साइन देख सकते हैं, बट डिवाइडेड बाय यहाँ पर हो ही रहा था, पिछले क्वेश्चन में भी देखो हो ही रहा था सॉल्व। सत्ताईस को नौ से भाग करो तीन, चार को दो से भाग करो दो, आठ को दो से भाग कर लो हो रहा है, सोलह को चार से भाग करो तो भी हो रहा है। मतलब ऐसे क्वेश्चन में फ्रैक्शन क्रिएट ही नहीं होते, अगर वो होते हैं तो वो पिछले क्वेश्चन की तरह डिमोलिश भी हो रहा है, खत्म भी हो रहा है। ओके, चलो बी ऑप्शन मैंने बोला था, कुछ भी कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है बी ऑप्शन। इधर माइनस का साइन और इधर मल्टीप्लिकेशन का साइन। आ जाइए, चार बटा दो, दो पहले डिवाइड का साइन सॉल्व होगा, दो गुना छः बारह, तो सात प्लस का है, बारह भी प्लस का है, बारह और सात उन्नीस में से आठ कम करो। अरे लकीली बी ऑप्शन ही आ रहा है, देखो मुझे पता नहीं था कि बी ऑप्शन ही है, अब सी ऑप्शन भी चूज़ कर सकते थे। ठीक है, तो मैंने रेंडमली चूज़ किया, ऐसा मत समझना कि भाई मेरे को आंसर पता था ऑलरेडी, मैंने ये क्वेश्चन नहीं सॉल्व करके देखा है। हाँ, हालांकि मैं चूज़ करता हूँ क्वेश्चन को, जितने भी पेपर्स हैं चूज़ करके देखता हूँ। अब इतने पेपर्स हैं, इतनी शिफ्ट्स हैं, कहाँ कोच क्या आगे ध्यान में रहता है। ठीक है, बी ऑप्शन में ही आंसर बन रहा है आपका। नेक्स्ट, यहाँ पर भी इक्वेशन को करेक्ट बनाए बनाना है, बट कौन से दो साइंस को आपस में इंटरचेंज किया जाए। ध्यान से देखिए, इक्यासी तीन, इधर भाग का साइन रख लें, मतलब प्लस और डिवाइड को इंटरचेंज करके देखें, मतलब पहला ऑप्शन चूज कर लेते हैं। इधर डिवाइड का साइन आ जाएगा, इधर प्लस का साइन, रेस्ट सारा सेम। तो इक्यासी बटा तीन कितना हो गया सत्ताईस, प्लस नौ को पाँच से किया पैंतालीस माइनस का बारह, तो सत्ताईस और पैंतालीस, चार और दो छः, ये कितना हो गया सेवेंटी टू माइनस का ट्वेल्व, यही होगा ना साठ, बिल्कुल ठीक है। यहाँ पर ये ट्रिक अप्लाई हो गई कि पहले हमने डिवाइडेड बाय के साइन को अप्रोच में ले लिया, एक बड़ी संख्या देखी, उस बड़ी संख्या के बाद जो छोटी संख्या हमें दी गई है वो बड़ी संख्या उस छोटी संख्या से एग्जैक्टली डिविजिबल है, ठीक है। सिर्फ वही अप्रोच लगा के ही देख ली सबसे पहले। नेक्स्ट, यहाँ पर देखिए साइंस को इंटरचेंज करना है, कौन सी इक्वेशन करेक्ट है वो देखना है। वही बात आती है पिचानवे पाँच, नाइन्टी फाइव फाइव का मल्टीपल है, आप इन दोनों के बीच में डिवाइडेड बाय रख के देखो, मतलब मल्टीप्लिकेशन की जगह डिवाइड होना चाहिए, वो ए ऑप्शन है। फिर से ए ऑप्शन को रख के देखते हैं एक बार, तो यहाँ पर डिवाइड आ जाएगा और यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन का हिट एंड ट्राई लिया, तो पचानवे को पाँच से डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा उन्नीस, प्लस उन्नीस गुना दो कितना हो गया अड़तीस, माइनस का इक्कीस। ओके, ये प्लस का है ये माइनस का है, तो अड़तीस माइनस दो कर दूं, ये देखो अड़तीस माइनस दो कर दूं, या फिफ्टी सेवन माइनस ट्वेंटी वन भी कर सकते थे। अड़तीस मैंने इनको सॉल्व कर लिया तो रिजल्ट कितना आ गया छत्तीस, यही तो रिजल्ट चाहिए था। यहाँ पर भी क्या आंसर बना ए ऑप्शन। नेक्स्ट, यहाँ पर भी इक्वेशन करेक्ट बननी चाहिए। चलो जी इसको सॉल्व करें। ये देखो दो सौ छिहत्तर है, ये तेईस है, दो सौ छिहत्तर तेईस का मल्टीपल है, तेईस को बारह से गुना करो दो सौ छिहत्तर आ जाएगा, ठीक है। तो मल्टीप्लिकेशन की जगह डिवाइड होना चाहिए, ऑप्शन चूज करो मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन, ये आंसर हो सकता है। सबसे पहले इसको ऑप्ट करते हैं, इधर डिवाइड का साइन इधर मल्टीप्लिकेशन का साइन। चलो सॉल्व करते हैं। अट्ठाईस माइनस बयालीस गुना दो एट्टी फोर प्लस ये कितना आ रहा था बारह। ओके, अट्ठाईस और बारह कितना हो गया चालीस, तो माइनस का एट्टी फोर प्लस का चालीस, बिल्कुल ठीक है, माइनस का फोर्टी फोर रिजल्ट आ ही रहा है। डी ऑप्शन आंसर। सेकंड्स का आंसर है, सेकंड्स का। तो किस्मत अच्छी होगी अगर ऐसे क्वेश्चन आ गए तो, और चांसेस भी पूरे हैं, प्रीवियस ईयर से ही उठाए गए हैं। नेक्स्ट, यहाँ पर भी कौन सी इक्वेशन को करेक्ट, सॉरी दी गई इक्वेशन को करेक्ट बनाना है। <clears throat> संख्याएं बहुत बड़ी हैं, बस घबराना नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इन्हें भी हैंडल करेंगे। एक सौ एक हज़ार चौंसठ और ये छप्पन, वैल्यूज़ काफ़ी बड़ी हो जाएंगी है ना। तो छप्पन का टेबल आठ या चार, छप्पन को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करूं कि यूनिट प्लेस जो है वो चार आए, एक तो चार से एक आठ से, ठीक है। तो या तो छप्पन को हम कर सकते हैं अठारह से गुना, यही करना पड़ेगा। छप्पन को अठारह से गुना करके देखें कैसे करना है। अठारह से गुना, अठारह से गुना करने का तरीका, अठारह को लिख दिया मैंने बीस माइनस दो, छप्पन का डबल कितना हो गया ग्यारह सौ बीस माइनस एक सौ बारह, ये माइनस करके देखो, आठ छः अड़तालीस, नहीं यूनिट प्लेस तो आठ बनता है इसमें, तो छप्पन का चौदह गुना भी नहीं करेंगे। मैं ये देख रहा हूँ कि एक हज़ार चौंसठ छप्पन से डिवाइड होता है या नहीं, फिर हम डिवाइडेड बाई के साइन को इंटरचेंज नहीं करेंगे ना। इसको तो हम एलिमिनेट कर सकते हैं, मतलब डी ऑप्शन तो आंसर होने नहीं वाला। क्यों? क्योंकि मल्टीप्लिकेशन की जगह अगर डिवाइड रखते हैं चौदह बटा पचपन, ये तो फ्रैक्शन क्रिएट कर रहा है, इसको तो छोड़ दो, ठीक है। मल्टीप्लिकेशन और माइनस का साइन अगर उठाएं, ये मल्टीप्लाई हो रहा है, ये माइनस का साइन है, कर सकते हैं क्योंकि डिपेंड करेगा ना एक हज़ार चौंसठ छप्पन से डिवाइड होगा या नहीं। प्लस और माइनस इंटरचेंज होंगे तो वो भी हो सकता है, प्लस और डिवाइड इंटरचेंज हो सकते हैं, हाँ जी ये हो सकता है। देखो प्लस और डिवाइड इंटरचेंज कर सकते हैं क्योंकि थोड़ी कंफ्यूजन है, अगर मैं कैलकुलेशन में वीक हूँ, मुझे छप्पन का टेबल नहीं आ रहा तो मैं ऑप्शन उठा रहा हूँ। प्लस और डिवाइड अगर मैं इंटरचेंज करूंगा, ये देखो प्लस की जगह डिवाइड का साइन आ जाएगा, आठ सौ अड़सठ जो है वो चौदह से डिवाइड हो रहा है, ठीक है, चौदह छिक चौरासी, चौदह दूना अट्ठाईस हो रहा है। हम एक काम करते हैं, ए ऑप्शन को पहले चूज कर लेते हैं, इधर डिवाइड का साइन है, इधर प्लस का साइन आ जाता है, ठीक है। तो ये कितना आएगा डिवाइड करके, चौदह छिक चौरासी, ओके, छः चौदह दूना अट्ठाईस गुना पचपन, ओ भाई साहब वैल्यू तो बहुत बड़ी बन रही है ये, प्लस का छप्पन, नहीं ये भी ख़त्म करो क्योंकि ये बासठ है, ये पचपन है, ये तीन हज़ार के करीब वैल्यू, तीन हज़ार में से हज़ार माइनस कर लो दो हज़ार, ये भी ऑप्शन एलिमिनेट। तो वही बात है, करके देखेंगे तो ही कुछ पता चलेगा, ठीक है, जैसे सोच के कुछ दाल निकलने वाली। बी और सी में से आंसर आने वाला है, प्लस और माइनस इंटरचेंज कर सकते हो। अल्टीमेटली देखा जाए एक सौ चौंसठ छप्पन से तो डिवाइड हो रहा है ना, चलो पहले इसको ही किस्सा ख़त्म कर देते हैं, बाकी बात का मैटर है। मतलब आठ सौ अड़सठ डैश चौदह डैश पचपन डैश, इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो एक हज़ार चौंसठ है और ये छप्पन है, आठ से कर दो डिवाइड, सात आठ एकम आठ, दो बचा आठ तिया चौबीस, आठ तिया चौबीस। इसको देखो करके होता है जी, बिल्कुल हो रहा है। उन्नीस, उन्नीस थोड़ा होगा भाई, हम्म उन्नीस है, ठीक है। तो मतलब डिवाइड तो हो ही गया, ये हो गया उन्नीस इज इक्वल्स टू एक सौ सत्रह के करीब मेरी वैल्यू आनी चाहिए। चेक कर लें एक बार, सात एकम सात, सतनाम तिरसठ, ठीक है। चलो भाई एक सौ सत्रह के करीब वैल्यू आनी चाहिए। क्या किया जाए, मल्टीप्लिकेशन माइनस का साइन या प्लस और माइनस का साइन, या तो दोनों ये साइन इंटरचेंज होंगे या ये दोनों साइन इंटरचेंज होंगे, सॉरी प्लस और माइनस वाला साइन इंटरचेंज होगा।
अगर मल्टीप्लिकेशन करें, अप्लाई कर ही देखते हैं, प्लस और माइनस को इंटरचेंज करके देखते हैं, मतलब इधर आ जाए प्लस का साइन, क्योंकि इसकी जगह उन्नीस आ गया ना, देखो इधर आ जाए माइनस का साइन। ओके, चलो ये करके देखते हैं। इधर गुना हो रहा है तो पचपन का चौदह गुना, पचपन का दस गुना कितना हुआ साढ़े पाँच सौ, पचपन का डबल एक सौ दस गुना दो सौ बीस, मतलब ये वैल्यू आ गई हमारे पास सात सौ सत्तर। तो आठ सौ अड़सठ माइनस का सात सौ सत्तर प्लस का उन्नीस, ठीक है। यूनिट प्लेस देखो सात भी बन रहा है वैसे, आठ आठ सौ अड़सठ में से सात सौ सत्तर माइनस करें, आठ में से ज़ीरो गया ज़ीरो, सोलह में से सात गया नौ, नाइन्टी एट प्लस का उन्नीस, बिल्कुल ठीक है, एक सौ सत्रह हमारा फाइनल रिजल्ट। तो हमने किसको इंटरचेंज किया, प्लस और माइनस के साइन को, ठीक है। थोड़ा कैलकुलेटिव था बट अच्छा था। ओके चलो नेक्स्ट, तीन सौ सतहत्तर उनतीस का मल्टीपल उनतीस, दो सौ नब्बे, बिल्कुल हो रहा है। तीन सौ सतहत्तर को उनतीस जब भाग करोगे तो तेरह आंसर आएगा। तो डिवाइडेड बाय के साइन को तो इंटरचेंज करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, इसको ऐसे ही पड़ा रहने दो, मतलब इसको और इसको आप होल्ड पे रख सकते हो। प्लस माइनस की और मल्टीप्लिकेशन और प्लस की बात करेंगे। ओके, प्लस और माइनस, मल्टीप्लिकेशन और प्लस, अगर मल्टीप्लिकेशन और प्लस इंटरचेंज होंगे तो ये देखो क्या होगा, तीन सौ आठ का पंद्रह गुना, मतलब ये वैल्यू जो है काफ़ी ह्यूज जाने वाली है, आप इसको भी इग्नोर कर सकते हो। सी ऑप्शन मेरा आंसर आ सकता है। प्लस माइनस इंटरचेंज होगा, इधर प्लस का साइन इधर माइनस का साइन, कर लो सॉल्व। छः सौ पंद्रह प्लस, मैंने क्या कहा था इधर डिवाइड करके कितना आएगा, तेरह गुना पंद्रह माइनस का तीन सौ आठ। ओके चलो छः सौ पंद्रह, पंद्रह को तेरह से गुना करो, पंद्रह डेढ़ सौ पैंतालीस, एक सौ पचानवे माइनस का तीन सौ आठ, ठीक है जी। यूनिट प्लेस भी दो बन रहा है, बिल्कुल सही है, ये आंसर आने वाला है देखना। तो ऐड करो, पाँच और पाँच दस, नौ और एक दस और एक ग्यारह, छः और एक सात और एक आठ, छः सौ दस में से तीन सौ आठ माइनस करो, आठ सौ दस में से तीन सौ माइनस करो, पाँच सौ दस में से आठ माइनस करो, पाँच सौ दो, बिल्कुल ठीक है। सी ऑप्शन मेरा आंसर आया। मतलब यहाँ पर हमने सिर्फ वही ऑप्शन चूज़ किया जहाँ पर हमें लग रहा था बिल्कुल कि हाँ मेरे क्वेश्चन का आंसर ये आ सकता है। यहाँ पर भी हमें देखिए दो साइंस को आपस में इंटरचेंज करना है, बट वही बात है, केयरफुली देखेंगे कि इक्वेशन में आपको करना क्या है, कौन सी इक्वेशन जो है वो करेक्ट है वो फिगर आउट करनी है, या कौन सी करेक्ट नहीं है वो फिगर आउट करनी है। तो यहाँ पर मेंशनड है नोट करेक्ट, कि कौन सा समीकरण सही नहीं है उसको फिगर आउट कीजिए। तो वही है, कैलकुलेशंस के ऊपर बेस्ड, साइंस को रिटेन करके रख सकते हो, प्लस और माइनस को इंटरचेंज करना है और देखना है कौन सा सही नहीं आने वाला।
चाहे तो डी ऑप्शन से ऑप्शन से ही स्टार्ट करिए तो भी ठीक रहेगा आपके लिए, क्योंकि ये हिट एंड ट्रायल है, क्योंकि हमें नहीं पता कि कौन से इक्वेशन जो है वो करेक्ट बनेगी या नहीं बनेगी। ओके, तो आपको ऑप्शन ही चूज करने हैं। प्लस और माइनस को इंटरचेंज करते हैं, तो वर्बली अटेम्प्ट करके देखते हैं। तो नौ और छः ये कितना हो गया फिफ्टी फोर, माइनस सेवन प्लस का कितना हो गया फोर। एक ही स्टेप के अंदर डिवाइड और मल्टीप्लाई कर दिया, प्लस और माइनस इंटरचेंज हो चुके हैं। तो ये देखिए क्या आया, फिफ्टी फोर प्लस फोर कितना हुआ फिफ्टी एट, माइनस सेवन कितना हुआ फिफ्टी वन। तो ये तो बिल्कुल करेक्ट आ रहा है। हमने क्या देखना है, कौन सा करेक्ट नहीं है। ओके, तो ये तो मेरा आंसर होगा ही नहीं। सी ऑप्शन की बात करते हैं, तो सी ऑप्शन में देखो प्लस और माइनस इंटरचेंज होंगे, तो 18 डिवाइडेड बाय तीन कितना हो गया छः, माइनस आठ को पाँच से गुना करो कितना हो गया चालीस, प्लस का कितना आ गया चार। तो आंसर देखिए जो रिजल्ट है वो माइनस में होना चाहिए, ये तो प्लस में रिजल्ट है, तो यही इक्वेशन जो है हमारी करेक्ट नहीं है। बस इतना करना है और कुछ नहीं। समझ आया? तो यहाँ पर आगे कैलकुलेशंस करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब हम इसे सॉल्व करने बैठेंगे तो आंसर जो है हमारा वो माइनस में आ रहा है। यहाँ पर आंसर जो है वो पॉजिटिव रिजल्ट दिया हुआ है, हालांकि माइनस का थर्टी आना चाहिए, उधर प्लस का थर्टी दिया हुआ है। नेक्स्ट, अब देखिए यहाँ पर अभी तो हम सिर्फ साइंस को इंटरचेंज करके देख रहे थे, इस क्वेश्चन के थ्रू हम देखेंगे कौन सी संख्याओं को या कौन से दो नंबर्स को आपस में इंटरचेंज किया जाना चाहिए ताकि आपकी इक्वेशन करेक्ट बने। ओके, तो वही बात आती है, प्रायोरिटी हम पहले डिवाइड और मल्टीप्लिकेशन के साइन को पहले देंगे। अब डिवीजन का साइन जो है वो 18 और 7 के बीच में है, तो मुझे क्लियर कर दीजिए आप एक बात, क्या ये 18 7 का मल्टीपल है? बिल्कुल भी नहीं, एक फ्रैक्शन क्रिएट करेगा। तो ऑब्वियस सी बात है, या तो इधर 18 नहीं होना चाहिए या तो इधर 7 नहीं होना चाहिए। डिवाइडेड बाय का साइन तो इधर रहेगा ही रहेगा, भाग का साइन इधर रहेगा, क्योंकि हमें यहाँ पर साइंस को आपस में बदलना नहीं है, हमें सिर्फ सिर्फ नंबर्स को आपस में इंटरचेंज करना है। ओके, तो या तो 18 नहीं होना चाहिए या तो 7 नहीं होना चाहिए। अगर बाय चांस मैं 18 की जगह 9 कर देता हूं, मतलब ए ऑप्शन पुट कर भी देता हूं, तो 9 बटा सात फिर से एक फ्रैक्शन क्रिएट होगा। आप इस चीज़ को अवॉइड करके चलिए, क्योंकि आंसर जो है वो न्यूमरल वैल्यू में आ रहा है। तीन और पाँच अगर इंटरचेंज हो भी जाते हैं, फिर से अठारह बटा सात एक फ्रैक्शन क्रिएट होगा। नौ और सात इंटरचेंज हो सकते हैं, क्योंकि अगर सात की जगह मैं नौ रख भी देता हूं तो अठारह जो है वो नौ से एग्जैक्टली डिविजिबल है। पाँच और सात इंटरचेंज हो सकते हैं, वो भी नहीं हो सकते, क्योंकि अठारह बटा पाँच फिर से एक फ्रैक्शन क्रिएट होगा। आंखें बंद करके आप अपना आंसर मार्क कर सकते हो, that is C option. Cross check करना चाहें तो कर सकते हैं। नौ और सात इंटरचेंज करने वाले हैं, इधर सात आ जाएगा, इधर नौ आ जाएगा। मैं डायरेक्टली सिंगल स्टेप में ही कैलकुलेशंस करने वाला हूँ। सात को तीन से गुना कर दिया इक्कीस प्लस पाँच माइनस का क्या हो जाएगा दो, क्योंकि अठारह भाग नौ बन जाएगा ना हमारा हमारे पास यहाँ। तो इक्कीस और पाँच छब्बीस में दो कम करो, देखो रिजल्ट कितना आया चौबीस। गॉट इट? चलो अगला, यहाँ पर हमें तीन और आठ को इंटरचेंज करना है और ये चेक करके बताना है कि कौन सा समीकरण हमारा जो है वो सही नहीं होगा, नॉट करेक्ट। तीन और आठ इंटरचेंज होंगे, बस इतना केयरफुली ध्यान में रखिएगा। चलो तीन और आठ अगर इंटरचेंज करने भी वाले हो, ये देखो ये तीन और आठ इंटरचेंज होने वाले हैं, तो आठ और दो ये कितना हो जाएगा दस, सॉरी आठ और दो कितना हो जाएगा दस, माइनस का कितना हो जाएगा आपका यहाँ पर तीन, गुना कितना हो जाएगा तीन। ओके, ध्यान से देख लीजिए, हमने तीन और आठ को इंटरचेंज किया, अगर आठ यहाँ पर आएगा तो आठ और दो दस, माइनस का डिवाइडेड बाय करें अगर तक क्या आएगा छः बटा दो कितना हो गया तीन, और आठ तो तीन से इंटरचेंज हो चुका है। तो आगे सॉल्व कर लीजिए, दस में से नौ कम करोगे तो एक, ये तो बिल्कुल सही ठीक है, हमें गलत वाला चूज करना है। यहाँ पर आइए, तीन और आठ इंटरचेंज होंगे तो आंसर देखो माइनस में आना चाहिए, माइनस आ रहा है। चलो वेरीफाई करके देखते हैं। ये देखो इस चीज़ को क्या कर सकते हो आप, इस चीज़ का मैं डायरेक्टली रिजल्ट लिखने वाला हूँ, इसका डायरेक्ट रिजल्ट कितना आ जाएगा तीन, क्योंकि चेक कीजिए छः को गुना करोगे आधे से, क्योंकि दो बटा चार कितना हो जाएगा आधा हो जाएगा, तो छः को आधे से गुना करोगे तो रिजल्ट कितना आएगा तीन। अगर यहाँ पर तीन आ चुका है और तीन और आठ आपस में पोजीशन इंटरचेंज करेंगे तो इक्वेशन क्या बनेगी, तीन माइनस आठ प्लस तीन, यही बनेगा। तो छः में से आठ कम करोगे तो माइनस का आंसर कितना आ जाएगा दो, ये भी करेक्ट है। हमें कौन सा करेक्ट नहीं है उसको अप्रोच करना है। यहाँ पर आ जाइए, तीन और आठ इंटरचेंज होने वाले हैं, तो छः बटा दो कितना हो गया तीन, अगर आठ की जगह तीन आ जाएगा तो तीन तीन कितना हो गया नौ, नौ और आठ कितना हो जाएगा सत्रह में एक कम करोगे सोलह, तो ये वाली इक्वेशन जो है आपकी करेक्ट नहीं है। <clears throat> तो कैलकुलेशंस के ऊपर है सारे का सारा बेस्ड। अगर आपकी कैलकुलेशन स्ट्रॉन्ग है तो आपको पेन और पेपर की नीड ही नहीं पड़ेगी ऐसे क्वेश्चन में, क्योंकि जब भी इस तरह के क्वेश्चन आएंगे जब आपको नंबर आपको ऑलरेडी अवेलेबल है उनको इंटरचेंज करना है, जैसे कि पिछले क्वेश्चन में, यहां पर पिछले क्वेश्चन में क्या था हमारे पास कि इक्वेशन दी गई है, नंबर्स को इंटरचेंज करना था थ्रू ऑप्शन। यहां पर दो नंबर्स के बीच में इंटरचेंजेस अवेलेबल हैं, बट आपको चार चार इक्वेशंस दी गई हैं। माना कि थोड़ा लेंदी है क्वेश्चन, बट अगर आपकी कैलकुलेशन स्ट्रॉन्ग है तो आप easily without pen and paper को क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, चलो समझ में आ गया। वेरीफाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। आठ और तीन इंटरचेंज होगा तो इधर क्या आया छः बटा दो तीन हो गया, तीन गुना तीन कितना हो गया नौ, नौ और आठ कितना हो गया सत्रह में एक कम करोगे सोलह आना चाहिए था, बट आपको यहाँ सत्रह गिवन है। ठीक है, तो ये हमारा बी ऑप्शन जो है वो करेक्ट नहीं है।
नेक्स्ट, यहाँ तीन और चार को इंटरचेंज करना है, बट क्या देखना है, कौन सा समीकरण हमारा सही नहीं है। चलो आ जाइए, तीन और चार इंटरचेंज होंगे, इधर चार आ जाएगा, इधर तीन आ जाएगा। रिटेन करके रखो इस चीज को। नौ को चार से गुना करो कितना हो जाएगा, छत्तीस। अब मैंने डायरेक्टली मल्टीप्लाई क्यों किया, क्योंकि डिवाइडेड बाय का साइन साथ में ही बैठा हुआ है। अगर ऐसा नहीं करना तो आप कैसे कर सकते हो, नौ गुना चार बटा छः, ठीक है। अल्टीमेटली तीन बटा या चार बटा छः बनेगा, मतलब एक फ्रैक्शन तो क्रिएट होगा ही होगा। या मैं कहूँ अगर ये एक टर्म है तो छः जो है इसके डिनोमिनेटर में ही आएगा, तो आप इसे डायरेक्टली कर सकते हो। तीन की जगह आ गया चार, नौ चौक छत्तीस, छत्तीस को छः से डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा छः। छः और तीन कितना हुआ, क्योंकि चार की जगह तीन आएगा, छः और तीन कितना हो गया नौ, नौ में से आठ कम करो एक, बिल्कुल करेक्ट है। समझ आया? चाहे आप इसे अप्लाई करके देख लेना, मैं तो आपको ओरली करने का तरीका बता रहा हूं। यहां पर आइए, तीन और चार को इंटरचेंज करना है, रिटेन करके रखेंगे कि इधर चार है और इधर क्या है तीन, तो ये कितना हो जाएगा, बीच में माइनस का साइन है, एक ही स्टेप में डिवाइड और मल्टीप्लाई कर सकते हो। ये अट्ठाईस, अट्ठाईस माइनस कितना हो गया हमारे पास चार, आठ को दो से डिवाइड करो चार ही आएगा। अट्ठाईस माइनस चार प्लस तीन, क्योंकि तीन की जगह चार है, चार की जगह तीन है, तो अट्ठाईस में से चार कम करो कितना हो गया चौबीस, चौबीस में तीन जोड़ दो सत्ताईस, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। कौन सा सही नहीं है हमें वो चूज करना है। तीन और चार आपस में इंटरचेंज करने वाले हैं। फिर से आइए, छः तीय अठारह, अठारह में चार कम कर दो क्योंकि माइनस चार बनेगा ना यहाँ पर, अठारह में चार कम कर दिया तो कितना हो गया चौदह, चौदह में जोड़ना पड़ेगा कितना नौ, चौदह और नौ कितना हो गया तेईस, बट यहाँ पर रिजल्ट कितना गिवन है पच्चीस। तो ये वाला हमारा कथन या समीकरण जो है वो बिल्कुल सही नहीं है। समझ में आ रहा होगा, ठीक है। ओरली करने वाले हैं, चाहे करना चाहते तो अप्लाई करके देख सकते हैं। किस किस को इंटरचेंज करना है, तीन और चार को। तो इसमें देखो कितना ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा, आप हर एक चीज़ को पहले इस तरह से लिखने बैठोगे, इंटरचेंजेस अप्लाई कर दी, ऐसा आप हर ऑप्शन की गिवन इक्वेशन में करोगे। तो यहाँ आगे देखें तो 18 माइनस चार प्लस नौ इस तरह से होगा, 18 और 9 27 में चार कम करो 23 होना चाहिए था, बट इधर 25 गिवन है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए क्या है, कौन सी दो संख्याओं को आपस में इंटरचेंज कर दिया जाना चाहिए ताकि आपका दिया गया समीकरण जो है वो बिल्कुल सही है। तो यहां पर भी नंबर्स को ही इंटरचेंज करना है। ओके, चलो हिट एंड ट्रायल या ऑप्शन के थ्रू करते हैं, ऑप्शन अवॉइड करके देखते हैं एक बार। तो 12 और 24 इंटरचेंज किए जा सकते हैं। हाँ जी, 24 ये रहा, 12 ये रहा। अगर यहाँ पर 24 आ भी जाता है तो 6 का क्यूब कितना हुआ 216, तो 216 24 का मल्टीपल हो सकता है, ठीक है।
इसको होल्ड पे रखते हैं, ये होल्ड पे है, एलिमिनेट नहीं हुआ। छः और चौबीस इंटरचेंज हो सकता है, छः और चौबीस को इंटरचेंज मत कीजिए क्योंकि रिजल्ट के ऊपर टारगेट करो। आपको रिजल्ट क्या चाहिए, 43, मतलब एक दो डिजिट की वैल्यू चाहिए, इतना तो क्लियर होगा। बट अगर मैं 6 को 24 के साथ इंटरचेंज कर भी दूंगा तो ये 24 का घन हो जाएगा। तो 24 का जो घन है वो आपका 5 डिजिट की वैल्यू आएगी, 5 अंकों का की एक इकाई आएगी। क्लियर, एक 5 अंकों की संख्या होगी। तो 6 और 24 को तो आप अवॉइड करके चलो, ये इंटरचेंज नहीं हो सकते, ये डायरेक्टली एलिमिनेट करो क्योंकि काफ़ी ह्यूज रिजल्ट आपको ये प्रोवाइड कर देगा। उसके बाद 81 और 4 इंटरचेंज हो सकते हैं। हाँ जी, 81 और 4 इंटरचेंज हो सकते हैं जी, बिल्कुल हो सकते हैं। अगर 81 की जगह 4 आ भी जाता है तो 4 का वर्गमूल होता है, 4 का वर्गमूल कितना हो गया, 2, 2 गुना इक्यासी बन जाएगा, तो ये पॉसिबल है, आप इसे भी होल्ड पे रख के चल सकते हो। क्या 28 और 24 इंटरचेंज हो सकते हैं? जी वो भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास देखिए बी ऑप्शन के अलावा 3 ऑप्शन पेंडिंग है। चॉइस इज ऑल योर्स, जो मर्जी करना चाहें तो कर सकते हैं। हम डी ऑप्शन को पहले प्रायोरिटी दे देते हैं, या आप सी ऑप्शन उठा लिए, जो आपका मन करे। ओके, चलो 28 और 24 वाला हम इंटरचेंज करके देखते हैं। तो ये देखो डायरेक्टली एक ही स्टेप में करूंगा मैं, 28 और 24 इंटरचेंज करने वाले हैं ना, बाकी के ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। तो ये हो गया 216 बटा बारह। आप ऐसे भी कर सकते हो, नहीं तो मैं 6 के घन को क्या लिख सकता हूं, 36 गुना 6 कर सकते हैं ना। देखो अब 36 गुना 6 बन गया 6 का क्यूब डिवाइडेड बाय 12, तो रिजल्ट देखो कितना आ जाएगा 18। तो मैं यहां पर डायरेक्टली क्या लिखने वाला हूं, 18 प्लस, उसके बाद देखिए ये स्क्वायर ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, 81 का वर्गमूल स्क्वायर रूट कितना होता है 9, 9 को 4 से गुना कर दो कितना आ जाएगा 36 माइनस का। अब 24 और 28 इंटरचेंज होने वाले हैं, बदलने वाले हैं आप, आपस में पोजीशन। तो 24 भाग 2 कितना हो गया यहाँ पर 12 प्लस का यहाँ पर क्या बन गया 28। इसे सॉल्व करके देखते हैं। अब देखिए आगे भी आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। रीजन बीइंग, जब मैं इस इक्वेशन को सॉल्व करने बैठूंगा, ध्यान से रियलाइज कीजिए सारी की सारी ये सम संख्याएं हैं, इवन नंबर्स हैं। रिजल्ट क्या है, ऑड नंबर्स। इवन नंबर्स को चाहे आपस में ऐड करो चाहे सब्ट्रैक्ट करो, रिजल्ट इवन नंबर ही रहेगा, एक सम संख्या ही रहेगी। ओके, तो आपका ये तो आंसर हो नहीं सकता, डी ऑप्शन निकला बाहर। समझ आया? तो ऐसे बेसिक आपको कैलकुलेशंस का आइडिया होना चाहिए, डिटेल में आपको सॉल्व करने की जरूरत कभी भी नहीं पड़ेगी। सी ऑप्शन को प्रायोरिटी दे दो पहले, चाहे तो आप ए ऑप्शन भी चूज कर सकते हो। चलो सी ऑप्शन करके देखते हैं। इक्यासी और 4 ये दोनों आपस में इंटरचेंज होंगे, तो इसका तो रिजल्ट हमने देख ही लिया था, कितना आ रहा था 18। ओके, 18 प्लस 4 का वर्गमूल कितना हो गया 2, 2 को किससे गुणा करेंगे हम 81 से, तो 2 को 81 से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास एक सौ बासठ।
ओके, अब देखो ये सारे के सारे फिर से इवन नंबर्स क्रिएट होंगे, इसका चौदह बन जाएगा, ये चौबीस रहेगा। सारे इवन नंबर्स हैं, सम संख्याएं हैं, ऑड नंबर्स कहाँ से क्रिएट होगा, तो आप इसे भी एलिमिनेट कर सकते हो। रहा कौन सा ऑप्शन हमारे पास, सिर्फ और सिर्फ ए ऑप्शन। तो बारह और चौबीस को आपस में इंटरचेंज करना है। अब देखिए पहले मैं छः के क्यूब को बारह से डिवाइड कर रहा था, अब चौबीस से डिवाइड करना है, क्योंकि बारह और चौबीस इंटरचेंज होने वाले हैं। तो डिनोमिनेटर में अभी बारह था, लो मैंने चौबीस कर दिया, बारह दूना चौबीस, आगे सोल्व कर लो डायरेक्टली, इसका रिजल्ट कितना आ गया नौ। तो मैंने छः के घन को चौबीस से डिवाइड करके देखा, प्लस ये देखो ऑड नंबर आ गया। अब ऑड नंबर से ऑड नंबर क्रिएट होगा, क्योंकि इवन नंबर से कभी भी ऑड नंबर नहीं क्रिएट होगा। इस ऑड नंबर का अगर इवन के साथ कनेक्शन आएगा, विषम संख्या का सम संख्या के साथ कनेक्शन बनेगा, तो ही हमें एक विषम संख्या एंड में जाके मिल सकती है। ठीक है, तो इसलिए मैंने यहां पर क्या लिख दिया नौ। यहां पर क्या बनेगा छत्तीस, इक्यासी का वर्गमूल नौ हुआ, नौ को चार से गुना करोगे कितना आ जाएगा छत्तीस। बारह और चौबीस इंटरचेंज हुए हैं, ध्यान रखिएगा। माइनस का कितना हो गया चौदह और प्लस का कितना हो गया बारह। अब इसे सॉल्व कर लीजिए, ये देखो ये कितना बना छत्तीस और बारह अड़तालीस, अड़तालीस और नौ कितना हो गया हमारे पास, अड़तालीस और नौ हो गया फिफ्टी सेवन, सत्तावन में से चौदह कम करो फोर्टी थ्री हमारा फाइनल रिजल्ट। हालांकि आपको सॉल्व करने की इसे ज़रूरत नहीं थी क्योंकि आपने इसे एलिमिनेट कर दिया, यहां से आपका रिजल्ट ऑड नंबर क्रिएट नहीं हो रहा था, इसे भी डिटेल में सॉल्व करके नहीं देखा हमने, तो आप डायरेक्टली ए ऑप्शन अपना मार्क कर सकते थे। ठीक है, तो वैल्यूज का रेफरेंस लेके चलना है हमेशा, आपको एग्जैक्ट आंसर निकालने की जरूरत नहीं है। पहले इतना तो फील होना चाहिए ना आपको कि हाँ इससे एग्जैक्ट आंसर निकल भी सकता है या नहीं निकल सकता। अगर आप एग्जैक्ट रिजल्ट के ऊपर जा सकते हो प्रोबेबली अप्रोक्सीमेट आइडिया लेके, तो आप अप्रोच कीजिए, पूरी इक्वेशन को सॉल्व करके देखिए, अदरवाइज जरूरत नहीं है। नेक्स्ट, यहाँ पर भी कौन से दो नंबर्स को आपस में इंटरचेंज किया जाना चाहिए ताकि आपकी इक्वेशन करेक्ट बने। चलो जी कर लेते हैं फिर इंटरचेंज। आइए ऑप्शन को एलिमिनेट देखते हैं कोई होता भी है या नहीं। छः और आठ इंटरचेंज हो सकते हैं, आठ का वर्ग बन जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सात और दो, हाँ जी सात और दो इंटरचेंज होंगे, बिल्कुल हो सकते हैं। अगर अट्ठाईस को दो से डिवाइड करें कोई फ्रैक्शन नहीं क्रिएट होगा। सात अगर इधर पड़ा भी रहेगा तो भी अट्ठाईस सात का मल्टीपल है, मतलब ये भी वैलिड है। दो और आठ इंटरचेंज होंगे, हाँ जी यहाँ पर देखो थोड़ा केयरफुली अटेम्प्ट कीजिएगा क्वेश्चन को। यहाँ पर दो संख्याओं की बात की गई है, नंबर्स, कई बार आपको डिजिट्स भी दिया जाता है। अब कई बच्चे ये सोचते हैं कि दो और आठ को इंटरचेंज करना है, क्या ट्वेंटी एट का एट्टी टू करेंगे? ये बिल्कुल नहीं करना, ये तभी करते जब हमें अंकों की बात की जाती।
ठीक है, तो यहाँ पर डिजिट्स नहीं इंक्लूडेड, यहाँ कंप्लीट नंबर को टारगेट करना है। अट्ठाईस है तो अट्ठाईस ही कंसीडर करना है। ओके, चलो, तो दो और आठ इंटरचेंज होगा? जी बिल्कुल हो सकता है दो और आठ इंटरचेंज। क्या बीस और आठ इंटरचेंज हो सकता है? हाँ जी, बीस और आठ ये भी इंटरचेंज हो सकता है। तो मतलब आपके चारों के चारों ऑप्शंस जो हैं वो वैलिड हैं। अगर आपका कोई भी ऑप्शन एलिमिनेट नहीं होता, आपको लगता है ये टाइम कंज्यूमिंग है, टाइम बहुत कम है, तो इस क्वेश्चन को आप फर्स्ट राउंड में स्किप कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि कोई ऑप्शन नहीं एलिमिनेट हुआ ना। चलो शुरू कर लेते हैं। ए बी सी डी में से पहले सी और डी को पहले प्रायोरिटी देना हमेशा। चलो सी ऑप्शन चूज करके देखते हैं। छः का वर्ग हो गया हमारे पास छत्तीस, माइनस का आ गया बीस, प्लस का हो गया चार, ये देखो अट्ठाईस बटा सात कितना हो गया चार, माइनस अंडर रूट फोर कितना हो जाएगा two, two into two directly four लिख दूं क्योंकि आठ और दो इंटरचेंज होने वाले हैं। अब दो की जगह आठ चला जाएगा तो प्लस का क्या हो जाएगा चौंसठ। समझ आ गया? अब इनसे देखो रिजल्ट मेरा फोर्टी बन भी पाता है या नहीं। चलो शुरू करते हैं। ये छत्तीस और चौंसठ, रिजल्ट कितना हो गया सौ। सौ में ये चार से चार कैंसिल कर दूं, सौ में बीस कम करो तो हमारे पास साठ होना, अस्सी होना चाहिए, बट उधर चालीस गिवन है, मतलब आपका C option eliminate. C option की तो कहानी खत्म। अब हम डी ऑप्शन को भी चूज कर देखते हैं। बीस और आठ इंटरचेंज हो सकते हैं। देखिए अगर छत्तीस माइनस बीस की जगह आ जाएगा आठ, प्लस का अट्ठाईस बटा सात कितना हो जाएगा चार, माइनस बीस और आठ इंटरचेंज करने वाले हैं तो अंडर रूट फोर का मतलब टू, टू इंटू ट्वेंटी, दो गुना बीस कितना हो गया चालीस, यहाँ पर प्लस का क्या हो जाएगा चार। चलो सॉल्व करके देखते हैं इसे। ये देखो चार और चार आठ, ये प्लस का आठ, ये माइनस का आठ, कैंसिल कर दो तो छत्तीस माइनस चालीस माइनस का चार बनेगा, तो आपका डी ऑप्शन भी एलिमिनेट। डी ऑप्शन के ऊपर आते हैं, सात और दो को इंटरचेंज करके देखते हैं, हो जाइए शुरू। छत्तीस माइनस का बीस प्लस का चौदह, क्योंकि सात दो के साथ पोजीशन इंटरचेंज करेगा, माइनस दो गुना आठ सोलह प्लस का कितना बन जाएगा उनचास। ओके, अब फिर से वही बात आती है पिछले क्वेश्चन की तरह, ओड नंबर आ गया, विषम संख्या आ गई। अब ये विषम संख्या जो है पूरी इक्वेशन में प्रॉब्लम क्रिएट करेगी। हम सम संख्याओं से एक सम संख्या तो क्रिएट कर सकते हैं, बट सम और विषम संख्या के कॉम्बिनेशन से हम संख्या सम संख्या नहीं बना पाएंगे, विषम संख्या ही आएगी रिजल्ट में। तो अल्टीमेटली मेरा आंसर क्या आ गया ए ऑप्शन। समझ आ गया? तो इस तरह से आपको इक्वेशन को सॉल्व करना है, पूरे का पूरा नहीं सॉल्व करके देखना, एक रेफरेंस मान के चलना है हमेशा। चलो छः और आठ इंटरचेंज करके देख लेते हैं ये भी। तो आठ का वर्ग कितना हो जाएगा चौंसठ माइनस बीस प्लस का, इसकी जगह क्या आ जाएगा चार माइनस का दो गुना छः कितना हो जाएगा बारह प्लस का क्या हो जाएगा चार। देखो सारी सम संख्याएं हैं, चलो सॉल्व कर देखते हैं। चार और चार आठ, कुछ वैल्यू में फर्क पड़ेगा नहीं।
चौंसठ और आठ कितना हो गया? बहत्तर। बहत्तर में आपको क्या कम करना पड़ेगा? बत्तीस। बहत्तर माइनस बत्तीस कितना हो गया? चालीस। बट अगर आप कॉन्फिडेंट हैं कि आपने B C D option eliminate कर ही दी है कि उससे आंसर नहीं आ रहा, तो आपको ये सॉल्व करने की जरूरत नहीं थी, आप डायरेक्टली ए ऑप्शन ऑप्ट कर सकते हो। नेक्स्ट, कौन सी दो संख्याओं को इंटरचेंज किया जाना चाहिए ताकि इक्वेशन करेक्ट बने, समीकरण सही हो। चलो ऑप्शन एलिमिनेशन के ऊपर आते हैं पहले तो। बहत्तर और 126, ये देखो बहत्तर और 126 इंटरचेंज होंगे? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि बहत्तर जो है वो चौदह के टेबल पे नहीं आता, तो आप इसे एलिमिनेट कर सकते हो। क्या सात और चार इंटरचेंज हो सकते हैं? जी बिल्कुल हो सकते हैं, ठीक है, सात और चार जो है वो इंटरचेंज हो सकते हैं, बट हाँ हो सकते हैं, ठीक है। 126 बटा चौदह, क्योंकि एक ओड नंबर क्रिएट हो रहा था ना, मुझे लगा सात का वर्ग जो है उनचास आ जाएगा, सम संख्याओं के साथ एक विषम संख्या क्रिएट होगी, बट 126 को जब 14 से डिवाइड करोगे तो नो, एक विषम संख्या और आ रही है ना। विषम संख्या को विषम संख्या के साथ मिला के इवन नंबर क्रिएट किया जा सकता है, चाहे उसे सब्ट्रैक्ट करके देखो चाहे वो ऐड करके देखो, ठीक है। तो वो मेरा आंसर हो सकता है। आठ और चार इंटरचेंज हो सकते हैं जी, ये भी हो सकते हैं बिल्कुल, आठ और चार भी हो सकते हैं, बट हम आठ और चार को अवॉइड करके चलेंगे। रीजन बीइंग, अगर आठ चार के साथ इंटरचेंज कर भी लेता है, ये आपको टास्क देखो वर्बली करना है without pen and paper, but मैं आपको अप्लाई करके दिखा रहा हूँ, ओके। आठ और चार अगर इंटरचेंज हो भी गए तो मुझे एक बात बताओ, ये सम संख्या है, ये भी सम संख्या इवन नंबर बनेगा, ये भी सम संख्या इवन नंबर बनेगा, बट ये विषम संख्या बन जाएगी। अब सम संख्याओं के साथ एक विषम संख्या जुड़ने वाली है तो आंसर जो है वो विषम संख्या में आएगा, हमें तो आंसर सम संख्या में चाहिए, तो ये भी एलिमिनेट, ये आपका एग्जैक्ट आंसर जो है वो डिटरमिन नहीं कर पाएगा। समझ में आया? तो इन चीज़ों को अप्लाई ज़रूर करके देखना। अगर डाउट आए कि मैंने क्या बोला था, क्लियरिटी नहीं है, रिवाइंड करके देख लो, रिपीट नहीं करूंगा, ओके, इतना शरीफ नहीं हूं मैं। चौदह और सात को आपस में इंटरचेंज करके देखते हैं। हाँ जी, अगर चौदह और सात आपस में इंटरचेंज हो भी जाते हैं तो एक सौ छब्बीस जो है वो सात का मल्टीपल बनेगा, बिल्कुल बनेगा, ठीक है। तो इवन नंबर भी क्रिएट होगा, तो हमारे पास बी और डी में से कोई एक आंसर होगा। चलो बी ऑप्शन को पहले चूज कर लेते हैं। तो क्या बन गया ये, बहत्तर प्लस चार और सात इंटरचेंज होंगे तो आठ चौके बत्तीस आ जाएगा यहाँ पर, क्योंकि सात जो है वो चार के साथ पोजीशन को एक्सचेंज कर रहा है। माइनस एक सौ छब्बीस बटा चौदह कितना हो गया, नौ, माइनस का क्या बन जाएगा, सात इधर आ जाएगा तो कितना हो जाएगा, उनचास। Got it. चलो आगे देखिए, ये भी आंसर नहीं होगा। ये कितना हुआ, बहत्तर और बत्तीस एक सौ चार, एक सौ चार में से पचास के करीब वैल्यू जो है वो सब्ट्रैक्ट हो रही है, तो आंसर हमारा क्या आया, डी ऑप्शन। ठीक है, रिजल्ट तो डेढ़ सौ चाहिए ना हमें। चलो क्रॉस चेक करना चाहें तो कर सकते हैं। किस किस को इंटरचेंज करना है, चौदह और सात को, चौदह और सात इंटरचेंज होने वाला है, तो क्या बनेगा, बहत्तर प्लस चौदह अठे कितना हुआ, एक सौ बारह, यही होता है ना, ठीक है। माइनस ये कितना बन जाएगा, सात एकम सात, सत्तू अटे छप्पन, माइनस का कितना बन जाएगा सोलह। ओके, सारी सम संख्याएं हैं, हो सकता है प्रोबेबली मेरा आंसर आएगा यहाँ से। ये देखिए सोलह और अठारह कितने हो गए, माइनस का चौंतीस, क्योंकि दोनों माइनस में है वैल्यूज। ये कितना होगा, ग्यारह सात अठारह, one eighty four, one eighty four minus thirty four, one fifty. ज़रूरत नहीं थी वैसे, क्योंकि आप बाकी तो एलिमिनेट कर चुके हैं। तो ये आपकी सेटिस्फेक्शन के लिए जो रिमेनिंग ऑप्शन है मैं उसे क्रॉस चेक करवा रहा हूँ आपको। चल भाई आगे नेक्स्ट, फिर से सेम इक्वेशन को करेक्ट बनना है, बनाना है, कौन सी इक्वेशन को इंटरचेंज किया जाना चाहिए। तो पहला ऑप्शन एलिमिनेट, क्योंकि बयासी अगर चौबीस के साथ इंटरचेंज होगा भी सही, बट बयासी जो है वो छः का मल्टीपल नहीं है, एक फ्रैक्शन क्रिएट कर देगा। छः और आठ इंटरचेंज हो सकते हैं क्योंकि चौबीस जो है वो आठ से डिवाइड हो सकता है, मल्टीपल है उसका, तो ये मेरा आंसर हो सकता है। पाँच और सत्रह इंटरचेंज होंगे, हाँ जी, पाँच ये भी है, पाँच ये भी है, तो दोनों को सत्रह से रिप्लेस करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा, कर सकते हैं। क्या पाँच और आठ इंटरचेंज हो सकते हैं? जी ये भी हो सकते हैं, पाँच और आठ भी इंटरचेंज हो सकते हैं, मतलब तीनों ऑप्शन वैलिड है। तो हम एक मान के चलते हैं, हम सिक्स और एट को इंटरचेंज करके चलेंगे। क्यों? क्योंकि ये कहीं ना कहीं आपके लिए थोड़ा सा ऑब्जेक्शनेबल हो सकता है, थोड़ा डाउटफुल केस हो सकता है कि भाई पाँच यहाँ पर तो दो एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो पाँच और आठ अगर इंटरचेंज होंगे, ये पाँच भी आठ से रिप्लेस होगा, ये वाला पाँच भी आठ से रिप्लेस होगा, और ये आठ पाँच से रिप्लेस हो जाएगा। तो दो दो पाँच यहाँ पर एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो अगर आपके माइंड में ऐसी कंफ्यूजन आती है ना, तो ऐसे ऑप्शन को आप अवॉइड करके चल सकते हो स्टार्टिंग में। ओके, अब बी ऑप्शन को पहले चूज कर लो, छः और आठ को इंटरचेंज करके देखते हैं तो क्या रिजल्ट बनेगा। बयासी, मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ, एक ही स्टेप में यहाँ पर मैं माइनस कर सकता था, तो कितना बनेगा, बयासी में से पाँच गया सेवेंटी सेवन, प्लस छः आठ के साथ रिप्लेस होगा तो चौबीस बटा आठ कितना हो जाएगा तीन, प्लस का सत्रह और प्लस का यहाँ पर कितना हो जाएगा तीस। ठीक है जी, चलो आगे सॉल्व करें। तो देखिए क्या है, सतहत्तर और तीन कितना हो गया अस्सी, अस्सी और तीस कितना हो गया, अस्सी और तीस हो गया एक सौ दस, एक सौ दस और सत्रह कितना हो गया एक सौ सत्ताईस, बिल्कुल ठीक है। बी ऑप्शन जो है हमारा फाइनल आंसर। नेक्स्ट, कौन सी दो संख्याओं को आपस में इंटरचेंज किया जाना चाहिए ताकि आपका दिया गया जो समीकरण है उनमें से एक जो है वो बिल्कुल सही बने। चलो सात और चार को इंटरचेंज करना है, ये देखो सात और चार को इंटरचेंज करना है। देखो जब भी कोई भी संख्या एक से भाग होने वाली है तो एक से भाग होने पे संख्या तो वही रहने वाली है ना। सौ को एक से भाग करो सौ ही आएगा, पचास को एक से भाग करो पचास ही आएगा, एक हज़ार दो को एक से भाग करो एक हज़ार दो ही आएगा। तो इसकी कोई वैल्यू नहीं है।
इग्नोर करके चलो। इधर हो गया चार, चार प्लस दस कितना हो गया चौदह, चौदह माइनस चार कितना होना चाहिए, दस होना चाहिए, बट आपको नौ गिवन है। हमें तो देखना है कौन सा सही है। चार और सात इंटरचेंज होने वाले हैं, देखिए ध्यान से, चार प्लस चौदह, क्योंकि चार की जगह सात आने वाला है ना, चार प्लस चौदह कितने हो गए अठारह, अठारह में से तीन कम करोगे तो कितना होना चाहिए, पंद्रह होना चाहिए था, बट आपको तो ये सत्रह अवेलेबल है, गलत। चार और सात इंटरचेंज करने वाले हैं, ये कितना बन गया इक्कीस, इक्कीस प्लस तीन कितना हो गया हमारे पास, इक्कीस और तीन चौबीस, चौबीस माइनस का तीन कितना हो जाएगा, इक्कीस होना चाहिए, बट यहाँ पर बीस गिवन है। आंसर क्या आ गया, ए ऑप्शन। चार और सात इंटरचेंज हो चुके हैं, सात माइनस चार तीन, तीन प्लस तीन सॉरी तीन प्लस ये कितना हो जाएगा, तीन तीन नौ, नौ और तीन बारह, ये बिल्कुल करेक्ट है। देखो मैंने क्या बोला, सात माइनस चार प्लस का कितना बन जाएगा, तीन गुना तीन, तो ये कितना हो गया तीन प्लस तीन तीन कितना हो गया नौ, नौ और तीन देखो बारह, ये इक्वेशन करेक्ट बनी। हालांकि बाकी ऑप्शन तो एलिमिनेट ही कर चुके थे, करने की ज़रूरत नहीं थी। ये एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच कि इसे करने की ज़रूरत नहीं है, सॉल्व मत करो। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर भी कौन सी इक्वेशन करेक्ट है आपको वो बताना है। चलो ऑप्शंस उठाते हैं। एट और फोर इंटरचेंज हो सकते हैं, क्योंकि अगर इस चार की जगह आठ आ भी जाता है तो ये दो सौ अड़तालीस आठ का मल्टीपल है, डिवाइड होगा। 184 और 77, अगर 184 और 77 को इंटरचेंज कर भी देते हैं, ये देखो 77 आ गया, 77, मतलब ये 77 जो है इन वैल्यूज़ का मल्टीपल होना चाहिए। ये कितना आ जाएगा, 24 माइनस सोलह, चौबीस में से 16 कम कर दो कितना आ जाएगा, आठ। क्या 77 आठ का मल्टीपल है? बिल्कुल भी नहीं, एक फ्रैक्शन क्रिएट करेगा, निकालो बाहर इसे। यहां पर आ जाइए, एक सौ चौरासी और दो सौ अड़तालीस इंटरचेंज हो सकते हैं, चार और छः भी इंटरचेंज हो सकते हैं, ठीक है। अब कंफ्यूजन फिर से कहाँ आएगी, ये चार भी छः के साथ रिप्लेस होगा, करना पड़ेगा, बट अगर फिर भी आपको थोड़ी कंफ्यूजन है तो इसको साइड पे रखो। आप ए और सी में से कुछ भी चूज कर लो। सपोज हम सी ऑप्शन चूज कर लेते हैं तो क्या बनेगा, 184 डिवाइडेड बाय 4 प्लस का 248 डिवाइडेड बाय, ब्रैकेट सॉल्व कर लूँ मैं डायरेक्टली, 24 माइनस सोलह कितना हो गया आठ। चलो करो इसे सॉल्व, ये कितना हो गया चार चौके सोलह, छः चौक चौबीस प्लस आठ तीन चौबीस, आठ एकम आठ। लकीली हमारा यही आंसर आ रहा है, सी ऑप्शन, ठीक है। लकीली हमारा आंसर क्या आ गया, सी ऑप्शन। नेक्स्ट, कौन सी दो संख्याओं को इंटरचेंज किया जाना चाहिए ताकि हमारा दिया गया समीकरण जो है वो करेक्ट बने। वही बात आती है, बहत्तर बटा अठारह मल्टीपल है। आगे देखो तीन और सात इंटरचेंज कर सकते हो, कर सकते हो, बट वैल्यू जो है वो बहुत ही ज़्यादा बड़ी बन जाएगी। रिजल्ट को टारगेट करो, रिजल्ट क्या चाहिए, सिर्फ सिक्सटी के करीब अप्रोक्सीमेट वैल्यू मान के चलते हैं, फिफ्टी एट नहीं काउंट करेंगे। अगर मैं तीन और सात को इंटरचेंज कर भी देता हूं, ध्यान से समझना, चौबीस का सात गुना कितना बन जाएगा? जो 24 का सात गुना है वो आपकी जो वैल्यू है 170 के करीब जाएगी। 170 में आप चार माइनस कर दोगे, तीन जोड़ दोगे, क्योंकि सात की जगह तीन जाएगा। बहत्तर डिवाइडेड बाय अठारह कितना होगा? चार होगा। तो तीन और चार, एक सौ सत्तर में तीन और चार जो है ऐड या सब्ट्रैक्ट होगा, क्या आपको साठ के करीब वैल्यू देगा? बिल्कुल भी नहीं। तो आप तीन और सात को इंटरचेंज नहीं करोगे। देखो अप्रोक्सीमेशन का मैंने रेफरेंस लिया है यहाँ पर। सात और अठारह आपस में इंटरचेंज होंगे? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि सात अगर अठारह के प्लेस पे जाएगा एक फ्रैक्शन क्रिएट कर देगा। बहत्तर और चौबीस इंटरचेंज होंगे? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि अगर बहत्तर की जगह चौबीस रख भी देता हूँ तो चौबीस बटा अठारह फिर से फ्रैक्शन क्रिएट करेगा। ये मेरा आंसर हो गया डायरेक्टली। करना चाहें तो सॉल्व कर सकते हैं। अठारह और चौबीस को इंटरचेंज करने जा रहे हैं तो अठारह और चौबीस इंटरचेंज होगा, तो सात प्लस अठारह तीय कितना हो गया? फिफ्टी फोर माइनस इधर चौबीस आ गया तो बहत्तर बटा चौबीस कितना हो गया? तीन। तो fifty four plus seven sixty one minus three कितना हो गया हमारे पास? Fifty eight. नेक्स्ट, यहाँ पर भी कौन से दो साइंस और नंबर्स, ये ध्यान से देखिए, कौन से दो चिन्ह या कौन सी दो संख्याओं को आपस में बदला जाना चाहिए ताकि इक्वेशन करेक्ट बने। मतलब यहाँ पर साइन भी इंटरचेंज हो सकते हैं, नंबर भी इंटरचेंज हो सकता है, क्योंकि और वर्ड या तो साइन इंटरचेंज होंगे या तो नंबर इंटरचेंज होंगे, जिससे इक्वेशन करेक्ट बनेगी। तो पहला ऑप्शन अप्लाई करके देखते हैं। तो पाँच और बारह इंटरचेंज कर सकते हो आप, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वैसे पाँच और बारह से ही मे भी आंसर आ रहा है। ये देखो डायरेक्टली, अगर पाँच और बारह इंटरचेंज हो भी जाए, सॉरी आठ और बारह इंटरचेंज, मैं कर तो आठ और बारह कर रहा, बोला मैंने पाँच और बारह, आठ और बारह इंटरचेंज हो भी जाते हैं। ये देखो बारह इधर चला जाएगा, बारह को पाँच से गुणा करो कितना हो गया? साठ। रिजल्ट साठ चाहिए। अब आठ अगर इधर चला जाएगा, ये प्लस का आठ ये माइनस का आठ, ये कैंसिल नहीं हो जाएंगे, रिजल्ट साठ। ए ऑप्शन आंसर है। लकीली हमें ए ऑप्शन से ही दिख गया। हालांकि हम इसे क्रॉस चेक तो करते ना, जस्ट टू एलिमिनेट ये होता है या नहीं, ये ऑप्शन अवॉइड करने लायक है या नहीं, ये इसकी बात का ध्यान रखते। तो आठ और बारह अगर इंटरचेंज कर देते तो इसका रिजल्ट कितना बनता? आठ प्लस बारह की जगह आठ आ गया, आठ की जगह बारह चला जाएगा, बारह को पाँच से गुणा करोगे साठ आ गया, माइनस बारह की जगह आठ आ गया, तो ये प्लस का आठ ये माइनस का आठ कैंसिल हो गया, रिजल्ट हमारा साठ आ रहा है। ठीक है, ए ऑप्शन से ही आंसर आ गया। नेक्स्ट, यहाँ पर भी कौन सी दो संख्याओं को इंटरचेंज किया जाना चाहिए ताकि इक्वेशन हमारी करेक्ट बने। चलो आते हैं इस बात के ऊपर। सत्रह और चार इंटरचेंज होंगे? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि अट्ठाईस जो है वो सत्रह का मल्टीपल नहीं बनेगा।
अट्ठाईस और दो इंटरचेंज होंगे, हाँ जी अट्ठाईस और दो को इंटरचेंज मत करना क्योंकि दो की जगह अगर अट्ठाईस आ भी जाता है तो पहली बात ये माइनस, ये सबसे बड़ी वैल्यू यही बनेगी अट्ठाईस गुना सत्रह वाली। तो अट्ठाईस गुना सत्रह जो है आपकी साढ़े पाँच सौ के करीब वैल्यू बन सकती है, पाँच साढ़े पाँच सौ के इन बिटवीन। वैल्यू तो आपको दो डिजिट सिर्फ बारह नंबर की चाहिए और मोर ओवर ये सबसे बड़ी संख्या बनेगी तो आंसर भी माइनस का होना चाहिए। तो अट्ठाईस और बारह तो इंटरचेंज होगा नहीं, सत्रह और छः इंटरचेंज हो सकता है, ये हो सकता है, सत्रह और छः इंटरचेंज हो सकता है, छः और चार ये नहीं हो सकता क्योंकि ये भी फ्रैक्शन क्रिएट करेगा, तो ये आंसर आ गया। देखो हुआ सिंपल। चलो सत्रह और छः इंटरचेंज करके देखते हैं, सत्रह प्लस अट्ठाईस बटा चार कितना हो गया सात, माइनस इधर छः आ गया, छः दूनी कितना हो गया बारह, सत्रह और सात कितना हो गया चौबीस में से बारह कम करो, रिजल्ट भी कितना आ रहा है देखो बारह। ओके नेक्स्ट, कौन सी दो संख्याओं को इंटरचेंज किया जाना चाहिए ताकि आपका समीकरण जो है वो बिल्कुल सही हो। चलो आठ और दो को इंटरचेंज करते हैं, हमें सही वाला चूज करना है। आठ और दो इंटरचेंज होने वाला है तो दो गुना चार आठ, आठ माइनस तीन कितना हो गया पाँच, पाँच प्लस आठ कितना हो गया तेरह, ये गलत है, हमें सही वाला चूज करना है। आठ और दो इंटरचेंज होने वाले हैं। ओके चलो ये कितना हो गया चार दूनी आठ, आठ प्लस छः चौदह, चौदह माइनस आठ कितना हो गया छः, ये बिल्कुल ठीक है। ये देखो दो इधर आएगा, चार दूनी आठ बन गया, आठ प्लस छः कितना हो गया चौदह, अगर दो की जगह मैं आठ रख दूं तो आठ डिवाइडेड बाय वन आठ ही होगा, तो चौदह में से आठ कम करोगे तो छः ही तो आने वाला है, और कौन सा समीकरण सही है हमने वो चूज करना था, तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पर भी कौन सी दो संख्याओं को इंटरचेंज किया जाना चाहिए ताकि इक्वेशन करेक्ट बने। आइए जी ऑप्शन एलिमिनेशन के ऊपर आते हैं। अठारह और ग्यारह इंटरचेंज हो सकते हैं, ये देखो बारह और चार इंटरचेंज होंगे, हाँ जी बारह अगर इधर आ भी जाएगा हो सकता है इंटरचेंज ये भी, ठीक है, तिरसठ सात का मल्टीपल भी आ रहा है। छः और चार इंटरचेंज होगा, हाँ जी छः की जगह चार इधर छः आ जाएगा, ये भी इंटरचेंज हो सकता है। क्या अट्ठारह और बारह इंटरचेंज हो सकते हैं? अट्ठारह और बारह भी इंटरचेंज हो सकता है। मतलब हर एक ऑप्शन यहाँ पर वैलिड आ रहा है, कोई भी ऑप्शन एलिमिनेट नहीं हो रहा या मुझे ऐसा वो फील करवाए कि एक फ्रैक्शन क्रिएट हो रहा है, ठीक है। तो आपको ये सॉल्व करना ही पड़ेगा हर एक ऑप्शन को। वही है, सी और डी को पहले प्रायोरिटी दे देते हैं, चलो पहले सी ऑप्शन उठा लेते हैं। छः और चार को इंटरचेंज करके देखते हैं, तो ये कितना बनेगा अठारह प्लस बारह चौक अड़तालीस, क्योंकि छः और चार इंटरचेंज होने वाले हैं, ये देखो, प्लस तिरसठ को सात से डिवाइड करोगे नौ, नौ गुना छः कितना हो गया फिफ्टी फोर, मैं डायरेक्टली लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ, प्लस सत्ताईस का घनमूल कितना हो गया तीन, माइनस का क्या हो गया ग्यारह। अब इसे सॉल्व कर लीजिए, चलो सॉल्व करके देखते हैं।
इक्वेशन करेक्ट इजी बन सकती है क्या? नहीं। चलो देखिए, अट्ठारह और फिफ्टी फोर कितना हो गया हमारे पास? पाँच और एक छः, बहत्तर, बहत्तर और तीन पचहत्तर, तो पचहत्तर और पचास कितना हो गया? अड़तालीस की जगह पचास मान लेते हैं। बहत्तर, पचहत्तर और पचास कितना हो गया? एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस का मतलब एक सौ तेईस, एक सौ तेईस में से ग्यारह कम करो, अरे लकीली सी ऑप्शन ही आंसर बन रहा है। वही है, जब भी आपके पास कोई ऑप्शन एलिमिनेशन के लिए ना रहे, आप सी और डी में से किसी को भी पहले चूज करके देखना, क्योंकि 80% चांसेस यही रहते हैं कि आपका आंसर सी या डी में से कोई एक हो सकता है। कोई ये हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, बट ये चीज़ देखी गई है कि अगर कोई ऑप्शन एलिमिनेट नहीं हो रहा या कोई भी क्वेश्चन अगर आप ऑप्शंस के थ्रू करने भी वाले हैं, तो बहुत से कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो ए ऑप्शन से जो है वो क्वेश्चन का सॉल्यूशन निकालना शुरू कर देते हैं। एग्जामिनर आप कभी भी नहीं चाहेगा कि आप कम से कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व कर पाएँ। ए ऑप्शन देखा आंसर नहीं आया, बी ऑप्शन देखा आंसर नहीं आया, सी ऑप्शन से आंसर आ गया। हालांकि आंसर मिल जाएगा, सी से नहीं तो डी से आंसर मिल जाएगा, आंसर आ जाएगा ना, बट एग्जामिनर जो चाहता था उसका कंसर्न जो है वो फुलफिल हो गया। वो आपका सिर्फ टाइम वेस्ट करवाना चाहता है, तो इतने में आपका टाइम वेस्ट हो चुका है। ठीक है, तो वही है, जब भी आप ऑप्शन के थ्रू करने जा रहे हैं, ए ऑप्शन बी ऑप्शन तो देखना ही पड़ेगा, बट पहले एक काम करना, सी या डी में से पहले ऑप्ट कर लेना, पहले इन दोनों ऑप्शन को चेक करके देखना, फिर ए और बी के ऊपर जा सकते हो। आंसर मार्क हो गया, ठीक है। आगे देखिए, यहाँ पर भी इक्वेशन को करेक्ट, बस ये देखना है कि नोट करेक्ट है या ओनली करेक्ट है, कि कौन सा समीकरण सही है वो देखना है या कौन सा समीकरण सही नहीं है वो देखना है आपको। चलो शुरू करते हैं। सात और नौ इंटरचेंज हो सकते हैं, तिरसठ सात का मल्टीपल भी है। सात और छः इंटरचेंज हो सकते हैं, छः इधर आ गया सात इधर हो गया, ये भी वैलिड है। क्या चार और छः इंटरचेंज हो सकते हैं? चार और छः हो सकते हैं जी। चार और सात इंटरचेंज हो सकते हैं, ये भी हो सकते हैं। सारे ऑप्शन वैलिड है, तो वही है, सी और डी में से पहले प्रायोरिटी दे दो। इस बार डी ऑप्शन को चूज करके देखें तो चार और सात अगर इंटरचेंज होंगे तो सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस माइनस चार का वर्ग कितना हो जाएगा सोलह, प्लस ये देखो नौ तिरसठ डिवाइडेड बाई नाइन कितना बना सात, सात को छः से गुना कर दो कितना आ जाएगा बयालीस, प्लस ये डायरेक्टली मैं बयालीस लिख दूँ क्योंकि तिरासी में से इकतालीस गए तो कितना आ जाएगा बयालीस ही आएगा। चलो आगे सॉल्व करके देखते हैं, बट सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, हमें रिजल्ट देखो कितना चाहिए तिरासी। एक सौ उन्नीस में से सोलह कम कर दो पहले तो एक सौ तीन आया, एक सौ तीन में कुछ ना कुछ जुड़ता जा रहा है, तिरासी तो फिर भी नहीं पहुंचेंगे आप, तो मतलब कि आपका डी ऑप्शन जो है वो एलिमिनेट।
हमने यहाँ पर किस किस को इंटरचेंज करके देखा, चार और सात को, आपका डी ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। चलो चार और छः की बारी आ गई। सत्रह को छः से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ दो माइनस सात का वर्ग कितना हो जाएगा, उनचास प्लस तिरसठ बटा नौ कितना आ जाएगा, सात। छः की जगह आ चुका है चार, तो सात गुना चार कितना हो गया, अट्ठाईस प्लस का फोर्टी टू। मैंने तिरासी माइनस इकतालीस डायरेक्टली लिख दिया। चलो अब सॉल्व करके देखें इसे। एक सौ दो और अड़तालीस कितना हो गया, एक सौ तीस। एक सौ तीस में बयालीस और जोड़ दो, एक सौ बहत्तर। एक सौ बहत्तर में पचास कम कर दो, उनचास की जगह पचास कम कर दो, फिर भी एक सौ बाईस के करीब वैल्यू। हमें तो एट्टी थ्री चाहिए थी सिर्फ, ये भी एलिमिनेट हो गया। चलो अब भी ऑप्शन देख लेते हैं, सात और छः को इंटरचेंज कर लो। ओके, सात और छः इंटरचेंज होने वाले हैं। सत्रह चौके अड़सठ माइनस छः का वर्ग कितना हो जाएगा, छत्तीस प्लस तिरसठ डिवाइडेड बाय नाइन कितना हो गया, सात। सात को सात से गुना करेंगे उनचास, क्योंकि छः सात के साथ इंटरचेंज हो रहा है, प्लस का यहाँ पर क्या आ गया, बयालीस। तिरासी माइनस इकतालीस कितना हो गया, बयालीस। इससे होप मिल रही है कुछ, ये देखो अड़तालीस सॉरी अड़सठ और बयालीस कितने हुए, छः चार दस, एक सौ दस। एक सौ दस और उनचास कितने हो गए, एक सौ उनसठ। एक सौ उनसठ में से छत्तीस माइनस करेंगे तो हमारे पास तिरासी नहीं आने वाला, तो अल्टीमेटली आंसर ए ऑप्शन मिला। चलो लौट के बुद्धू घर को आए। जो ए ऑप्शन से शुरू कर देता क्वेश्चन का सॉल्यूशन तो उसकी तो मतलब लॉटरी निकल जाती है। ए ऑप्शन से ही आंसर आ रहा है। चलो करके देख लेते हैं इसे भी। सत्रह चौके अड़सठ माइनस नौ का वर्ग कितना हो गया, इक्यासी प्लस तिरसठ को सात से डिवाइड करेंगे, ठीक है, तिरसठ को सात से डिवाइड करेंगे नौ, नौ छिक fifty four plus eighty three minus का फोर्टी वन, या प्लस का फोर्टी टू भी कर सकते थे, को, कोई दिक्कत नहीं है वो। चलो करें जी सॉल्व। ये देखो कितना हो गया, अड़सठ और चौवन, छः पाँच ग्यारह, एक सौ बाईस, यही होगा। अब देखो ध्यान से, ये और ये टर्म बनी एक सौ बाईस, ये और ये टर्म भी बनी एक सौ बाईस। ये देखो आठ चार बारह एक सौ बाईस, ये प्लस का एक सौ बाईस माइनस का एक सौ बाईस, ये पेंडिंग रह गया प्लस एट्टी थ्री। चाहे आप क्रॉस चेक कर सकते हैं, ये एलिमिनेट हो गया, एट्टी थ्री हमारा फाइनल आंसर। ठीक है, चलो कौन सी दो संख्याओं को आपस में बदल दिया जाना चाहिए ताकि आपका जो समीकरण है वो इक्वेशन जो है वो करेक्ट क्या हो ना हो। ठीक है, कौन सा समीकरण जो है वो सही नहीं होगा वो हमें बताना है। ओके चलो सॉल्व करते हैं। सात और नौ इंटरचेंज करके देखते हैं, सात और नौ को।
किस ऑप्शन से शुरू करें? डी ऑप्शन से ही शुरू कर दें। चलो सात और नौ को इंटरचेंज करके देखते हैं। ये देखो, ये सात और नौ इंटरचेंज होने वाले हैं। सात प्लस बारह उन्नीस, उन्नीस में से नौ कम करो कितना हुआ? दस। ये तो ठीक है, हमें गलत वाला चूज करना है, ये बिल्कुल ठीक है। फिर से सात और नौ, ओके, सात या इक्कीस, इक्कीस प्लस दो कितना हो गया? तेईस, तेईस में से नौ कम करो चौदह, ये बिल्कुल ठीक है, हमें गलत वाला चूज करना है। सात और नौ, इधर नौ इधर सात, नौ और छः पंद्रह, पंद्रह माइनस कितना हो जाएगा? पंद्रह माइनस ये पंद्रह बनेगा, नौ और छः पंद्रह, इधर आ गया सात, चार बटा दो दो, सात दूनी चौदह, पंद्रह माइनस चौदह कितना होना चाहिए? एक होना चाहिए, उधर रिजल्ट दो गिवन है, तो बी ऑप्शन आपका आंसर आ गया। ठीक है, ये वाला जो है आपका समीकरण बिल्कुल सही नहीं है। यहाँ पर भी कौन सा सही नहीं है वो हमें चूज करना है। क्वेश्चन भी फोर्टी टू है, नंबर्स भी फोर और टू है। चलो फोर और टू को इंटरचेंज करते हैं। छः दूनी बारह, ये बारह बन गया क्योंकि चार की जगह दो है, माइनस का दो बनेगा क्योंकि आठ बटा चार दो, बारह माइनस दो दस, दस और सात सत्रह, बिल्कुल ठीक है, हमें गलत वाला चूज करना है। चार और दो इंटरचेंज होंगे, आठ बटा दो चार, चार चौके सोलह, सोलह प्लस तीन कितना होता है? उन्नीस होता है। ये आंसर जो है वो सही है, मतलब यहाँ पर रिजल्ट जो है वो उन्नीस होना चाहिए था। चेक कर लीजिए, आठ बटा दो कितना हो गया? चार, चार गुना चार सोलह, सोलह प्लस तीन बनेगा क्योंकि माइनस का छः प्लस का नौ, प्लस का तीन आया तो सोलह प्लस तीन उन्नीस होना चाहिए था, आपको अठारह दिया गया। चार और छः इंटरचेंज करना है, अब कौन सा सही है वो चूज करना है। चार और छः इंटरचेंज करना है, ये छः और ये चार, ठीक है। ये कितना हो गया? तीन, नौ बटा तीन तीन, तीन प्लस तीन प्लस क्या बनेगा? बीस। समझ आया, क्योंकि इधर चार आने वाला है ना। तीन प्लस बीस तेईस, तेईस माइनस छः कितना होना चाहिए? सत्रह होना चाहिए, बट ये अठारह गिवन है, हमें तो कौन सा सही है वो चूज करना है। इधर आ जाइए, चार और छः इंटरचेंज होंगे, छः बटा दो कितना हो गया? तीन, तीन और तीन छः, छः माइनस का क्या बनेगा? बीस, क्योंकि छः की जगह चार आने वाला है। छः माइनस बीस माइनस चौदह, ये बिल्कुल ठीक है, हमें कौन सा सही है वो चूज करना था, तो सी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। ये देखो, ये क्वेश्चन भी सी आंसर आ रहा है, हमने डी से स्टार्ट किया था इसे सॉल्व करना, और पिछला क्वेश्चन भी हमारा सी आंसर ही में ही आ रहा है, और इससे पिछला वो बी में आ रहा है।
आगे सॉल्व करते हैं। आह, ये हो गया। आगे यहाँ पर भी इक्वेशन को करेक्ट बनाना है, ठीक है, कौन सी दो संख्याओं को आपस में बदल दिया जाना चाहिए। चलो जी करते हैं सॉल्व। अठहत्तर और दो सौ सोलह इंटरचेंज हो सकते हैं। देखिए अठहत्तर और दो सौ सोलह अगर हम इंटरचेंज करते ये सेवेंटी एट बनता, और ये जो वैल्यू है वो सेवेंटी एट से भी ज़्यादा एक्सीड कर जाती। तो दो सौ सोलह में से अगर मैं आठ माइनस करता भी हूँ तो वैल्यू जो है वो दो सौ आठ की आती है। तो अठहत्तर बटा दो सौ आठ जो है एक फ्रैक्शन क्रिएट कर देगा, तो आपका ए ऑप्शन एलिमिनेट हुआ। बी ऑप्शन के ऊपर आओ, चौदह और आठ इंटरचेंज हो सकते हैं। हाँ जी, चौदह और आठ इंटरचेंज होंगे तो ध्यान से देख लेते हैं। अगर अठहत्तर माइनस चौदह कर भी देते हैं, क्योंकि ये दो सौ सोलह जो है इस ब्रैकेट वाली वैल्यू के साथ डिवाइड होने वाला है, तो दो सौ सोलह डिवाइडेड बाय अठहत्तर माइनस चौदह कितना हो गया हमारे पास, चौंसठ। तो दो सौ सोलह जो है वो चौंसठ का मल्टीपल नहीं है। देखो दो सौ सोलह, दो सौ सोलह को मैं क्या लिख सकता हूँ, छत्तीस गुना छः, ठीक है, डिवाइडेड बाय अठहत्तर माइनस चौदह बनेगा, क्योंकि चौदह और आठ इंटरचेंज होने वाले हैं, तो इधर चौदह आ गया। तो ये देखो इसका एग्जैक्टली मल्टीपल नहीं है, फ्रैक्शन क्रिएट करेगा, तो आपका बी ऑप्शन भी जो है वो एलिमिनेट हो गया। सी ऑप्शन के ऊपर आते हैं, अठहत्तर और चौदह इंटरचेंज होंगे, ये हो सकते हैं। देखो इधर चौदह आ गया, इधर अठहत्तर आ गया, अगर चौदह गुना एक चौदह ही होगा। इसको साइड रखो यार, ये डाउट क्रिएट कर रहा है। किसी भी नंबर को एक से गुणा करो, नंबर तो वही रहने वाला है। चौदह में से आठ गया छः, तो दो सौ सोलह छः का मल्टीपल है, तो ये आंसर हो सकता है हमारा दो सौ सोलह और एक सौ अड़सठ। हाँ जी, दो सौ सोलह चार का मल्टीपल है, अगर इधर एक सौ अड़सठ आता भी है तो ये कितना बनेगा, अठहत्तर माइनस आठ सत्तर, तो एक सौ अड़सठ जो है वो सत्तर का मल्टीपल नहीं है, ये भी फ्रैक्शन क्रिएट करेगा। आंखें बंद करके आंसर क्या आ गया, सी ऑप्शन। करना चाहें तो कर सकते हैं इंटरचेंज। एक सौ अड़सठ बटा चार कितना हो गया, बयालीस, प्लस आगे क्या है दो सौ सोलह डिवाइडेड बाय अठहत्तर और चौदह इंटरचेंज होंगे तो चौदह में से आठ गया कितना हो गया छः, इज इक्वल टू अठहत्तर, हमारा रिजल्ट सेवेंटी एट होना चाहिए था। तो देखिए बयालीस और छत्तीस भी कितना होता है, सेवेंटी एट ही होगा। करेक्ट आंसर क्या बना, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, यहाँ पर भी दो संख्याएं इंटरचेंज होंगी, कौन सा हमारा समीकरण सही है हमें वो ऑप्ट करना है। आओ जी एलिमिनेशन के ऊपर, ये देखो सात सौ तीन, ये चौदह, ये चौदह और सात सौ तीन में से इंटरचेंज एक होगा, बस उसको पकड़ लो। ये वाला ऑप्शन, ये देखो चौदह नंबर आ रहा है, ये हो सकता है। देखो कैसे पता चला, क्योंकि अगर छः सौ सात सौ तीन को चौदह से डिवाइड करें तो वो फ्रैक्शन क्रिएट कर रहा है, और सात सौ तीन किसके साथ इंटरचेंज हो रहा है, हमें कौन सा सही है वो बताना है ना। बारह और सैंतीस, भाई सात सौ तीन तो चौदह का मल्टीपल नहीं है।
छः सौ अठारह और चौदह, छः सौ अठारह और चौदह भी इंटरचेंज करके कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि सात सौ तीन छः सौ अठारह का मल्टीपल नहीं बनेगा। सात सौ तीन और बारह भी इंटरचेंज नहीं होंगे, या होंगे? हाँ नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि अगर सात सौ तीन और बारह को इंटरचेंज कर भी दोगे तो सात सौ तीन का सैंतीस गुना वैल्यूज जो है वो बीस हज़ार के करीब पहुंच जाएगी। निकालो बाहर, बारह और सैंतीस इंटरचेंज होंगे, क्या कर लेंगे? अब वो तो आपस में मल्टीप्लाई ही हो रहे हैं। चौदह और हाँ ये देखो आया ना चौदह वाला, मुझे चौदह वाला ऑप्शन ही नहीं दिखाई दिया, ये वाला आंसर है, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है आपको और, ठीक है। आप डायरेक्टली इसे ऑप्ट कर सकते थे, क्योंकि सात सौ तीन चौदह के टेबल पे तो कभी भी नहीं आएगा, क्योंकि चौदह जो है सम संख्या है, सम संख्या के जितने मल्टीपल्स मर्जी बनाओ सम संख्या ही आएगी। ओके, तो छः सौ अठारह प्लस इसका कितना रिजल्ट बनेगा, तो बारह तीन छत्तीस, बारह सात चौरासी, ट्रिपल फोर ये बनेगा ना, देखना तीन सौ साठ प्लस एट्टी फोर, ठीक है, ट्रिपल फोर ही बनेगा, ट्रिपल फोर माइनस, अब देखो सात सौ तीन, अरे चौदह और सैंतीस इंटरचेंज करने थे, माई मिस्टेक, रुकिए रुकिए रुकिए, चौदह और सैंतीस को इंटरचेंज करना है ना, तो क्या बनेगा छः सौ अठारह प्लस यहाँ चौदह आएगा, चौदह गुना बारह करना था, एक सौ चालीस प्लस अट्ठाईस, एक सौ अड़सठ माइनस, अब सात सौ तीन को सैंतीस से डिवाइड करके देखते हैं, यूनिट प्लेस की बात करते हैं। अब देखिए ध्यान से, सैंतीस का अगर मैं बीस गुना कर दूं, सैंतीस का बीस गुना कैसे करना है, सैंतीस का डबल करके उससे दस से गुना कर दो, ये सैंतीस का बीस गुना हो गया। सैंतीस का बीस गुना ही कितना होता है, सात सौ सैंतीस दूना चौहत्तर, सात सौ चालीस। सात सौ चालीस में से सैंतीस कम करो सात सौ तीन, मतलब ये सात सौ तीन को सैंतीस से जब डिवाइड करेंगे तो रिजल्ट कितना आएगा उन्नीस। तो सात सौ तीन बटा सैंतीस मैंने क्या रिजल्ट लिख दिया डायरेक्टली उन्नीस। इसे सॉल्व कीजिए, छः सौ अठारह माइनस उन्नीस, पाँच सौ निन्यानवे, पाँच सौ निन्यानवे की जगह छः सौ ही कर लो, ठीक है, ये पाँच सौ निन्यानवे बनेगा वैसे। छः सौ में एक सौ सतासठ जोड़ दो तो कितना आएगा सात सौ सतासठ। ये ऑप्शन हमारा फाइनल आंसर। कैलकुलेशन आपके ऊपर है, ये देखो हमें कितना चाहिए था फिलहाल अभी के लिए, छः सौ अठारह प्लस एक सौ अड़सठ माइनस उन्नीस। ये उन्नीस जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, मैं उन्नीस को ऐसे लिख सकता हूँ माइनस अठारह माइनस एक लिख सकता हूँ। छः सौ अठारह में से ये अठारह कम कर दिए, कितना आया छः सौ, एक सौ अड़सठ में से ये कम कर दिया तो कितना आ जाएगा एक सौ सतासठ। बस इनको जोड़ दिया, देखो सात सौ सतासठ बना। तो कैलकुलेशंस आपके ऊपर डिपेंड करेंगी, कितना आपका कैलकुलेशंस के ऊपर होल्ड है उतना जल्दी आपका क्वेश्चन सॉल्व होगा।
नेक्स्ट देखो नंबर्स देख के घबराना नहीं है, धीरे धीरे जैसे जैसे हम अप्रोच कर रहे हैं सेशन की तरफ, लेवल जो है वो क्वेश्चन का बढ़ता जा रहा है, ठीक है। तो घबराना नहीं है नंबर्स को देख के। चलो जी, यहाँ पर भी आपस में किनको आपस में बदल दिया जाना चाहिए कि इक्वेशन जो है वो करेक्ट बने। ऑप्शन एलिमिनेट करते हैं। हाँ जी, पाँच सौ बत्तीस इकतालीस का मल्टीपल है, ये कैसे चेक करेंगे? बारह चौके अड़तालीस, इकतालीस को बारह से गुना करें तो कितना आता है? देखें एक बार, पाँच सौ बत्तीस, अगर तो पाँच सौ बत्तीस के टेब इकतालीस के टेबल पे पाँच सौ बत्तीस आ गया फिर तो ठीक है, हम इन नंबर्स को नहीं छेड़ेंगे। अब इकतालीस जो है वो एक प्राइम नंबर है, अगर मैं इकतालीस का दस गुना ले लेता हूँ तो कितना आ गया? चार सौ दस। पेंडिंग कितना बचा? एक सौ बाईस। क्या इकतालीस के टेबल पे एक सौ बाईस आता है? नहीं, ये पक्का यहाँ से इकतालीस उठेगा, इधर इकतालीस नहीं आने वाला, ठीक है, इतना ध्यान में रखिए। ऑप्शन एलिमिनेट करते हैं, पाँच सौ बत्तीस और इकतालीस नहीं, ये तो पक्का फ्रैक्शन क्रिएट करेगा। सात सौ नवासी और इक्कीस, अगर सात सौ नवासी को इक्कीस से इंटरचेंज कर भी देते हैं, ये देखो इसको आठ सौ मान लो, चौदह गुना आठ सौ, एक सौ बारह, मतलब ग्यारह हज़ार के करीब वैल्यू जाएगी, निकालो बाहर। पाँच सौ बत्तीस और सात सौ नवासी हो सकते हैं, फिर हमें चेक करना पड़ेगा क्या सात सौ नवासी जो है वो इकतालीस का मल्टीपल है, अगर ये दोनों आपस में इंटरचेंज होते हैं। इक्कीस और इकतालीस अगर इंटरचेंज होंगे तो हमें ये भी देखना पड़ेगा कि पाँच सौ बत्तीस इक्कीस के टेबल पे आता है या नहीं, मतलब ए और बी में से मेरा कोई एक आंसर बनने वाला है, ठीक है। तो पहले हम चेक कर लेते हैं क्या कि सात सौ निवासी अगर पाँच सौ बत्तीस के प्लेस पे जाता भी है तो क्या वह इकतालीस से डिवाइड हो भी पाएगा? चेक करो। अब इकतालीस का बीस गुना कितना हो गया? आठ सौ बीस। आठ सौ बीस में से अगर मैं इकतालीस माइनस करता भी हूँ तो कितना आ जाएगा? ग्यारह में से चार गया, ये हो रहा है देखो एग्जैक्टली डिवाइड। मैंने कैसे डायरेक्टली हिट किया इस चीज़ को, क्योंकि यूनिट प्लेस देखो नाइन है, नौ है सात सौ नवासी का, मतलब इसका यूनिट प्लेस है एक, तो एक को नौ से गुणा करोगे तभी नौ होएगा। अब इकतालीस का दस गुना तो हो नहीं सकता था, वो तो बनती है वैल्यू चार सौ दस, तो इकतालीस का बीस गुना वही सात सौ नवासी के ऊपर जाएगी ना वैल्यू। तो मैंने एक रेफरेंस ले लिया, तो मतलब ए ऑप्शन जो है आपका आंसर हो सकता है, ठीक है। तो सात सौ नवासी जो है वो इकतालीस का नाइनटीन टाइम्स है, उन्नीस गुना। तो देखो क्या बनेगा, ये आ जाएगा पाँच सौ बत्तीस प्लस चौदह और इक्कीस मल्टीप्लाई करो, चौदह दूना अट्ठाईस, टू नाइन्टी फोर माइनस सात सौ नवासी इधर आया बटा इकतालीस, डायरेक्टली मैं लिखना हूँ उन्नीस। समझ आ गया? चलो देखते हैं फिर आठ सौ सात आता है नहीं। अब इसे कैसे सब्ट्रैक्ट करें, वही बात आती है, मैं उन्नीस को लिख रहा हूँ बारह प्लस सात, ये देखो मैंने इस उन्नीस को सप्लिट कर दिया, मैंने क्या लिखा माइनस बारह माइनस सात, पाँच सौ बत्तीस में से बारह कम करो पाँच सौ बीस। क्वेश्चन को आसान बनाने के लिए बेसिकली दो सौ चौरानवे में से सात माइनस करो टू एट्टी सेवन, ये आ गया सात सौ सात, आठ सौ सात सॉरी जो है मेरा फाइनल आंसर ए ऑप्शन।
नेक्स्ट, यहाँ पर भी समीकरण सही होना चाहिए। पहले तो ये देख लेते हैं कि 731 13 के टेबल पे आता है, नहीं आता। अगर 731 के 13 से डिवाइड करेंगे, तेरह पंजे पैंसठ, हासिल आठ बचा, नहीं आता। तो ये ते, तेरह यहाँ से उठेगा, यहाँ से तेरह उठेगा। अगर तेरह और पच्चीस इंटरचेंज करें तो सात सौ इकतीस जो है वो पच्चीस का मल्टीपल नहीं है, फ्रैक्शन क्रिएट करेगा। तेरह वाला ये आंसर है, ये देखो मिला। तो ये 731 अगर 43 से डिवाइड होगा तो ये 17 टाइम्स होना चाहिए। देखो 731 बटा तरतालीस, तो इसका 17 टाइम्स होना चाहिए, 17 गुना। कैसे पता चला? ये तीन है, तीन यूनिट प्लेस है तो सात से गुना करूंगा तभी यूनिट प्लेस मेरे पास एक निकल के आएगा, तो ये इसका सत्रह गुना होगा मोस्ट प्रोबेबली। ओके चलो, तो इसे गुणा करके दिखाता हूँ मैं आपको। सत्रह से गुना करना है तो सत्रह से गुना कैसे करोगे? तरतालीस को पहले दस से गुना करो, फिर तरतालीस को सात से गुना कर दो, हो गया सत्रह गुना। चार सौ तीस में तरतालीस का सात गुना करते हैं, सात या इक्कीस, दो सात चौके अट्ठाईस और दिए, ये देखो सात सौ इकतीस बन गया। तो यही आंसर बनेगा, देखना मल्टीपल आ रहा है ना, डायरेक्टली फ्रैक्शन क्रिएट कर नहीं रहा, और हमें फ्रैक्शनल वैल्यू में आंसर भी नहीं चाहिए। तो इसे ऑप्ट करके देखो पहले, सात सौ इकतीस बटा तरतालीस, इन दोनों को इंटरचेंज कर रहे हैं। ओके, तो कितना आ जाएगा? सत्रह प्लस साढ़े चार सौ माइनस का क्या आ जाएगा? पच्चीस और तेरह, पच्चीस गुना तेरह करना है। पच्चीस को दस से करो कितना आ गया? ढाई सौ। फिर पच्चीस को तीन से करो पचहत्तर, ढाई सौ और पचहत्तर कितना हो गया? तीन सौ पच्चीस। साढ़े चार सौ माइनस तीन सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस और सत्रह कितना हो गया? एक सौ बयालीस। सी ऑप्शन आंसर। मैंने बोला था ना यही आंसर आने वाला है। क्लियर? मतलब मेन जड़ को पकड़ लो, जो आपको जड़ कंफ्यूजन क्रिएट कर रही है ना, उस जड़ को चेंज कर दो, सिंपल सा फंडा है। नेक्स्ट, यहां पर हमें देखना है कौन सी संख्याएं इंटरचेंज करने पे आपका समीकरण सही नहीं होना चाहिए। तो सात और चार को इंटरचेंज करना है, ये देखो सात को आठ से गुना करो छप्पन, ठीक है, सात इधर आएगा ना, सात को आठ से गुना करो छप्पन, छप्पन में तीन कम करो कितना हो जाएगा? तिरपन, तिरपन और सात कितना हो गया? सत्तर, सॉरी तिरपन और सात कितना हो गया? साठ। यही वाला गलत है, आंसर आ गया डी ऑप्शन। क्रॉस चेक करना है कर सकते हो, चार की जगह सात आ गया, सात को आठ से गुना किया छप्पन, माइनस नौ बटा तीन कितना हो गया? तीन, प्लस का कितना हो जाएगा? अरे वो ठीक था, मैंने सात को इंटरचेंज नहीं किया, ये वाला गलत है, ये वाला इक्वेशन तो आपकी करेक्ट बन रही है, हमें कौन सा सही नहीं है वो चूज करना है। ये बिल्कुल ठीक आ रहा है आंसर। सात और चार को इंटरचेंज करो, ओके, तो नौ माइनस सात दो, दो तिया छः, छः प्लस कितना बन जाएगा ये छः, इसका रिजल्ट कितना आ गया छः। अगर इधर चार आता है तो छः चौक चौबीस, चौबीस और छः तीस, ये वाला आंसर है। ये समीकरण जो है आपका सही नहीं बनने वाला। ओके।
क्या एक, अरे गलत किया है, मल्टीप्लाई तो किया नहीं है, क्या हो रहा है इस क्वेश्चन में मुझे, एक सेकंड रुकिए। सात और चार को इंटरचेंज करना है ना, इधर सात आ गया तो पहले ये होगा नौ माइनस इक्कीस, चार की जगह सात आएगा ना, प्लस छः गुना चार, इस तरह से सात की जगह चार आएगा, चार की जगह सात आ जाएगा। तो ये चौबीस हो गया, चौबीस और नौ कितना हो गया हमारे पास तैंतीस, तैंतीस में इक्कीस कम करो बारह, गलत, हमें गलत वाला चूज़ करना है, ये तो रिजल्ट सही आ रहा है। सात और चार अगर इंटरचेंज होंगे ये कितना बन जाएगा बत्तीस, बत्तीस और सात कितना हो जाएगा उनतालीस, उनतालीस में तीन कम करोगे तो छत्तीस, ये आंसर है। रिजल्ट हमें सैंतीस दिया गया है बट आंसर इसका छत्तीस आना चाहिए, तो बी ऑप्शन आंसर। यहाँ पर भी कौन सा समीकरण सही नहीं है वो चूज करना है, ठीक है। चलो देखते हैं, यहाँ पर भी नौ और छः को इंटरचेंज करना है, यहाँ से शुरू कर लेते हैं, चाहे नौ और छः को इंटरचेंज करना है, छः गुना सात बयालीस, बयालीस प्लस चार छियालीस, छियालीस में नौ कम करोगे एक विषम संख्या आनी चाहिए, बट आपको सम संख्या गिवन है, बस फिर यही आंसर है। हमें कौन सा सही नहीं है वो चूज करना था ना, तो सी ऑप्शन ही आंसर बन गया, खत्म बात। दो और आठ को इंटरचेंज करो और कौन सा कथन सही है वो हमें बताना है, समीकरण सही है सॉरी। दो और आठ इंटरचेंज होंगे, चार दूनी आठ, आठ और छः चौदह, चौदह में से आठ गया कितना हो गया छः, ये डी ऑप्शन ही आंसर आ गया इधर, क्योंकि कौन सा सही है वो चूज़ करना था ना हमें इक्वेशन, डी ऑप्शन में ही हमें आंसर मिल गया। वही है, या तो सी ऑप्शन पहले चूज़ करो या तो डी ऑप्शन को पहले प्रायोरिटी दे दो। यहाँ पर भी आंसर सी ऑप्शन में आ रहा था, इधर बी ऑप्शन में आया, इधर सी ऑप्शन है, आगे डी ऑप्शन में आंसर है। नेक्स्ट इस क्वेश्चन में देखिए, वही हमें दो नंबर्स को आपस में इंटरचेंज करना है और ये चेक करना है कि कौन सा समीकरण जो है वो सही है। चलिए अब ब्रैकेट्स को सॉल्व करेंगे, उसे भी प्रायोरिटी में रखेंगे और चलो ऑप्शन ही उठा लेते हैं डायरेक्टली। छः और आठ को अगर इंटरचेंज करें तो देखिए हो सकता है या नहीं। देखिए छः और आठ आपस में इंटरचेंज हो सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर आपको नंबर्स दिए गए हैं, कहीं आप इस छः को भी आठ के साथ इंटरचेंज करने की सोचें, ऐसा नहीं होगा। तो तब होगा जब डिजिट्स की बात हो। यहाँ पर छियासठ और पैंसठ इंटरचेंज हो सकते हैं, जी बिल्कुल हो सकते हैं। अगर यहाँ पर रिजल्ट पैंसठ रख दें तो रिजल्ट इसका छियासठ आ सकता है। चार और आठ इंटरचेंज होंगे, अगर मैं इधर आठ रख भी देता हूँ, ध्यान से सुनेगा, अगर मैं चार को आठ के साथ रिप्लेस कर भी देता हूँ तो ये देखिए दो सौ छप्पन किसका स्क्वायर हो गया, सोलह का, सोलह का वर्ग है, तो इसका वर्गमूल अगर सोलह बनेगा तो सोलह बटा आठ, तो सोलह आठ का मल्टीपल बन सकता है। तो हम चार और आठ को भी आपस में रिप्लेस कर सकते हैं। क्या छियासठ और छत्तीस इंटरचेंज होंगे? इसे रहने दीजिए, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर छत्तीस की जगह छियासठ रख भी देता हूँ तो छियासठ जो है वो बारह का मल्टीपल नहीं है, वो एक फ्रैक्शन क्रिएट करेगा। तो फॉर टाइम बीइंग हमारे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन एलिमिनेट हुआ। ओके, तो क्या करें फिर, ए बी और सी तीनों में से कोई भी हो सकता है, तो सी ऑप्शन पहले चूज कर सकते हो आप। मैं डायरेक्टली सॉल्व करने जा रहा हूं, ध्यान से समझिएगा। किस किस को इंटरचेंज करेंगे? चार और आठ को आपस में इंटरचेंज करेंगे। तो देखिए 256, 256 का वर्गमूल कितना हो गया? 16, 16 बटा आठ, क्योंकि चार और आठ इंटरचेंज होने वाले हैं। 16 बटा आठ कितना हो गया? दो, दो का घन कितना हो गया? डायरेक्टली आठ। समझ आ गया? तो मैंने ये ब्रैकेट जो है पहले सॉल्व कर दी, कौन सी? ये स्क्वायर ब्रैकेट सॉल्व कर दी। प्लस छः का वर्ग कितना हो गया? छत्तीस, माइनस बारह गुना चार, क्योंकि आठ चार के साथ रिप्लेस हो चुके हैं। बारह को चार से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा? अड़तालीस, प्लस का छियासठ, प्लस का कितना हो जाएगा? तीन, क्योंकि छत्तीस डिवाइडेड बाई बारह कितना हो गया? तीन। अब देखिए रिजल्ट हमें ऑड नंबर चाहिए, एक विषम संख्या। सारी सम संख्याएं हैं, ये विषम संख्या मतलब रिजल्ट विषम संख्या में आ सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो देखिए ये आठ प्लस का है, ये माइनस का अड़तालीस है, तो मैं कह सकता हूं इन दोनों से माइनस का चालीस आ गया। सिंपल बना लेते हैं ना क्वेश्चन को, माइनस का चालीस आ गया, ये हो गया छत्तीस और ये हो गया माइनस का चालीस, इन दोनों से माइनस चालीस आया तो माइनस का चार हो गया। छियासठ माइनस चार करेंगे तो बासठ, बासठ और तीन पैंसठ, बिल्कुल ठीक है। सी ऑप्शन हमारा फाइनल आंसर। देखो मैं आपको वर्बली ये बता चुका हूं सारे का सारा। मैंने क्या बोला, छत्तीस और आठ कितना हो गया? चवालीस, ये भी प्लस में है, ये भी प्लस में है, चवालीस हो गया। चवालीस और तीन कितना हो गया? सैंतालीस। अब ओके है, इस सैंतालीस को ये प्लस का सैंतालीस बना और ये माइनस का अड़तालीस है, प्लस सैंतालीस और माइनस अड़तालीस कितना हो गया? माइनस एक, तो छियासठ माइनस एक करेंगे तो पैंसठ ही तो आएगा। तो रिजल्ट मिला हमें सी ऑप्शन से। ओके चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। कौन सी दो संख्याओं को फिर से इंटरचेंज किया जाना चाहिए ताकि आपका समीकरण जो है वो बिल्कुल सही हो। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहली बात 18 और 45, फिर से वही आएगी चीज़। अगर 18 45 के साथ पोजीशन एक्सचेंज करेगा तो ना तो 45 दो का मल्टीपल है, ना तो 18 पाँच का मल्टीपल है, फ्रैक्शंस क्रिएट होंगे, अवॉइड करो। सात और चार इंटरचेंज हो सकते हैं, वो हो सकते हैं। देखो सात की जगह चार भी आ सकता है, चार की जगह सात भी आ सकता है। नौ और पैंतालीस इंटरचेंज होंगे? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि अगर नौ और पैंतालीस इंटरचेंज होंगे तो पैंतालीस की जगह अगर नौ आ जाएगा तो फिर से वो फ्रैक्शन क्रिएट कर देगा। नौ और तीन इंटरचेंज हो सकते हैं, ये भी हो सकते हैं, मतलब आपका बी भी ऑप्शन हो सकता है आंसर, डी भी ऑप्शन हो सकता है। तो दोनों में से कोई एक चूज कर लो, उससे आगे आंसर आ गया तो ठीक, नहीं तो दूसरे वाला पक्का गारंटीड आंसर होगा। सात और चार उठा लेते हैं, चलो। तो यहाँ पर क्या बनेगा, नौ प्लस सात और चार इंटरचेंज होने वाले हैं, तो चार यहाँ पर आया तो चार और पाँच कितने हो गए, मल्टीप्लाई करेंगे तो बीस, माइनस का कितना हो जाएगा यहाँ पर नौ।
इज इक्वल टू चार की जगह सात आने वाला है तो तीन गुना सात इक्कीस, माइनस का दस प्लस का क्या हो जाएगा? नौ। पैंतालीस डिवाइडेड बाय फाइव कितना आ गया? नाइन। चलो सॉल्व करते हैं आगे। नौ में से नौ कम करो, ये कितना आ गया? बीस। ये मैंने बी ऑप्शन उठाया है, सात और चार को इंटरचेंज किया है। आगे देखिए, इक्कीस और नौ तीस में से दस कम कर दो, कितना आ गया? बीस। अगर आप डी ऑप्शन उठाते ना तो डी से तो आंसर आएगा ही नहीं, क्योंकि हमें बी से आंसर मिल चुका है। तो अगर पहले आप डी उठा लेते तो डी से अगर आंसर ना आए तो आप बी ऑप्शन डायरेक्टली ऑप्ट कर लो, क्योंकि आप ए और सी को एलिमिनेट कर चुके हो। क्यों एलिमिनेट कर चुके हो? क्योंकि वो एक फ्रैक्शन क्रिएट कर रहे थे। समझ में आ गया ना इतना? तो जो अप्रोचेस यहाँ पर लग रही हैं उन्हें आपको इंप्लीमेंट करना है। अभी कर लो, इस पीडीएफ को सॉल्व करोगे ना उसी में ही कर लेना। पीडीएफ अगर फिर भी नहीं मिल रही ना, मैं आपको क्लियर कर दूं, अभी चल रहा है आपका जून 2023, तो जून 2023 का जो फोल्डर है यूट्यूब पीडीएफ का नाम का टैब होगा, ऐप के अंदर जाइए, उसमें जून 2023 नाम का फोल्डर है, उसमें मिल जाएगी आपको इस वीडियो की पीडीएफ। नेक्स्ट तिरपन, हाँ ये क्वेश्चन जो हैं आजकल आ रहे हैं, ठीक है, पिछले साल से काफ़ी एक न्यू पैटर्न देखने को मिला है, वैसे है बहुत आसान। तो इसमें दिया गया है कि आपको दो इक्वेशंस दी जाएंगी, इक्वेशन वन एक इक्वेशन टू, दो इक्वेशंस दी जाएंगी, उसमें दो तीन वैरायटी के क्वेश्चन बन रहे हैं, जिनमें से ये पहली वैरायटी ऑफ क्वेश्चन है। कहता आपको ना दो साइन को और दो नंबर्स को आपस में इंटरचेंज करना है, जो कि आपको ये अवेलेबल है कि मल्टीप्लाई और प्लस को इंटरचेंज कीजिए और तीन और नौ को भी इंटरचेंज कीजिए। जब आप इन दोनों इक्वेशंस में इन दोनों के दोनों साइंस और इन दोनों के दोनों नंबर्स को आपस में इंटरचेंज कर देंगे तो आपको ये बताना है कि उन दोनों इक्वेशंस की वैल्यूज क्या बनेंगी। बस सॉल्व करके आंसर डिटरमिन करना है, दैट्स इट. ठीक है, चलो करने के अप्रोच बता देता हूं। अब ऑप्शन को थोड़ा केयरफुली अटेम्प्ट देखिए, जीरो वन सिक्स जीरो छब्बीस माइनस उनतीस बारह और तेरह, सारे के सारे ऑप्शन डिफरेंट हैं। आपको एक काम करना है, सिर्फ एक इक्वेशन को सॉल्व करके देखना है और अपना आंसर निकालना है, दैट्स इट. आपको एग्जाम में दोनों की दोनों इक्वेशन को इंटर सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। ऑप्शन देखिए, रिस्पेक्टिवली वर्ड दिया गया है, मतलब सीक्वेंस में हमें आंसर बताना है, मतलब कि पहली इक्वेशन का रिजल्ट जो है वो पहला दिया जाएगा, दूसरी इक्वेशन का रिजल्ट बाद में दिया जाएगा। ओके, क्रमश शब्द दिया गया है ना आपको। तो चलिए सॉल्व करके दिखाता हूँ, फिर ज़्यादा क्लियर करता हूँ। मैंने ये क्या बोला कि आपको एक ही इक्वेशन सॉल्व करनी है, क्योंकि सभी ऑप्शन में पहली इक्वेशन का रिजल्ट भी डिफरेंट दिखाई दे रहा है, दूसरी इक्वेशन का भी रिजल्ट डिफरेंट दिखाई दे रहा है। ओके, जैसे कि मैं अगर पहली इक्वेशन सॉल्व कर लेता, तीन और नौ इंटरचेंज होगा, मल्टीप्लाई और प्लस भी इंटरचेंज होगा। ठीक है, यहाँ पर तीन और नौ और मल्टीप्लाई और प्लस इंटरचेंज होगा। चलो शुरू करते हैं। तो कितना आ जाएगा, seven plus three minus eight divided by two, और क्या आ जाएगा, मल्टीप्लाई बाय नाइन, यही बनेगा। तो सात और तीन दस माइनस चार गुना नौ, तो ये कितना हो गया, दस माइनस छत्तीस, तो माइनस का छब्बीस। तो पहली इक्वेशन का हमारे पास रिजल्ट आ चुका है माइनस का ट्वेंटी सिक्स।
ये क्या गलत कर दिया क्या इंटरचेंज? प्लस और मल्टीप्लाई इंटरचेंज हुए, एक सेकेंड मैंने गलती तो नहीं की कहीं। प्लस मल्टीप्लाई के साथ इंटरचेंज हो चुका है, हाँ प्लस मल्टीप्लाई के साथ इंटरचेंज हो चुका है, और तीन और नौ इंटरचेंज हो चुके हैं, तो सेवन प्लस थ्री माइनस आठ डिवाइडेड बाय टू प्लस का नाइन, यही तो बन रहा है। तो ये हो गया दस, दस में से चार का, ये माइनस का चार हो गया, फिर मल्टीप्लाई बाय नाइन माइनस छत्तीस, तो माइनस का छब्बीस होना चाहिए, आपको ऑप्शन नहीं अवेलेबल, तो यहाँ शायद माइनस का छब्बीस होगा। एक बार हम फिर दूसरी इक्वेशन को भी इंटरचेंज करके देखते हैं, या दूसरी इक्वेशन को भी सॉल्व करके देखते हैं, थोड़ा एरर होगा, टाइपिंग एरर। चलो एक बार दूसरी इक्वेशन को सॉल्व करके देखते हैं। तो यहाँ पर क्या गिवन है, मल्टीप्लाई और प्लस तीन और नौ इंटरचेंज होंगे, तो चार प्लस तीन माइनस का नौ मल्टीप्लाई आठ डिवाइडेड बाय टू, प्लस और मल्टीप्लाई इंटरचेंज हो गया, तीन और नौ इंटरचेंज हो गया। चलो देखते हैं, सात माइनस नौ गुना चार, तो सात माइनस छत्तीस, तो कितना आ गया माइनस का उनतीस। ठीक है, आपका बी ऑप्शन ही आंसर है, यहाँ पर छब्बीस की जगह माइनस छब्बीस होना चाहिए था। तो कहने का मतलब अगर सपोज मैंने बी ऑप्शन को पहले उठाया होता, या सॉरी दूसरी इक्वेशन को पहले उठाया होता, दूसरी इक्वेशन का रिजल्ट आ गया माइनस का उनतीस, तो देखिए हर ऑप्शन में माइनस का उनतीस कहां पर आ रहा है, वो सिर्फ एक ऑप्शन में मिला। तो इसके लिए आपको पहली इक्वेशन का रिजल्ट डिटरमिन करने की जरूरत नहीं है ऐसे केस में, पर्टिकुलर ऐसे केस में जहां पर आपको दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके सिर्फ उनका रिजल्ट डिटरमिन करना है। बाकी ज़्यादा फील लेना है कर सकते हो, क्या फ़र्क पड़ता है, टाइम आप ही का वेस्ट होगा। नेक्स्ट यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है नोट करेक्ट, पिछले में तो करेक्ट, अच्छा रिजल्ट बताना था, ठीक है। अब यहाँ पर बोला गया है फिर से वही साइंस और नंबर्स को इंटरचेंज करना तो है दोनों की दोनों इक्वेशन में, बट ये देखना है कि कौन सा समीकरण आपका सही नहीं बनने वाला। तो इसमें देखो आपको दोनों की दोनों इक्वेशन तो सॉल्व करनी ही पड़ेंगी। पहली इक्वेशन को उठाते हैं, क्या क्या इंटरचेंज होगा, मल्टीप्लाई और माइनस और आठ और चार इंटरचेंज होंगे, तो क्या इक्वेशन बनेगी आपकी, ये सभी को ऐसे ही सॉल्व करना पड़ेगा, टेंशन मत लेना। मल्टीप्लाई और माइनस और उसके बाद आठ और चार, ठीक है जी। आठ और चार इंटरचेंज हो चुके हैं, मल्टीप्लाई और माइनस भी इंटरचेंज हो गए हैं। चलो आठ और तीन ग्यारह माइनस चार गुना दो, ग्यारह माइनस आठ कितना आ गया तीन। तो पहले वाली तो बिल्कुल सही है, हमें ये देखना है कि कौन सा सही नहीं है। यहां पर आ जाइए, चार माइनस दो मल्टीप्लाई आठ, ठीक है, प्लस सिक्स डिवाइडेड बाय टू, क्योंकि चार और आठ इंटरचेंज होंगे और मल्टीप्लाई और माइनस भी इंटरचेंज होंगे। तो चार माइनस सोलह प्लस का तीन, तो रिजल्ट माइनस में आएगा देखो, तो दूसरे वाला गलत है, तो आंसर रहेगा ओनली टू। सिर्फ हमारा यहाँ पर दूसरा समीकरण जो है वो गलत निकल के आ रहा है, जो भी हमें चेंजेस यहाँ पर अप्लाई करनी थी।
फिर से वही बात आ गई, यहाँ पर भी आपको क्या करना है, दो इंटरचेंज करने हैं साइंस और दो इंटरचेंज करने हैं नंबर्स। ये थोड़ा एरर आ गया, अब यहाँ पर कौन सा नंबर होगा भाई, टाइपिंग एरर, ये भी सॉरी गाइस, यहाँ पर थोड़ी मिस्टेक है। चलो एक काम करते हैं, इसको मैं आपको कंफर्म करके ना टेक्स्ट कर दूँ, पीडीएफ में डलवा दूंगा, ठीक है। इसमें थोड़ा डाउट है, ठीक है, आंसर की आपको मिल जाएगी इसकी। यहाँ पर कौन कौन से नंबर्स को इंटरचेंज करना है वो दूसरा नंबर नहीं अवेलेबल, ओके। तो ये मैं आपको एक बार वेरीफाई करके ना कि इस शिफ्ट में यहाँ पर क्या था वो मैं आपको ऐड ऑन करवा के पीडीएफ में दे दूंगा। बाकी इसके साथ का क्वेश्चन तो हम ये डिस्कस कर ही चुके हैं, बाकी आप पीडीएफ सॉल्व करेंगे तो इसे भी सॉल्व कर ही लोगे, ठीक है जी। चलो इसमें एरर है, ये मैं आपको करेक्ट करके पीडीएफ में प्रोवाइड करवा दूंगा। नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर, फिर से वही बात आई है, इंटरचेंज करना है साइन और नंबर को और हमें देखना है कौन सा समीकरण जो है वो सही नहीं होगा। तो मल्टीप्लाई और डिवाइड टू और सिक्स इंटरचेंज होने वाले हैं, तो क्या बनेगा, seven minus four divided by, multiply और डिवाइड इंटरचेंज होंगे ना, पहले वाला तो नहीं बनने वाला सही, चार डिवाइडेड बाय तीन multiply by two plus six, multiply और डिवाइड इंटरचेंज हो गए, दो और छः इंटरचेंज हो गए। अब देखो फ्रैक्शन क्रिएट होगा, ये चार बटा तीन गुना दो तो कितना आ जाएगा, आठ बटा तीन, फ्रैक्शन क्रिएट होगा। इसको तो खत्म करो, ये वाला समीकरण जो है वो सही नहीं है। दूसरे पे आते हैं, मल्टीप्लाई डिवाइड दो और छः। देखो अगर आपको एक ही स्टेप के अंदर दोनों चेंजेस करने में प्रॉब्लम आए ना, तो पहले नंबर को इंटरचेंज कर लो, फिर साइंस को इंटरचेंज कर लो। दो और छः को इंटरचेंज करते हैं पहले, दो आठ छः नौ तीन हो गया। अब मल्टीप्लाई और डिवाइड को इंटरचेंज करते हैं, ये माइनस ये डिवाइड, क्योंकि मल्टीप्लाई की जगह डिवाइड आ जाएगा, ये प्लस और ये मल्टीप्लाई, तो कितना आ जाएगा, फिर से देखो फ्रैक्शन क्रिएट हो गया, ये चार बटा तीन बना तो ये भी गलत बनेगा, फ्रैक्शन क्रिएट हो रहा है ना देखो, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा नाइदर नोर। करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो क्या बनेगा, नौ माइनस आठ बटा छः कितना हो गया, चार बटा तीन, प्लस का कितना हो जाएगा सत्ताईस। देखो फ्रैक्शन बनेगा ना ओवरऑल, छः माइनस चार प्लस का इक्यासी, अगर मैं एलसीएम ले भी देता हूँ तो ये कितना आ जाएगा, दो तिरासी बटा तीन। देखो फ्रैक्शन क्रिएट हो रहा है, तो ना तो आपका पहला सही बनने वाला ना ही दूसरा, तो neither nor, sorry neither nor नहीं, कौन सा सही नहीं है वो चूज करना है ना, तो दोनों के दोनों ही समीकरण जो हैं सही नहीं है, तो आंसर रहेगा बोथ वन एंड टू। पहला भी गलत है इक्वेशन का रिजल्ट और दूसरी इक्वेशन का रिजल्ट भी यहाँ पर टोटली रॉन्ग है।
After interchanging the given two numbers and two signs, what will be the values of equation 1 and 2 respectively? वही बात आ गई, सेम सिचुएशन है, साइंस को भी इंटरचेंज करना है, नंबर्स को भी इंटरचेंज करना है और बताना है कि कौन सी इक्वेशन का रिजल्ट क्या आने वाला है। ठीक है, अब देखो हर ऑप्शन में देखिए 27 27 27 25, मतलब जब हम पहली इक्वेशन का रिजल्ट डिटरमिन करने बैठेंगे तो या तो आंसर 25 आएगा या तो 27। पर हर ऑप्शन में रिकॉग्नाइज कीजिए एक चीज़, जो दूसरी इक्वेशन का रिजल्ट है ना वो डिफरेंट है हर ऑप्शन में, किसी में 42 है, किसी में 49 है, किसी में 47, किसी में 40। मतलब सिर्फ दूसरी इक्वेशन का रिजल्ट डिटरमिन कर लो और आंसर निकालो, दैट्स इट। आपको पहली इक्वेशन का रिजल्ट निकाल के टाइम नहीं वेस्ट करना। चलो अप्लाई करते हैं, माइनस और मल्टीप्लाई 6 और 4, तो पहले नंबर्स को इंटरचेंज कर लेते हैं, 6 7 4 8 2, नंबर्स इंटरचेंज हो गए 6 और 4, ये देखो। फिर मल्टीप्लाई और माइनस को इंटरचेंज करना है, ये मल्टीप्लाई माइनस की जगह मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई की जगह minus, plus divide as it is. तो ये हो गया 42, एक ही स्टेप में कर सकते हैं मल्टीप्लाई और डिवाइड, क्योंकि एक ही इक्वेशन के अंदर माइनस और प्लस आ रहे हैं ना उनके, उन्हीं के बीच में। माइनस का 4 प्लस का कितना हो जाएगा 4, 4 और 4 कैंसिल, तो रिजल्ट कितना आ गया 42। आंसर क्या आ गया ए ऑप्शन, क्योंकि सिर्फ ए, ए ऑप्शन ही ऐसा है जिसमें दूसरी इक्वेशन का रिजल्ट आपको करेक्ट दिया गया। अगर बाकियों में भी होता ना, किसी और इक्वेशन में भी 42 रिजल्ट होता दूसरी इक्वेशन का किसी और ऑप्शन में होता, फिर हम पहली इक्वेशन का रिजल्ट डिटरमिन करके देखते। समझ आ गया? चलो करें फिर आगे। आ, हाँ चलो 58, वही बात है, रिजल्ट डिटरमिन करना है। अब किसी भी इक्वेशन का सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि हर ऑप्शन के अंदर पहली और दूसरी दोनों इक्वेशन का रिजल्ट जो है वो डिफरेंट है। चलो पहली इक्वेशन ही उठा लेते हैं, किस किस को इंटरचेंज करना है, 7 और 9 को। तो 8 3 6 7 9, मल्टीप्लाई और डिवाइड इंटरचेंज करना है, डिवाइड मल्टीप्लाई, उसके बाद प्लस और माइनस। ये देखो 8/3 फ्रैक्शन क्रिएट हुआ, बट डिवाइड के साथ मल्टीप्लाई का साइन है, तो ये 3 और 6, 6 जो है वो 3 को वैनिश कर देगा। देखना ध्यान से, 8/3 गुना 6 प्लस 7 माइनस का 9, ये देखो हो गया कैंसिल, तो ये बन गया 16 प्लस 7 माइनस 9, 16 और माइनस 2 कितना हो गया 14, तो आंसर बी जो है हमारा करेक्ट। ठीक है, पहली इक्वेशन का रिजल्ट आ गया हमें 14 मिला, 16 और 7 23 में से 9 कम करो 14 ही हो गए। तो सिर्फ बी ऑप्शन ऐसा है जिसमें पहली इक्वेशन का रिजल्ट आपको 14 अवेलेबल है। अगर पिछले क्वेश्चन की तरह मल्टीपल ऑप्शंस होते कि दो या दो से ज़्यादा ऑप्शंस ऐसे होते जिसमें पहली इक्वेशन का रिजल्ट 14 है, फिर हमें दूसरी का भी डिटरमिन करके देखना पड़ता, पर एक में ही आ रहा है तो ख़त्म बात, क्यों अपना टाइम वेस्ट करें। ये सारी एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच है। ठीक है, डिटेल में सॉल्व करना है तो वो आपने कोर्स में सीख ही रखा होगा कि किस तरह से सॉल्व किया जाता है। यहाँ पर भी देखिए हमें क्या है, साइंस और नंबर को ही आपस में इंटरचेंज करना है और उसके बाद क्या बताना है, इन इक्वेशंस का रिजल्ट क्या आने वाला है। ओके, चलो जल्दी से ख़त्म कर लेते हैं। ऑप्शन चूज़ कीजिए। सभी ऑप्शन में पहली इक्वेशन का रिजल्ट डिफरेंट है, सिर्फ पहली इक्वेशन को सॉल्व करके देख लो। प्लस और माइनस इंटरचेंज होगा, छः और नौ भी इंटरचेंज होगा। चलो प्लस माइनस, पहले छः और नौ को इंटरचेंज कर लेते हैं। Nine five six two eight, फिर प्लस माइनस को इंटरचेंज कर लेते हैं, डिवाइडेड बाय, तो कितना बनेगा, नौ प्लस तीस माइनस का चार, उनतालीस में चार कम करो पैंतीस, सी ऑप्शन आंसर, खत्म बात। इतनी स्पीड के साथ ही आपको एग्जाम में भी क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चाहे तो आप दूसरी इक्वेशन भी डिटरमिन कर सकते थे, बट मत करना, क्योंकि दो ऑप्शन ऐसे हैं जहां पर दूसरी इक्वेशन का जो रिजल्ट है जो पाँच रिपीट हो रहा है, तो रिपीट हो गया, क्या पता पांच आंसर आ जाता आपको, तो फिर दो पहली इक्वेशन भी डिटरमिन करनी ही पड़ती। जहां पर मल्टीपल ऑप्शंस ना आए ना सेम आंसर से लेके, उस इक्वेशन को कभी भी सॉल्व मत करके देखो, ठीक है जी। चलो बढ़े आगे, नेक्स्ट सेम सिचुएशन, बट यहाँ पर ये देखना है कि कौन सी इक्वेशन जो है वो सही नहीं है। तो पहली इक्वेशन, ये तो दोनों मुझे भी आपको भी सभी को, ये आपको सबको करना ही पड़ेगा। ओके चलो सॉल्व करते हैं। माइनस और डिवाइड ए आठ और दो, पाँच प्लस सात डिवाइडेड बाय दो, फ्रैक्शन क्रिएट हो सकता है बट नहीं, आगे एलिमिनेट भी हो रहा है, ठीक है, माइनस का आठ। चलो इंटरचेंज कर दिया, तो पाँच प्लस ये देखो सात बटा दो, सात बटा दो गुना चार, तो कितना हो गया चौदह माइनस आठ, उन्नीस में से आठ कम करो ग्यारह, पहली वाली तो गलत है। समझ आ गया कैसे सॉल्व हुआ, ठीक है, क्योंकि ये सात बटा दो गुना चार बनेगा ना, ये देखो डिनोमिनेटर पूरा वैनिश हो रहा है, तो इसका मतलब कितना हो गया चौदह माइनस आठ। दूसरी इक्वेशन को उठाते हैं, पहली वाली तो गलत ही है, तो क्या क्या है, माइनस और डिवाइड आठ और दो, तीन प्लस दो मल्टीप्लाई चार डिवाइडेड बाय आठ माइनस का एक, तो कितना बना तीन प्लस, ये देखो ये क्या बनेगा एक, इसका मैंने डायरेक्टली रिजल्ट लिख दिया, चार बटा आठ एक बटा दो बना, दो से दो कैंसिल हो जाएगा, माइनस का एक, एक से एक कैंसिल, तो रिजल्ट क्या है तीन, तो इस इक्वेशन का रिजल्ट बिल्कुल ठीक है, तो आंसर क्या रहेगा ओनली वन। यहाँ पर क्या रहेगा ओनली वन, सिर्फ पहली इक्वेशन यहाँ पर ऐसी है जिसका रिजल्ट जो है वो सही नहीं है। ओके चलो नेक्स्ट, वैल्यूज डिटरमिन करनी है, कर लेते हैं जल्दी से, ऑप्शन चूज करते हैं। सभी ऑप्शन में पहली इक्वेशन का रिजल्ट डिफरेंट है, पहली से ही आंसर आने वाला है। चार और दो मल्टीप्लाई और माइनस, सात मल्टीप्लाई पाँच माइनस दो प्लस का आठ डिवाइडेड बाय चार, चार दो को और मल्टीप्लाई माइनस को इंटरचेंज करना था, तो पैंतीस माइनस दो प्लस दो, ओके, तो रिजल्ट कितना आ गया पैंतीस, आंसर आ गया सी ऑप्शन।
नेक्स्ट, कौन सा सही नहीं है वो बताना है। बड़े सारे क्वेश्चन हो गए इसके लेवल के, है ना। चलो दोनों को ही सॉल्व करके देखना पड़ेगा। तो प्लस मल्टीप्लाई पाँच और चार, पाँच मल्टीप्लाई आठ प्लस चार माइनस सात डिवाइडेड बाय एक, ये होगी पहली इक्वेशन। तो कितना हो गया, चालीस प्लस चार माइनस सात, चवालीस में सात कम करो सैंतीस, ये वाली तो बिल्कुल ठीक है। अगली पे आ जाओ, चार प्लस तीन मल्टीप्लाई और प्लस को इंटरचेंज करना है ना, उधर पाँच और चार को इंटरचेंज करना है, माइनस का पाँच multiply six divided by two, चार और तीन सात हो गया, माइनस का पाँच गुना कितना हो गया तीन, तो ये क्या होगा पंद्रह, ये पंद्रह ये सात कितना आ गया माइनस का आठ, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। तो यहाँ दोनों इक्वेशन करेक्ट थी, तो मतलब दोनों में से कोई भी समीकरण यहाँ पर ऐसा नहीं है जो गलत नहीं है, दोनों के दोनों सही है ना। तो आंसर क्या मार्क करेंगे, नाइदर वन और टू, ना तो पहला गलत है ना ही दूसरा गलत है। तो ऑप्शन ध्यान से चूज कीजिएगा, कहीं ये ना कहें कि both both one and two, both one and two का मतलब दोनों ही सही नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन में आपको बोला गया कौन सा सही नहीं है वो चूज कीजिए, ठीक है। तो ऑप्शन ध्यान से ऑप्ट कीजिएगा। नेक्स्ट अगेन दोनों का रिजल्ट बताना है, ऑप्शन चूज कर लो, छब्बीस नौ माइनस सत्रह ग्यारह, पहली इक्वेशन ही उठा लो सिर्फ, डिवाइड मल्टीप्लाई एक और तीन, तो बनेगा छः और चार। मैं डायरेक्टली रिजल्ट लिख रहा हूँ, अब तो आपकी भी स्पीड बन चुकी होगी। दस माइनस नौ डिवाइडेड बाय तीन, सॉरी डिवाइडेड बाय एक, तीन और एक भी इंटरचेंज होने हैं ना, मल्टीप्लाई बाय थ्री, दस माइनस नौ तीन सत्ताईस, तो कितना आ गया माइनस का सत्रह, तो माइनस का सत्रह कहाँ आ रहा है, बी ऑप्शन आंसर। नेक्स्ट, अब यहाँ पर देखिए, which two signs and two numbers should be interchanged in the following equation to make the equation it correct. ये थोड़ा लेंदी अप्रोच में आ गया, इक्वेशन दी गई है, वैसे पहले भी क्वेश्चन डिस्कस हम कर चुके हैं हम यहाँ पर, बट ये बुखार चढ़ाने वाले क्वेश्चन होते हैं जहाँ पर आपको साइंस और नंबर्स दोनों को ही आपस में इंटरचेंज करके देखना होता है कि कौन सी ये जो इक्वेशन है वो करेक्ट बन जाए। तो वही बात आती है, सबसे पहले आप इक्वेशन के अंदर मल्टीप्लाई और डिवाइड के साइन को ही प्रायोरिटी दोगे। ऑप्शन एलिमिनेट करते हैं, देखो ध्यान से, अगर नौ और दो इंटरचेंज करते भी हैं, हिट एंड ट्रायल लगाना है, ऑप्शन को साइड पे रखते जाएंगे, माइनस और मल्टीप्लाई भी इंटरचेंज हो जाएंगे, देखो माइनस और मल्टीप्लाई भी इंटरचेंज होंगे, ठीक है, कौन कौन इंटरचेंज होगा, दो और नौ, माइनस और मल्टीप्लाई। अगर इधर मल्टीप्लाई आ जाएगा, ठीक है, इधर आ जाएगा दो, समझ में आ गई बात, और इधर क्या आ जाएगा नौ, तो ये क्या होगा, दो बटा नौ फ्रैक्शन क्रिएट कर देगा।
फ्रैक्शन क्रिएट होगा ना, एलिमिनेट करो। हमारे पास तो एक न्यूमरल वैल्यू में आंसर आना चाहिए, रिजल्ट कितना आना चाहिए, छः। तो पहला ऑप्शन एलिमिनेट। फिर से दो और नौ इंटरचेंज हो जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट डिवाइड इस बार यहाँ से उठने वाला है। तो डिवाइड और मल्टीप्लाई अगर इंटरचेंज होंगे तो ध्यान से समझिएगा, इस गुणा के साइन की जगह डिवाइड का साइन आ गया, भाग का साइन आ गया, तो 150 बटा पंद्रह फ्रैक्शन खत्म हो रहा है, एग्जैक्टली मल्टीपल है, ठीक है। आप इसे होल्ड पे रख सकते हो, मतलब ये मेरे क्वेश्चन का आंसर हो सकता है। तीसरे पे आइए, कहता है 150 और दो को इंटरचेंज कर दो। अगर 150 दो के साथ इंटरचेंज होगा तो डिवाइड की जगह क्या आने वाला है, माइनस। तो माइनस किस किन दो नंबर्स के बीच में आएगा, 14 और 9 के बीच में। तो 14 बटा नौ फिर से एक फ्रैक्शन क्रिएट होगा, एलिमिनेट करो। 15 और 9 प्लस और डिवाइड, अगर 15 9 के साथ इंटरचेंज होगा तो मल्टीप्लाई तो एज इट इज रहेगा ना, क्या वो डेढ़ सौ नौ का मल्टीपल बनेगा? क्योंकि अगर 15 9 की जगह आने वाला है, क्या डेढ़ सौ नौ का मल्टीपल बनेगा? बिल्कुल भी नहीं। तो इसे भी एलिमिनेट करो, आंसर आ गया बी ऑप्शन, क्योंकि आप बाकी सारे के सारे ऑप्शंस एलिमिनेट कर चुके हो। वेरिफिकेशन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। किस किस को इंटरचेंज करेंगे, डिवाइड और मल्टीप्लाई, नौ और दो को। तो क्या बनेगा ये, डेढ़ सौ डिवाइडेड बाय पंद्रह, ठीक है, प्लस का चौदह माइनस का दो और मल्टीप्लाई बाय नौ। समझ आ गया? ये हो गया दस प्लस चौदह माइनस का अठारह, तो चौबीस में से अठारह कम कर दो, रिजल्ट कितना आ गया, छः। क्लियर? अगर एग्जाम में आप इन ऑप्शंस को क्रॉस चेक नहीं भी करके देखेंगे ना, जो पेंडिंग ऑप्शन आपका बच गया, तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन, एग्जाम के अंदर इस ऑप्शन को डायरेक्टली अप्रोच कर सकते हो, डायरेक्टली मार्क करके आ जाओ। नेक्स्ट सेम सिचुएशन, नंबर्स और साइंस को इंटरचेंज करना और देखना कौन सी इक्वेशन करेक्ट बनेगी। चलो पैरेलली उठाने हैं नंबर्स भी और साइंस भी। अगर 25 और 30 इंटरचेंज हो जाएं, ये देखो ये 25 है और ये 30 है, इंटरचेंज हो जाते हैं। मल्टीप्लाई और माइनस, पहले देखो नंबर तो इंटरचेंज हो गए, फिर डिवाइड के साइन को पकड़ो। डिवाइड का साइन किन दो नंबर्स के बीच में आ रहा है कि फ्रैक्शन ना क्रिएट हो। अगर मैं 25 30 इंटरचेंज कर भी देता, पहला ऑप्शन की बात कर रहा हूं, यहां पर माइनस और मल्टीप्लाई इंटरचेंज होंगे, बट ये क्या बनेगा देखो 25 बटा छः, क्या 25 6 के टेबल पे आता है? बिल्कुल भी नहीं। और मोर ओवर मल्टीप्लाई की जगह माइनस का साइन आ गया। अगर तो डिवाइड और मल्टीप्लिकेशन के साइन एक साथ बैठे हो ना, तो हो सकता है कि डिनोमिनेटर या हर वाली जो वैल्यू है वो खत्म हो जाए, वैनिश हो जाए। बट यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन तो रहना ही नहीं वाला, इसकी जगह माइनस आ जाएगा तो फ्रैक्शन में आंसर आएगा। तो पहला ऑप्शन एलिमिनेट है। इधर आ जाओ, चार और छः प्लस और माइनस, अगर चार और छः इंटरचेंज होंगे तो प्लस माइनस भी इंटरचेंज होंगे। अगर चार और छः इंटरचेंज होंगे, ध्यान से देखिएगा ये क्या बनेगा, तीस बटा चार गुना छः।
देखो ध्यान से, दो तीन छः, दो दूनी चार, ये फ्रैक्शन खत्म हो रहा है तो ये मेरा आंसर हो सकता है। मैं ये बात कह रहा था कि अगर डिवाइड और मल्टीप्लाई का साइन एक साथ अवेलेबल है तो हो सकता है आपकी जो डिनोमिनेटर की वैल्यू है ना, क्योंकि ये तीस बटा चार एक फ्रैक्शन बनेगा पंद्रह बटा दो, बट वो दो जो है वो छः से गुना होके एक बटा दो जो है वो छः से गुना होके उस फ्रैक्शन को एलिमिनेट कर रहा है, तो ये मेरे क्वेश्चन का आंसर हो सकता है। कौन सा? बी ऑप्शन। तो ए ऑप्शन तो हमने एलिमिनेट कर दिया था, तो हमारा बी ऑप्शन आंसर हो सकता है। इसको लास्ट में देखते हैं, पहले देखते हैं बाकी भी एलिमिनेट हो भी पा रहे हैं नहीं, ठीक है, क्या पता इसे क्रॉस चेक करने की जरूरत ना पड़े। पच्चीस और पैंतीस, पच्चीस और पैंतीस अगर इंटरचेंज हो जाएं तो मल्टीप्लाई और डिवाइड भी इंटरचेंज होंगे, बिल्कुल मल्टीप्लाई और डिवाइड इंटरचेंज कर देंगे, तो ये हो जाएगा छः बटा चार गुना तीस, हो सकता है यही सेम बात यहाँ पर आ रही है। छः बटा चार कितना बन गया, तीन बटा दो गुना में तीस बैठा हुआ है, तो दो और तीस पंद्रह डिवाइड हो रहा है ना डायरेक्टली, तो ये भी मेरा आंसर हो सकता है। डी ऑप्शन की बात करते हैं, अगर तीस और पैंतीस आपस में इंटरचेंज कर भी देते हैं, माइनस और डिवाइड इंटरचेंज होंगे, तो ये तीस इधर आ गया, डिवाइड का साइन इधर आ गया, तो पंद्रह बटा तीस एक फ्रैक्शन क्रिएट करेगा, एक बटा दो तो एज इट इज रहेगा, साथ में प्लस का साइन है, तो फ्रैक्शन नहीं क्रिएट होना चाहिए, ठीक है। तो बी और सी में से कोई एक आंसर होना चाहिए, सी ऑप्शन ऑप्ट कर लो, अगर सी ना हुआ तो मेरा बी डायरेक्टली आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो पहले सी ऑप्शन को प्रायोरिटी दे देते हैं, आप बी को भी दे सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो क्या बनेगा देखिए ध्यान से, तो तीस गुना छः डिवाइडेड बाय चार, ओके, मल्टीप्लाई और डिवाइड इंटरचेंज हो चुके हैं, प्लस का पंद्रह माइनस का पच्चीस इज इक्वल टू पैंतीस, क्योंकि पच्चीस और पैंतीस भी इंटरचेंज होंगे। आगे देखिए क्या बनेगा, मैं इनका डायरेक्टली रिजल्ट लिख दूं, इनका डायरेक्टली रिजल्ट आ जाएगा हमारे पास एक सौ अस्सी बटा चार, पैंतालीस। मैं डायरेक्टली रिजल्ट लिख रहा हूँ, पैंतालीस प्लस पंद्रह माइनस का पच्चीस, तो साठ में से पच्चीस कम करो पैंतीस, ये बिल्कुल ठीक है। अगर बाय चांस सी ऑप्शन मेरा आंसर ना होता तो आंखें बंद करके मेरा बी ऑप्शन आंसर हो जाता, क्योंकि ए और डी को क्या है आप एलिमिनेट कर चुके हो। समझ में आ रही है ना, अंडरस्टैंडिंग क्लियर होनी चाहिए। देखो करने का एक्चुअल तरीका क्या है, ठीक है जी। चलो अगला यहां पर देखते हैं कौन से नंबर्स और साइंस को इंटरचेंज करें ताकि इक्वेशन करेक्ट बने। पहला, छः और बीस अगर इंटरचेंज हो भी जाते हैं तो बीस की जगह छः आ जाएगा, बट डिवाइडेड बाय का साइन देखो कहाँ उठ के जा रहा है, तो डिवाइडेड बाय का साइन आएगा मल्टीप्लिकेशन के प्लेस पे। तो ध्यान से देखिए, जब सात सौ उनतीस भाग इक्यासी हो भी जाएगा तो सात सौ उनतीस जो है वो इक्यासी का मल्टीपल है, फ्रैक्शन क्रिएट नहीं होगा, मतलब ये मेरा आंसर हो सकता है। दूसरे ऑप्शन पे आते हैं, बीस और पचास प्लस और माइनस, यहाँ कोमा का निशान आएगा, बीस और पचास प्लस और माइनस, अगर बीस और पचास इंटरचेंज होते भी हैं और प्लस और माइनस इंटरचेंज होंगे तो डिवाइडेड बाय का साइन तो यहीं पर ही रहेगा, तो 81 डिवाइडेड बाय 50 हो जाएगा। ये देखिए ध्यान से, क्योंकि 20 की जगह 50 आने वाला है, तो इक्यासी भाग 50 और 50 अगर डिनोमिनेटर में आ भी जाता है तो वो सात सौ उनतीस को कैंसिल आउट नहीं हो पाएगा, सात सौ उनतीस से एक फ्रैक्शन क्रिएट करेगा, तो आप इसे एलिमिनेट कीजिए। सोलह और पचास मल्टीप्लाई और प्लस, सोलह और पचास इंटरचेंज होंगे और मल्टीप्लाई और प्लस भी इंटरचेंज होंगे, फिर से इक्यासी बटा बीस गुना सोलह, फ्रैक्शन फिर से क्रिएट होगा, एलिमिनेट करो। सोलह और बीस प्लस और डिवाइड, सोलह और बीस प्लस और डिवाइड, अगर सोलह बीस इंटरचेंज हुए तो डिवाइड जो है वो प्लस की जगह आएगा, तो सोलह डिवाइडेड बाय ट्वेंटी, फिर से एक फ्रैक्शन क्रिएट होगा, एलिमिनेट, आंसर आ गया ये ऑप्शन, दैट्स इट। ये एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच है। टाइम अगर बहुत कम है, सिलेक्टेड ऑप्शन से ही आप अपना आंसर निकालना चाहते हो, तीन ऑप्शन एलिमिनेट किए, ये मेरा फाइनल आंसर आ गया। अगर वेरीफाई क्रॉस चेक करना चाहते हो तो कर सकते हो। तो क्या रहेगा, seven twenty nine divided by eighty one multiply six, क्योंकि ट्वेंटी और सिक्स इंटरचेंज हो रहे हैं, मल्टीप्लाई और डिवाइड भी इंटरचेंज हो रहे हैं। उसके बाद प्लस सिक्सटीन माइनस का ट्वेंटी। तो चेक करते हैं पचास आंसर आता भी है या नहीं। सात सौ उनतीस बटा इक्यासी कितना हो जाएगा, nine into six plus sixteen minus का ट्वेंटी, तो नौ को छः से मल्टीप्लाई करो, fifty four plus sixteen minus twenty, result is fifty. Fifty four plus sixteen, seventy minus twenty, fifty is the correct answer. Next पे आते हैं, कौन से दो साइंस, कौन से दो नंबर्स को इंटरचेंज किया जाना चाहिए ताकि इक्वेशन जो है वो करेक्ट बने। पहला ऑप्शन पंद्रह और छः अगर इंटरचेंज होगा और प्लस और डिवाइड भी इंटरचेंज होगा, तो देखिए पहला ऑप्शन उठाते हैं, पंद्रह और छः इंटरचेंज करते हैं, पंद्रह यहाँ आया, छः इधर चला जाएगा, पर डिवाइड देखो कहाँ जाएगा, डिवाइड आएगा यहाँ पर, तो बारह बटा छः, फ्रैक्शन नहीं क्रिएट हो रहा, मतलब मेरा आंसर हो सकता है। तो पहला ऑप्शन तो हुआ वैलिड, ठीक है, क्योंकि प्लस की जगह डिवाइड आ जाएगा और पंद्रह छः को रिप्लेस कर देगा, तो बारह बटा छः बन जाएगा ना। बारह और पंद्रह माइनस और मल्टीप्लाई, अगर बारह और पंद्रह इंटरचेंज होंगे, माइनस मल्टीप्लाई इंटरचेंज होंगे, तो मल्टीप्लाई यहाँ आ जाएगा, फिर प्लस का साइन आएगा, फिर इधर आएगा बारह पंद्रह, तो छः बटा पंद्रह, फिर से फ्रैक्शन क्रिएट होगा, एलिमिनेट करो। हमें आंसर या रिजल्ट जो है वो एक न्यूमरल वैल्यू में चाहिए था। बारह और नौ डिवाइड और माइनस, अगर बारह नौ की जगह चला जाएगा, नौ बारह की जगह आ जाएगा, डिवाइड और माइनस भी तो इंटरचेंज होंगे, तो इधर आएगा डिवाइड का साइन, भाग का, तो पंद्रह भाग बारह, फ्रैक्शन क्रिएट होगा, मल्टीप्लिकेशन का साइन काफ़ी दूर है, डिनोमिनेटर को वैनिश नहीं करेगा, एलिमिनेट कर दिया।
चौदह और छः मल्टीप्लाई और डिवाइड, चौदह और छः इंटरचेंज हो सकते हैं, डिवाइड और मल्टीप्लाई भी इंटरचेंज कर देंगे। अगर छः भाग चौदह कर भी देते हैं, क्योंकि चौदह जो इंटरचेंज होंगे, मल्टीप्लाई की जगह डिवाइड भी आने वाला है, तो छः बटा चौदह बन जाएगा, फिर से फ्रैक्शन क्रिएट होगा। ठीक है, अल्टीमेटली आंसर क्या आया, ए ऑप्शन। क्रॉस चेक करते हैं, पंद्रह और छः को इंटरचेंज करते हैं, प्लस और डिवाइड भी इंटरचेंज होगा, तो चौदह गुना पंद्रह प्लस बारह divided by six minus nine. तो आफ्टर इंटरचेंजेस आपकी ये इक्वेशन बनेगी। आगे सॉल्व करते हैं, पंद्रह को चौदह से मल्टीप्लाई करो तो कितना आएगा, चौदह एक सौ छियानवे और दो सौ दस प्लस ये कितना आ गया, दो माइनस का नौ, तो दो सौ दस माइनस का सात बनेगा तो दो सौ तीन हमारा final answer, A option. Got it. चलो अगला देखिए, यहाँ पर भी साइंस और नंबर्स को इंटरचेंज करना है और इक्वेशन को करेक्ट बनाना है। पहला ऑप्शन प्लस और माइनस सात और ग्यारह, अगर प्लस माइनस इंटरचेंज होंगे, सात ग्यारह इंटरचेंज होंगे, तो ध्यान से देखिए ये ग्यारह डिवाइडेड बाय पैंतीस, ग्यारह भाग पैंतीस तो एज इट इज ही रहेगा, फ्रैक्शन क्रिएट होगा। ठीक है, एलिमिनेट करो, क्योंकि अगर मल्टीप्लाई का साइन भी साथ में बैठा हुआ है तो सात गुना ग्यारह बटा पैंतीस फ्रैक्शन फिर भी बनेगा, इस तरह से बन जाएगा ना, सात गुना ग्यारह बटा पैंतीस। ये देखो डिनोमिनेटर एग्जैक्टली वेनिश नहीं हो रहा है, एक फ्रैक्शन वो पक्का छोड़ के जाएगा। ठीक है, तो पहला ऑप्शन आपका एलिमिनेट। दूसरे पे आते हैं, मल्टीप्लाई डिवाइड पैंतीस और ग्यारह। अगर मल्टीप्लाई और डिवाइड इंटरचेंज होंगे, पैंतीस ग्यारह इंटरचेंज होंगे, तो ध्यान से देखिएगा पैंतीस भाग सात, पॉजिटिव वाइब्स आ रही होंगी, यही मेरा आंसर होगा, ध्यान से देखिएगा। ओके, क्योंकि पैंतीस भाग सात बन जाएगा ना, इंटू इलेवन बन जाएगा। ओके, तो ये भी मेरा आंसर नहीं, सॉरी ये मेरा आंसर हो सकता है और यही होगा, देखना। फिर भी वेरीफाई करते हैं, क्या पता कोई और ऑप्शन आंसर ना बने, तो सी ऑप्शन को टारगेट कर लेते हैं। मल्टीप्लाई एंड डिवाइड पैंतीस और छप्पन, डिवाइड आ जाएगा मल्टीप्लिकेशन की जगह पर और पैंतीस की जगह आ जाएगा छप्पन आ जाएगा। फिर भी जो डिवाइडेड बाय का साइन है वो ग्यारह और सात के बीच में रहेगा, इंटू मल्टीप्लिकेशन छप्पन, ये इस तरह से बनेगा। देखिए eleven into sorry eleven divided by seven into fifty six. ये देखिए ये जो फ्रैक्शन है या डिनोमिनेटर वाली जो वैल्यू है वो डायरेक्टली एलिमिनेट हो रही है, मतलब ये मेरा आंसर हो सकता है, ये भी मेरा आंसर अभी तक का हो सकता है। ठीक है, चलो अगले चौथे ऑप्शन को टारगेट करते हैं। प्लस और माइनस पैंतीस और ग्यारह, अगर पैंतीस ग्यारह इंटरचेंज होंगे तो पैंतीस गुना सात बन जाएगा, ठीक है, डिवाइडेड बाय ग्यारह, तो सात बटा ग्यारह फ्रैक्शन क्रिएट होगा, इसे भी एलिमिनेट करो। तो बी और सी में से मेरा एग्जैक्ट कोई एक ना कोई ना कोई आंसर बनने वाला है। चलो ऑप्ट करते हैं, बी ऑप्शन देख लेते हैं, क्योंकि पॉजिटिव वाइब्स आ रही थी कि आंसर बी से आएगा, क्योंकि एग्जैक्टली मल्टीपल्स मिल रहे हैं मुझे। तो पैंतीस और ग्यारह इंटरचेंज करेंगे, मल्टीप्लाई और डिवाइड इंटरचेंज करेंगे।
Divide seven multiply eleven minus sixty four plus का क्या आएगा फिफ्टी सिक्स। ये कितना आ गया पाँच गुना ग्यारह माइनस का मैं क्या लिख दूँ यहाँ पर आठ लिख दूँ डायरेक्टली, क्योंकि माइनस चौंसठ प्लस फिफ्टी सिक्स तो कितना आ जाएगा माइनस का आठ, तो पचपन में आठ कम किए तो सैंतालीस, बिल्कुल ठीक है। बी ऑप्शन मेरा फाइनल आंसर, ठीक है, बी ऑप्शन जो है मेरा फाइनल आंसर आया। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन ट्राई कीजिए, अगला क्वेश्चन ट्राई कीजिए मीन टाइम। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर भी साइंस और नंबर दोनों को इंटरचेंज करना और इक्वेशन को करेक्ट बनाना है। सिमिलर टाइप के क्वेश्चन एक साथ डिस्कस करेंगे। नौ और छत्तीस मल्टीप्लाई और डिवाइड, नौ की जगह आ गया छत्तीस तो आठ भाग छत्तीस हो जाएगा। देखो फ्रैक्शन क्रिएट होगा और मल्टीप्लिकेशन का साइन इधर चला जाएगा, तो इक्वेशन पता क्या बनेगी, बहत्तर गुना आठ डिवाइडेड बाय छत्तीस, इस तरह से बन जाएगा। ठीक है, तो देखिए ध्यान से क्या होगा, तो बहत्तर गुना आठ बटा छत्तीस होगा, यही होगा। तो ये देखो फ्रैक्शन जो है वो एलिमिनेट हो रहा है, मतलब एक डिनोमिनेटर वैल्यू वैल्यू जो है वो एग्जैक्ट खत्म हो रही है, तो ये मेरा आंसर हो सकता है। तो बस इसी बात का ध्यान रखना है, डिवाइड और मल्टीप्लिकेशन का साइन एडजेसेंट्स अवेलेबल हैं या मतलब बिल्कुल साथ में अवेलेबल हैं या नहीं। अगर साथ में अवेलेबल हैं तो चेक कीजिएगा कहीं वो डिनोमिनेटर की वैल्यू वो वैनिश कर भी पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे। ठीक है, चलो दूसरा ऑप्शन उठाते हैं, बीस और अस्सी मल्टीप्लाई और प्लस। अगर बीस और अस्सी इंटरचेंज होंगे, मल्टीप्लाई और प्लस भी इंटरचेंज होंगे, तो ये देखो बहत्तर बटा आठ मल्टीपल है, फ्रैक्शन नहीं क्रिएट होगा, तो ये भी मेरा आंसर हो सकता है। ठीक है, तो बी ऑप्शन भी मेरा आंसर हो सकता है। तीसरे पे आते हैं, आठ और नौ प्लस और माइनस, अगर आठ की जगह नौ भी आ जाता है तो बहत्तर भाग नौ, फिर से ये भी मेरा आंसर हो सकता है, फ्रैक्शन नहीं क्रिएट कर रहा। छत्तीस और बहत्तर डिवाइड और माइनस, अगर बहत्तर की जगह छत्तीस आ जाएगा, ठीक है, तो बहत्तर इधर आ गया, तो नौ भाग बहत्तर बन जाएगा, फ्रैक्शन क्रिएट होगा ही होगा। इसे एलिमिनेट करो, इसे आप एलिमिनेट करो तो कहीं ना कहीं आपका ए बी और सी में से आंसर होगा। आप पहले सी ऑप्शन को ऑप्ट कर लो या कोई भी कर सकते हो। तो चांसेस आर देयर कि जब भी ऑप्शन के थ्रू क्वेश्चन सॉल्व होने वाला है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, हमेशा सी और डी को ही पहले प्रायोरिटी देनी है। ओके, अगर कोई भी ऑप्शन एलिमिनेट नहीं हो रही और ऑप्शन के थ्रू क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हो। चलो बहत्तर डिवाइडेड बाय नाइन और मल्टीप्लाई बाय एट प्लस का छत्तीस माइनस का बीस। ओके, चलो ये कितना हो गया आठ, आठ को आठ से गुणा करो चौंसठ प्लस छत्तीस माइनस का बीस, आ गया आंसर अस्सी। ये देखो चौंसठ और छत्तीस कितना हो गया सौ, सौ में से बीस कम करो अस्सी ही तो आया। करेक्ट आंसर क्या आया, सी ऑप्शन। ठीक है, अगला क्वेश्चन, थोड़ी गर्मी लग रही है, इसी काम नहीं कर रहा।
कीजिए अगला क्वेश्चन जब तक ट्राई, मे भी अब हो जाए। गर्मी हो गई है ज़्यादा, किसी काम नहीं कर रहा, पता नहीं क्या हो गया। चलो पूरी किस्मत, हैंकी भी घर ही रह गया आज। चलो जी अगला क्वेश्चन देखते हैं। नंबर एंड साइंस इक्वेशन को करेक्ट बना पाए, देखते हैं। तो पहला ऑप्शन है दस और सोलह मल्टीप्लाई और डिवाइड। दस और सोलह अगर इंटरचेंज होंगे, मल्टीप्लाई डिवाइड इंटरचेंज होंगे, तो डिवाइड का साइन जो है मल्टीप्लिकेशन पे जाएगा। तो ये देखो दस बटा आठ फ्रैक्शन आ जाएगा या डेसिमल में आएगा, निकालो बाहर इसे। ओके, चार और आठ मल्टीप्लाई और माइनस, चार और आठ मल्टीप्लाई और माइनस, अगर इधर आठ आया तो आठ बटा बीस फिर से फ्रैक्शन बनेगा, निकालो बाहर। चार और बीस प्लस और डिवाइड, चार और बीस इंटरचेंज होंगे, प्लस और डिवाइड भी इंटरचेंज होंगे। अगर प्लस और डिवाइड इंटरचेंज होंगे तो ध्यान से देखिएगा, बीस की जगह चार आ जाएगा, प्लस की जगह डिवाइड आ जाएगा, तो चार बटा सोलह गुना आठ ये चीज़ बन जाएगी। देखो एंड वाले तीन पैरामीटर्स की बात कर रहा हूँ या तीन नंबर्स की बात कर रहा हूँ, वो क्या इक्वेशन क्रिएट करेंगे। बीस की जगह आ जाएगा चार, प्लस की जगह आ जाएगा डिवाइड का साइन, तो चार भाग सोलह गुना आठ, चार भाग सोलह मतलब चार बटा सोलह। तो ध्यान से देखिए ये जो डिनोमिनेटर वाली वैल्यू है वो एलिमिनेट हो रही है, तो ये मेरा आंसर हो सकता है। एक न्यूमरल वैल्यू तो क्रिएट हो रही है। चलो उसके बाद आते हैं हम अपने डी ऑप्शन के ऊपर। दस और बीस प्लस और मल्टीप्लाई, दस की जगह आ जाएगा बीस, बीस की जगह आ जाएगा दस, प्लस और मल्टीप्लाई इंटरचेंज हो जाएंगे, तो ये चार बटा दस फिर से फ्रैक्शन क्रिएट करेगा। तो आंसर क्या आ गया, सी ऑप्शन। चलो करके देखते हैं, तो क्या बनेगा, दस माइनस बीस प्लस का साइन, क्योंकि डिवाइड जो है वो प्लस के साथ इंटरचेंज हो रहा है, तो प्लस का साइन चार divided by sixteen, okay, multiply by eight. Solve कर लेते हैं, तो दस माइनस बीस प्लस का, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, चार बटा सोलह गुणा आठ, तो रिजल्ट कितना आ गया यहाँ पर दो डायरेक्टली। ठीक है जी, चलो ये तो आंसर ही नहीं दे रहा।
गलत ऑप्शन एलिमिनेट कर दिया हमने, फिर भी देख लेते हैं। दस माइनस चार की जगह आ गया बीस, डिवाइड की जगह चला गया प्लस, प्लस की जगह डिवाइड, ये चार भाग सोलह मल्टीप्लाई बाय एट, तो चार बटा सोलह, चार दूनी आठ, ये तो ठीक है, इसकी जगह आ गया दो, माइनस का दस प्लस का दो, माइनस का आठ आना चाहिए, तो मतलब आपका सी ऑप्शन आंसर नहीं है। देखिए हमने कोई गलती तो नहीं कर दी किसी ऑप्शन को फॉलो करते वक्त, ज़्यादा ही गर्मी लग रही है, ये तो एलिमिनेट हो गया। ठीक है, इनकी बात करते हैं फिर से, मुझे लग रहा है कहीं गलती कर दी मैंने। अगर मैं डी ऑप्शन को पुट करता यहाँ पर तो दस और बीस इंटरचेंज हुए, प्लस और मल्टीप्लाई भी इंटरचेंज हुआ, तो इधर आ गया मल्टीप्लाई। अब देखिए ध्यान से, तो बनेगा चार बटा दस गुना सोलह, ये तो फ्रैक्शन क्रिएट होगा, इसको तो साइड पे रखिए आप, ये फ्रैक्शन क्रिएट कर रहा है, ठीक है, अंडरस्टूड है। बी ऑप्शन की बात करते हैं, चार और आठ मल्टीप्लाई और माइनस, अगर इधर आठ आ गया और इधर चार आ गया, मल्टीप्लाई और माइनस इंटरचेंज होंगे, इधर मल्टीप्लाई और इधर माइनस का साइन आया, तो होगा क्या, हाँ यहाँ पर भी फ्रैक्शन देखो एलिमिनेट हो रहा था, ये शायद मैंने ऑप्ट नहीं किया क्या, ये फ्रैक्शन एलिमिनेट हो रहा है, ये वाला आंसर जो है हो सकता है आपका डिनोमिनेटर वाली वैल्यू जो है वो वैनिश हो रही है। ये देखो कैसे होगा, दस गुना आठ डिवाइडेड बाय बीस प्लस का सोलह माइनस का चार, चार आठ इंटरचेंज कर दिया और डिवाइड मल्टीप्लाई और माइनस भी इंटरचेंज कर दिया, तो ये देखो क्या बनेगा, आठ बटा बीस गुना दस, इस तरह से बनेगा। तो इसका रिजल्ट कितना आ जाएगा डायरेक्टली चार, ये देखो डायरेक्टली इधर चार लिख दूँ, प्लस सोलह माइनस का चार, माइनस चार का प्लस चार कैंसिल हो गया, रिजल्ट कितना आ गया sixteen. B option answer, got it, B जो है हमारा फाइनल आंसर बना। चलो नेक्स्ट पे आइए, कौन से दो साइंस और नंबर को इंटरचेंज किया जाना चाहिए ताकि इक्वेशन करेक्ट बने। फिर से वही बात आ रही है, देखते हैं दो सौ चौंसठ, अच्छा दो सौ चौंसठ और नौ को इंटरचेंज करते हैं, डिवाइड और माइनस को इंटरचेंज करते हैं। दो सौ चौंसठ नौ की चला जगह चला गया, दो सौ चौंसठ माइनस साठ भाग चार हो सकता है, ये देखो ये बनेगा दो सौ चौंसठ माइनस चार, सॉरी माइनस साठ भाग चार, ये एग्जैक्टली मल्टीपल है नो डाउट, बट सिर्फ इतनी ही वैल्यू से ये इसका रिजल्ट देखो कितना आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा, ऐसी चीज़ बनेगी ना। तो दो सौ चौंसठ गुना चौबीस ये चीज़ आ जाएगी आपकी यहाँ पर, दो सौ चौंसठ गुना चौबीस मतलब जो वैल्यू है आपकी बहुत ही ज़्यादा ह्यूज लेवल पे जा रही है, कितनी चली जाएगी तेरह हज़ार के करीब। तो आपका ए ऑप्शन तो आंसर हो ही नहीं सकता, हमें अप्रोक्सीमेट वैल्यू का रेफरेंस लेके चलना है।
बी ऑप्शन को पुट करते हैं, दो सौ चौंसठ और नौ को अगर इंटरचेंज कर भी देते और प्लस के साथ आपको कोई और दूसरा साइन अवेलेबल नहीं है, एक और टाइपिंग एरर आ चुका है यहाँ पर, करेक्शन करने वाला है। चलो अभी बी ऑप्शन को साइड पे रखते हैं। चार और चौबीस डिवाइड और प्लस, अगर जो दो सौ चौंसठ प्लस की जगह डिवाइड आ जाएगा चार, तो दो सौ चौंसठ चार का मल्टीपल है, मतलब ये मेरा आंसर हो सकता है। डी ऑप्शन को अगर पुट करके देखें, चार और नौ माइनस और मल्टीप्लाई, तो अगर चार आ जाएगा यहाँ पर, नौ चला जाएगा इधर, तो चार बटा साठ ये इस तरह से बनेगा, चार बटा साठ गुना चौबीस, तो ये फ्रैक्शन क्रिएट करेगा ही करेगा। आप डी ऑप्शन को एलिमिनेट कीजिए। तो सी ऑप्शन हम एक बार पुट करके देखते हैं, सी ऑप्शन को प्रायोरिटी दे देते हैं। ये ऑप्शन आपको कंप्लीट नहीं अवेलेबल, फिर भी मैं देख लूँगा। चलो पहले सी ऑप्शन के थ्रू चेक तो कर लें। चार और चौबीस को इंटरचेंज करते हैं, तो दो सौ चौंसठ प्लस की जगह डिवाइड, चार इधर आ गया, मल्टीप्लाई बाय नाइन, डिवाइड की जगह प्लस आ गया सिक्सटी, माइनस का क्या हो गया चौबीस। सॉल्व कीजिए, छः चौक चौबीस, छः चौक चौबीस गुना नौ प्लस साठ माइनस का चौबीस, ठीक है जी। तो छियासठ इंटू नाइन कितना हो गया, छियासठ गुना दस कितना हो गया छः सौ साठ, छः सौ साठ में से छियासठ माइनस करेंगे तो फाइव नाइन्टी फोर, और प्लस का कितना आ गया यहाँ पर छत्तीस, ठीक है। तो five ninety four plus thirty six, six hundred and thirty, C option जो है मेरा फाइनल आंसर, ठीक है। थोड़ा सा एडजस्ट करना यार, गर्मी बहुत है, एडजस्ट आप क्या करोगे फिलहाल, गर्मी थोड़ी ज़्यादा लगती है, क्या करें, हैंकी भी नहीं लाया आज, गलती से घर रह गया। चलो अगला क्वेश्चन पे आओ। हम्म, कौन से दो साइंस और नंबर को इंटरचेंज किया जाना चाहिए ताकि इक्वेशन जो है वो करेक्ट बने फिर से, ठीक है। चलो देखते हैं, पाँच और उनचास डिवाइड और माइनस। चलो पाँच और उनचास को अगर मैं इंटरचेंज कर भी देता हूँ तो डिवाइड का साइन देखिए कहाँ आएगा, माइनस के प्लेस पे आएगा। तो छः सौ छियासी भाग चौदह, तो ये देखना पड़ेगा छः सौ छियासी जो है वो चौदह का मल्टीपल है या नहीं। चौदह एकम चौदह, चौदह पाँच सत्तर, चौदह चौक छप्पन, छप्पन आ गया, हाँ ये मल्टीपल बनेगा। छः सौ छियासी जो है वो चौदह से एग्जैक्टली डिविजिबल है, क्योंकि माइनस किसको रिप्लेस करेगा, डिवाइड के साइन को रिप्लेस करेगा। तो ये मेरा आंसर हो सकता है, ये वैलिड है। छः सौ छियासी पाँच, छः सौ छियासी को पाँच के साथ रिप्लेस करेंगे तो चार सौ बटा छः सौ छियासी हो जाएगा, फ्रैक्शन क्रिएट होगा, बाहर निकालो। चौदह और उनचास को अगर इंटरचेंज करेंगे तो छः सौ छियासी देखेंगे उनचास का मल्टीपल है, बट बीच में डिवाइड भी तो होना चाहिए।
चौदह और उनचास इंटरचेंज हुए, मल्टीप्लाई और माइनस इंटरचेंज होंगे, तो इधर क्या बन जाएगा, चार सौ भाग पाँच हो सकता है। अगर मल्टीप्लाई और माइनस इंटरचेंज होंगे, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, चौदह की जगह उनचास भी आने वाला है, माइनस की जगह मल्टीप्लाई भी आने वाला है, तो छः सौ छियासी का उनचास गुना, तो तकरीबन आपकी तीस हज़ार के करीब वैल्यू बनेगी। हमें तो छः सौ के करीब वैल्यू चाहिए। निकालो बाहर इसे। ये देखिए चौदह और पाँच को अगर मैं इंटरचेंज कर भी देता हूँ, प्लस और मल्टीप्लाई भी इंटरचेंज होंगे, चलो प्लस मल्टीप्लाई इंटरचेंज होंगे, चौदह और पाँच इंटरचेंज होंगे, बट चार सौ भाग चौदह आ जाएगा, फ्रैक्शन क्रिएट होगा। एलिमिनेट करो, ए ऑप्शन मेरा आंसर। करते हैं क्रॉस चेक, पाँच और उनचास भाग और माइनस छः सौ छियासी डिवाइडेड बाय चौदह गुना पाँच प्लस का चार सौ माइनस कितना हो गया फोर्टी नाइन, क्योंकि पाँच और उनचास को इंटरचेंज किया और डिवाइड और माइनस को इंटरचेंज किया। चलो आगे देखिए, इसको सॉल्व करने पे कितना आएगा, चौदह चौक छप्पन, ठीक है, और नौ, ठीक है ना, हाँ ठीक है, क्योंकि चौदह को अगर पचास से गुना करूंगा मैं कितना आ जाएगा, सात सौ, सात सौ में से चौदह कम कर दो छः सौ छियासी, बिल्कुल ठीक है, into five plus four hundred minus का फोर्टी नाइन। ये देखिए कितना आ गया, पंज पाँच पच्चीस, दो सौ पैंतालीस, दो सौ पैंतालीस प्लस चार सौ कितना हो गया, छः सौ पैंतालीस माइनस का उनचास, बिल्कुल ठीक है। पंद्रह में से नौ गया छः, तेरह में से चार गया नौ, इधर आ गया पाँच, फाइव नाइन्टी सिक्स जो है हमारा फाइनल आंसर। देखो एग्जाम में आपको अप्रोच नहीं करना है, इस ऑप्शन को क्रॉस चेक नहीं करके देखना है। हाँ अगर डाउट रहे, कंफ्यूजन हो, मतलब सेटिस्फेक्शन चाहिए आपको अपने मन की, तो आप इनको क्रॉस चेक करके देख सकते हो, अदरवाइज ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप कॉन्फिडेंटली जो है बी, सी और डी ऑप्शन को एलिमिनेट कर चुके थे, क्योंकि वहां से आपके क्वेश्चन का आंसर नहीं बन पा रहा था। नेक्स्ट देखिए, अगेन वही चीज़ आ रही है, डायरेक्टली करते हैं। पैंसठ और तेरह, सॉरी पैंतालीस और तेरह इंटरचेंज होते भी हैं अगर, तो पैंतालीस पैंसठ भाग तेरह बनेगा, मल्टीपल है मतलब मेरा आंसर हो सकता है। पैंसठ और तेरह मल्टीप्लाई और प्लस, अगर पैंसठ और तेरह इंटरचेंज होंगे तो तेरह भाग पैंतालीस हो जाएगा और मल्टीप्लाई उधर खिसक जाएगा बेचारा, तो तेरह बटा पैंतालीस फ्रैक्शन क्रिएट होगा, निकालो बाहर। पैंतालीस और इक्कीस अगर इंटरचेंज होंगे तो पैंसठ बटा इक्कीस फ्रैक्शन आ जाएगा, निकालो बाहर, ठीक है, और मल्टीप्लाई उधर चला जाएगा तो पैंसठ बटा इक्कीस बनेगा ना, फ्रैक्शन बन जाएगा। पैंतालीस और तेरह हो सकता है, माइनस और प्लस ये भी हो सकते हैं। तो वही बात आती है, या तो आपका ए ऑप्शन आंसर है या तो डी ऑप्शन आंसर है। अब देखो दोनों में कॉमन चीज़ को उठा लो, जैसे कि था यहाँ पर तेरह मल्टी सॉरी पैंतालीस और तेरह तो इंटरचेंज हो रहे हैं ना, डिवाइड तो कहीं भी नहीं जा रहा भाग के। तो यहाँ पर मैं इक्वेशन को कैसे लिखूंगा अभी तक के लिए, पैंतालीस डैश पैंसठ भाग तेरह, क्योंकि पैंतालीस और तेरह इंटरचेंज हो चुके हैं, डैश ट्वेंटी वन डैश टू। इसको हम क्या लिख सकते हैं, पैंतालीस पैंसठ और तेरह कितना हो गया, पाँच, ये इक्कीस और ये दो। अब सुनिएगा ध्यान से, आगे क्या कर सकते हो आप, देखो ध्यान से, हमें रिजल्ट पे फोकस करना है। रिजल्ट क्या है, 82, ठीक है। अभी तक के लिए डिवाइड का साइन फिक्स था, चाहे मैं ए ऑप्शन वाली चेंजेस उठाता चाहे मैं डी ऑप्शन वाली चेंजेस उठाता, ठीक है। या तो मल्टीप्लाई और प्लस इंटरचेंज होंगे या माइनस और प्लस इंटरचेंज होंगे, दो ही चीज़ें हैं। तो फॉर श्योर यहाँ पर माइनस तो रहने नहीं वाला, नहीं रह सकता है, मल्टीप्लाई और प्लस भी तो इंटरचेंज हो सकते हैं। तो ये देखो हम टारगेट करते हैं 82 को, मुझे 82 बनाना है। अब देखो 82 बनेगा कैसे, अगर मैं 45 में 5 कम कर दूं, 40, 40 में कितना जोड़ा जाए, 42। ये देखो हो गया खत्म किस्सा। 45 में 5 कम कर दो 40 हो गया, 40 में क्या जोड़ा जाए, 42, तभी 82 बनेगा। मतलब कि यहाँ पर प्लस और मल्टीप्लाई इंटरचेंज होंगे, मल्टीप्लाई इधर होना चाहिए 21 और 2 के बीच में, 45 और 21 के बीच में प्लस का साइन होना चाहिए। ए ऑप्शन आंसर, ठीक है। चेक कर लो, ये प्लस और मल्टीप्लाई इंटरचेंज हुए हैं तभी हमारी इक्वेशन का डायरेक्ट रिजल्ट आ पा रहा है ना। तो ये हिट एंड ट्रायल भी आप अप्लाई कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि इंटरचेंज ही करना है। ऐसी चीज़ें मैं आपको पहले भी कन्वे कर चुका हूँ, अगर आप स्टार्टिंग से ही सेशन को गो थ्रू कर रहे हैं, ये मैं स्टार्टिंग में आपको कन्वे कर चुका हूँ चीज़ें, ठीक है। बस कैलकुलेशंस पे होल्ड बना के चलिए, मैं बार बार एक ही बात बोल रहा हूँ। नेक्स्ट <clears throat> नंबर और साइन को ही इंटरचेंज। देखो मैं बार बार ये इक्वेशन क्यों पढ़ रहा हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको डिजिट्स भी दिए जा सकते हैं। मैं बस ये देखता हूँ इंटरचेंज किसको करना है, नंबर्स को करना है या डिजिट्स को करना है, तो वहाँ नंबर्स को करना है। सात और अट्ठाईस मल्टीप्लाई और डिवाइड, अगर सात और अट्ठाईस इंटरचेंज हो जाएंगे, मल्टीप्लाई की जगह क्या आ जाएगा, डिवाइड का साइन आ जाएगा। तो इक्वेशन क्या बनेगी, अट्ठाईस भाग दस गुना पाँच, फ्रैक्शन जो है वो नहीं क्रिएट होगा, क्योंकि इक्वेशन क्या बनेगी, अट्ठाईस भाग दस गुना पाँच, इस तरह से हो जाएगा। तो अट्ठाईस बटा दस, ये पाँच जो है वो दस को वैनिश कर देगा, ठीक है। पाँच बटा दस कितना हो जाएगा, दो, डिनोमिनेटर में दो आया तो अट्ठाईस जो है वो दो से डिवाइड हो जाएगा, मतलब पहला ऑप्शन आपका आंसर हो सकता है, फ्रैक्शन क्रिएट ही नहीं हो रही। दूसरा ऑप्शन ऑप्ट करके देखते हैं, पाँच और दस प्लस और डिवाइड, अगर पाँच दस इंटरचेंज होंगे तो प्लस की जगह क्या आ जाएगा, डिवाइड, तो अट्ठाईस बटा सात, फ्रैक्शन नहीं क्रिएट होगा, अट्ठाईस सात का एग्जैक्टली मल्टीपल है, तो मतलब बी ऑप्शन भी आंसर हो सकता है। अब देखो ये कैलकुलेटिव हो रहा है ना थोड़ा, पहले वो फ्रैक्शन क्रिएट कर रहा था, फिर फ्रैक्शन वाले में जो डिनोमिनेटर के वैल्यू है वो बाद में जाके जब दूसरे नंबर के साथ मल्टीप्लाई होके तब वो डिनोमिनेटर वाली वैल्यू वैनिश हो रही थी, तो ये थोड़ा कैलकुलेटिव जा रहा है क्वेश्चन, ये डायरेक्ट जा रहा है, एग्जैक्टली डिविजिबल है, ठीक है। तो हम पहले इसे ऑप्ट करेंगे। अगर हमारे पास बहुत से ऑप्शन पेंडिंग है ना, कि सपोज मुझे ए और बी दोनों को चेक करके देखना है, तो मैं पहले बी ऑप्शन को ऑप्ट करूंगा। सी ऑप्शन के ऊपर आते हैं, पाँच और बीस इंटरचेंज होगा, माइनस और डिवाइड इंटरचेंज होगा। अगर पाँच और बीस इंटरचेंज करते हैं तो माइनस की जगह डिवाइड आ जाता है, तो बीस भाग पाँच, ठीक है, बीस क्या होगा, भाग पाँच होगा। ये भी मेरे क्वेश्चन का आंसर हो सकता है। समझ आ रही है बात? अब मल्टीप्लीकेशन आ रही है दस और सात में, हो सकता है आंसर हो सकता है, बट रिजल्ट दस नहीं क्रिएट करेगा। रीजन बीइंग, ये देखो बीस भाग पाँच अगर मैं इमेजिन कर भी लेता हूं तो कितना आ गया इनका रिजल्ट, चार आ जाएगा। अगर इधर बीस भाग पाँच आ जाता है तो चार आ गया, और इधर कौन सा साइन आएगा, माइनस का, ठीक है। तो ये हो गया सत्तर, सत्तर और अट्ठाईस कितना हो गया, नाइन्टी एट, नाइन्टी एट में कितना चार कम करेंगे तो सी ऑप्शन बाहर निकालो, ये आपका एग्जैक्ट रिजल्ट डिटरमिन होने ही नहीं देगा, ठीक है। साथ के साथ सिंप्लीफाई हो रहा था, पैरेलली मैंने कैलकुलेट कर लिया। दस और बीस मल्टीप्लाई और प्लस, अगर दस और बीस इंटरचेंज होंगे, मल्टीप्लाई और प्लस इंटरचेंज होंगे, तो देखिए क्या इंपैक्ट पड़ेगा इक्वेशन के ऊपर। बीस यहाँ आ गया, भाग पाँच हो सकता है, तो मेरा ए बी और डी तीनों में आंसर हो सकता है। तो मैंने क्या कहा था, जहाँ कॉम्प्लिकेशंस ना आए उसको अवॉइड करके दूसरा ऑप्शन उठा लो। तो मैं बी ऑप्शन को पहले प्रायोरिटी देना चाहता हूँ। तो यहाँ पर क्या बनेगा, अट्ठाईस भाग सात गुना पाँच, डिवाइड की जगह आ जाएगा प्लस, पाँच की जगह आ जाएगा दस, माइनस का बीस। चलो सॉल्व कर लें, ये कितना हो गया चार, चार को पाँच से गुना करो बीस, बीस प्लस दस माइनस का बीस, देखो आया ना वही बात, दस जो है हमें फाइनल रिजल्ट चाहिए था, बी ऑप्शन आंसर। ये कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट कर रहे थे, ये तो कर रहा था, इसका मैंने इतना ज़्यादा डेप्थ में देखा नहीं, क्योंकि यहाँ से क्या है डिवाइड का साइन जो है डिनोमिनेटर की कोई वैल्यू दे रहा था, बट वो डिनोमिनेटर वाली वैल्यू जो है साथ किसी दूसरे नंबर के साथ मल्टीप्लाई होके वो उसको वैनिश और कर रहा था, तो थोड़ा कॉम्प्लेक्स टाइप में कैलकुलेशन जा रही थी वर्बली, ये डायरेक्ट सोल्व हो रहा था, इसलिए मैंने इसी को ऑप्ट कर लिया पहले। एग्जाम में आप भी ऐसे अप्रोच लगा सकते हो, बेझिझक होगे, टेंशन नहीं लेनी है। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर भी साइंस और नंबर को ही इंटरचेंज करना है। चलो बारह और चार माइनस और मल्टीप्लाई, बारह और चार इंटरचेंज होंगे, माइनस मल्टीप्लाई जो है माइनस की जगह चला जाएगा, तो चार सौ छप्पन का पैंतालीस गुना हो जाएगा, बहुत ह्यूज वैल्यू हमें आ जाएगा रिजल्ट। एलिमिनेट करो, अठहत्तर और चार सौ छप्पन, अठहत्तर की जगह आ गया चार सौ छप्पन, डिवाइड और मल्टीप्लाई इंटरचेंज होंगे। अगर डिवाइड मल्टीप्लाई इंटरचेंज होते भी हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो पैंतालीस भाग बारह गुना चार इस तरह से बनेगा, पैंतालीस भाग बारह गुना चार, तो क्या होगा पैंतालीस बटा बारह गुना चार। ये देखो फ्रैक्शन जो है एलिमिनेट हो रही है आपकी, मतलब डिनोमिनेटर वाली वैल्यू जो है वो खत्म हो रही है। एग्जैक्ट फिगर में रिजल्ट आ सकता है, मतलब मेरा बी ऑप्शन जो है वो आंसर हो सकता है, ठीक है। तो वो होल्ड पे रखना पड़ेगा। रिमेनिंग ऑप्शन देखते हैं, पैंतालीस और बारह प्लस और डिवाइड, अगर प्लस की जगह डिवाइड आ जाएगा तो अठहत्तर भाग चार सौ छप्पन, अठहत्तर भाग चार सौ छप्पन, अगर मैं एक सेकंड के लिए मानता हूँ चार सौ छप्पन अठहत्तर का मल्टीपल है अभी सही, तो ये फ्रैक्शन पक्का क्रिएट करेगा क्योंकि बीच में तो माइनस का साइन रहेगा ही रहेगा। एलिमिनेट करो। चार सौ छप्पन और पैंतालीस अगर इंटरचेंज होते हैं, डिवाइड और माइनस भी इंटरचेंज होंगे, तो होगा क्या, चार सौ छप्पन भाग पैंतालीस, सॉरी नहीं, पैंतालीस भाग चार सौ छप्पन, फिर से क्या होगा, एक फ्रैक्शन क्रिएट करेगा, तो इसे भी अवॉइड करके चलो, ठीक है। अवॉइड करना है अभी, एलिमिनेट नहीं करना, क्योंकि बटे में चार सौ छप्पन आएगा तो मल्टीप्लाई बारह, क्या पता वो एलिमिनेट कर दे, वैसे फ्रैक्शन ही क्रिएट होगा, बट फिर भी हम होल्ड पे रख के चलते हैं, तो कहीं ना कहीं चांसेस हैं कि बी ऑप्शन आंसर हो सकता है। इसको अप्लाई करके देखते हैं, तो चार सौ छप्पन प्लस अठहत्तर माइनस का पैंतालीस डिवाइडेड बाय चार मल्टीप्लाई बाय बारह, यही बनेगा, सॉरी चार और बारह क्योंकि इंटरचेंज किया, ये बनेगा पैंतालीस भाग बारह गुना चार, ये होगा। इंटरचेंजेस अप्लाई कर दी, इनको प्लस कर दो यहीं पर ही, तो आठ और छः चौदह, सात पाँच बारह और एक तेरह, पाँच सौ चौंतीस माइनस पैंतालीस भाग बारह गुना चार, ये चीज़ बनी। तो इसका रिजल्ट कितना आ गया डायरेक्टली, पंद्रह लिख दो, तो पाँच सौ चौंतीस में से पंद्रह कम करो, पाँच सौ उन्नीस है जी, बिल्कुल है, ये देखो आंसर आ गया B option directly. Next, signs and number को इंटरचेंज करना है, कौन सी इक्वेशन करेक्ट बनेगी, ठीक है। तो ये चेंजेस आपको हर एक ऑप्शन में अप्लाई करनी है, टाइम कंज्यूमिंग है, फर्स्ट राउंड में ऐसे क्वेश्चन को आप स्किप कर सकते हो, अटेम्प्ट मत करना, ठीक है। डी ऑप्शन से उठाना शुरू करते हैं, नौ और छः भी इंटरचेंज होंगे, मल्टीप्लाई और प्लस भी इंटरचेंज होगा। लो, ये पहला डी ऑप्शन को मैंने इंटरचेंजेस में अप्लाई कर दिया, नौ और छः इंटरचेंज हुए, मल्टीप्लाई और प्लस भी इंटरचेंज हो गया, तो आगे सॉल्व कर लीजिए। छः प्लस अट्ठाईस लिख दूँ, चार बटा एक एक ही होगा, ये अट्ठाईस हो गया माइनस का नौ, नहीं ये गलत है, हमें देखते हैं कौन सा करेक्ट बनेगा, ठीक है। तो इससे तो आंसर आया ही नहीं। चलो सी ऑप्शन को ऑप्ट करते हैं, सी ऑप्शन की बात करते हैं, नौ और छः मल्टीप्लाई और प्लस, ओके फ्रैक्शन क्रिएट होगा, निकालो इसे भी बाहर, क्योंकि चार बटा छः फ्रैक्शन बन रहा है ना, देखिए डन। चलो बी ऑप्शन के ऊपर आते हैं, नौ और छः मल्टीप्लाई और प्लस।
ये देखते हैं, ये आंसर हो सकता है। नौ और आठ, मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ यहाँ पर। नौ और आठ कितना हो गया? सत्रह माइनस छः बटा तीन कितना हो गया? दो, पाँच दूनी दस, तो सत्रह माइनस दस सात होना चाहिए। ये भी ख़त्म, फिर ये आंसर। चलो अप्लाई कर देखना है तो देख सकते हो। ए ऑप्शन में यही चेंजेस अप्लाई करके देखने वाला हूँ मैं। नौ और छः मल्टीप्लाई और प्लस, तो सात प्लस नौ डिवाइड बाय तीन मल्टीप्लाई बाय सिक्स माइनस का आठ, तो सात प्लस ये कितना हो गया? नौ बटा तीन, तीन, तीन गुना छः अठारह, माइनस का आठ, ठीक है, अठारह माइनस आठ दस, दस और सात सत्रह, बिल्कुल ठीक है। बताओ जो ए ऑप्शन को पहले चूज करेगा उसकी तो लॉटरी निकल गई, ए ऑप्शन ही आंसर, बाकी धरे के धरे रह जाएंगे सारे, ठीक है। तो वो फिक्स्ड रूल नहीं है जो मैं स्टार्टिंग से बोलता आ रहा हूँ कि सी और डी को पहले ऑप्ट कर लो वही आंसर हो जाएगा, बट ऐसा नहीं है, ए भी हो सकता है। चॉइस इज ऑल योर्स, आप सी डी देखना चाहते हैं तो कर सकते हैं, बाकी किस्मत। ओके यस, चेंजेस तो करके देखना पड़ेगा, कोई ऑल्टरनेट नहीं है। मैं भी ऐसे ही करूंगा एग्जाम में। आगे यहाँ पर भी कौन सी करेक्ट है उसको देखना है, विल बी करेक्ट, कौन सा करेक्ट होगा, सही होगा वो चूज करना है। चलो आइए, plus minus two and four, plus और माइनस टू और फोर अप्लाई करके देखते हैं। डी ऑप्शन से ही शुरू करते हैं, कोई दिक्कत नहीं, हम उसी चीज़ को कंसीडर करके चलेंगे। तो होगा टू और फोर प्लस और माइनस सात प्लस आठ डिवाइडेड बाय चार माइनस सोलह गुना दो, प्लस माइनस हो गया, टू फोर भी हो गया, तो सात प्लस दो माइनस बत्तीस, माइनस में आ रहा है रिजल्ट, बिल्कुल नहीं, डी ऑप्शन कैंसिल। चलो सी ऑप्शन की बात करते हैं, प्लस माइनस टू और फोर, सात गुना दो प्लस चार डिवाइडेड बाय वन माइनस पाँच, सात दूनी चौदह प्लस चार माइनस का पाँच, चौदह में से एक कम किया तेरह, सी ऑप्शन आंसर। हम उसी चीज़ पे पकड़ बना के चलेंगे भाई, सी और डी को ही पहले प्रायोरिटी देंगे। देखो नेक्स्ट कौन सी इक्वेशन करेक्ट बने, यहाँ पर भी करेक्ट ही ढूंढना है, प्लस मल्टीप्लाई वन और टू, सी से शुरू कर लो या पहले डी देख लो, दैट्स अप टू यू। एक दो प्लस और मल्टीप्लाई, प्लस तीन माइनस का चार डिवाइडेड बाय एक प्लस का दो, sorry multiply by two, multiply और प्लस इंटरचेंज होंगे ना, तो आठ और तीन ग्यारह माइनस ये क्या हो जाएगा चार दूनी आठ, तो ग्यारह में से आठ गया तीन, लकीली सी ऑप्शन ही आंसर आ गया। हमें कौन सा सही है वो चूज करना था ना, तो सी ऑप्शन से ही हमें क्वेश्चन का आंसर मिला। नेक्स्ट, हाँ ये देखिए, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, कब आ रखा है 2020 CGL Tier 1 3 मार्च 2020 पहली शिफ्ट का क्वेश्चन। कहता है इन द फॉलोइंग इक्वेशंस, आपको चार समीकरण दिए गए हैं, अगर plus is interchange with minus, अगर प्लस को माइनस के साथ इंटरचेंज कर दें और छः को इंटरचेंज कर दें सात के साथ, तो कौन सी इक्वेशन जो है वो करेक्ट होगी, सही होगी, कौन सा समीकरण सही माना जाएगा। तो ये चेंजेस आपको अप्लाई करके ही देखनी पड़ेंगी, क्योंकि यहाँ पर डिजिट्स की बात हो रही है, छः को सात के साथ इंटरचेंज करना है और प्लस को माइनस के साथ। थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, फर्स्ट राउंड में स्किप कर सकते हो। ओके, चलो सी और डी में से डी ऑप्शन पहले चूज कर लो। मैं पहले डी में चेंजेस कर रहा हूँ। छः सात के साथ होगा, प्लस माइनस के साथ होगा। छः सात के साथ इंटरचेंज हो गया, प्लस माइनस के साथ इंटरचेंज होगा। ये बनेगा, देखो छः को सात के साथ इंटरचेंज करना है, प्लस को माइनस के साथ, और प्लस माइनस ही है, डिवीजन का साइन नहीं है कि फ्रैक्शन बन रहा हो हम उसे एलिमिनेट कर दें, ऐसा नहीं है। अच्छा लेवल का क्वेश्चन था ये। चलो देखो ये अड़सठ प्लस एक बन जाएगा, सिक्सटी नाइन होना चाहिए आंसर, ये एलिमिनेट, इधर फिफ्टी नाइन गिवन है। इधर आ जाइए, ये क्या होगा, बहत्तर प्लस प्लस और माइनस इंटरचेंज होंगे, ये छिहत्तर बन जाएगा, छः और सात इंटरचेंज होंगे, माइनस का सतासठ बन जाएगा। इधर देखिए बहत छिहत्तर में से सतासठ माइनस कर दो तो कितना हो जाएगा, नौ, बहत्तर सॉरी छिहत्तर में से, या ऐसे कर लें, छः और दो आठ, आठ में सात, इक्यासी होना चाहिए, ये गलत है, इधर तिरासी गिवन है। बी ऑप्शन पे आते हैं, क्या बनेगा, sixty seven plus sixty five plus sixty six, छः को सात के साथ इंटरचेंज किया, प्लस को माइनस के साथ इंटरचेंज किया, सॉरी माइनस का, इधर माइनस आएगा, प्लस माइनस के साथ होगा ना। ये देखो पैंसठ में छियासठ माइनस का एक, तो माइनस का छियासठ होना चाहिए, उधर फिफ्टी सिक्स गिवन है। छिहत्तर प्लस सतासठ माइनस फोर्टी थ्री, इधर देखिए सात और छः तेरह, छः और सात तेरह और एक चौदह, लो भाई लौट के बुद्धू घर को आए। ए ऑप्शन के ऊपर आंसर, ए ऑप्शन में ये चेंजेस अप्लाई किया तो जाके सही बना, बताओ। चलो जी, मुझे लगता है एग्जामिनर ने मेरी ये अप्रोच सुन ली होगी किसी ना किसी दिन, तभी तो वो ए ऑप्शन में आंसर देने लग गया, नहीं तो पहले ऐसा नहीं होता था। हाँ, which of the following order of numbers will make the below equation correct. हाँ, मुझे क्या है यहाँ पर बीच में क्या देखना है, सीक्वेंस चेक करना है कि कौन से साइंस का सीक्वेंस जो है इक्वेशन को करेक्ट बनाएगा। मतलब आपको नंबर्स तो दिए गए हैं, जरूरी नहीं है यही साइन का सीक्वेंस करेक्ट है। बेसिकली नंबर का सीक्वेंस तो सेम है, ये वाला देखो नंबर और साइंस का सीक्वेंस आपको देखना है कि मल्टीप्लाई माइनस डिवाइड और प्लस, साइंस का सीक्वेंस सेम है, नंबर्स का सीक्वेंस सेम नहीं है। तो आप बट आपको रिजल्ट कितना चाहिए, अठहत्तर चाहिए। यहां से आप अप्रोच में ले सकते हो, ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हो। अठारह बटा छः वैलिड है, अठारह बटा छः वैलिड है, छत्तीस बटा अठारह वैलिड है, मल्टीपल है ना, फ्रैक्शन नहीं क्रिएट हो रहा, छत्तीस बटा दो वैलिड है। ठीक है जी, चलो फिर क्या करें, हम शुरू कर लेते हैं फिर डी ऑप्शन के साथ ही। तो बस इक्वेशन को सॉल्व करो, तो क्या बनेगा ये, नब्बे माइनस अठारह प्लस छः, नब्बे और छः छियानवे माइनस अठारह, तो कितना आ गया सेवेंटी एट। लो भाई लकीली इस बार डी ऑप्शन ही आंसर बन गया। ठीक है जी, बस कुछ नहीं करना था, इक्वेशन देखनी थी हर ऑप्शन में से कौन सी इक्वेशन करेक्ट है। बस ये कंफ्यूज करने के लिए आपको एक इक्वेशन दी गई है। सिंपली इसे ना दे के ऐसे भी बोला जा सकता था कौन सी इक्वेशन करेक्ट है, बट उसमें इक्वेट करके कोई ना कोई वैल्यू दी जाएगी। बट यहाँ पर क्या है, इक्वेट करके वैल्यू आपको ऑलरेडी दी गई है कि रिजल्ट अठहत्तर बनना चाहिए। इक्वल टू से पहले जो भी साइंस और नंबर्स का सीक्वेंस रहेगा वो आपको ऑप्शन के थ्रू चूज करना था। दैट्स इट. चलो भी, ये दो हज़ार बीस में आए हुए क्वेश्चन है सीजीएल के, ठीक है, बीच में मेंशन नहीं है बट आए हुए हैं, आप क्रॉस चेक कर सकते हो, गूगल पे डाल लेना क्वेश्चन, डायरेक्टली निकल आएगा कौन सी शिफ्ट का क्वेश्चन था, और काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन है ये। अब यहाँ पर क्या है, दो दो नंबर्स के पेयर्स दिए गए हैं, कौन से दो नंबर्स के पेयर्स जो हैं आपस में इंटरचेंज करें ताकि इक्वेशन जो है वो बैलेंस हो। बैलेंस हो मतलब यहाँ पर आपको इक्वल टू का साइन फिगर आउट हो रहा होगा, लेफ्ट हैंड साइड जो है वो राइट हैंड साइड के इक्वल होनी चाहिए। अब देखिए ध्यान से, वही चीज़ है, कुछ खास डिफरेंस नहीं है, सेम अप्रोच के साथ सॉल्व करेंगे। दो सौ चौरासी और तीन सौ छब्बीस, अगर दो सौ चौरासी की जगह तीन सौ छब्बीस आ भी जाता है और छः और चार भी इंटरचेंज हो जाते हैं, तो देखिए ध्यान से तीन सौ छब्बीस जो है वो चार का मल्टीपल नहीं होगा, क्योंकि छः की जगह क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा, इधर तीन सौ छब्बीस आएगा तो तीन सौ छब्बीस चार का मल्टीपल नहीं है। कैसे पता चला? फोर का डिविजिबिलिटी रूल, तीन सौ छब्बीस के आखिरी दो डिजिट हैं छब्बीस, क्या छब्बीस चार के टेबल पे आता है? बिल्कुल भी नहीं, तो तीन सौ छब्बीस भी चार के टेबल पे नहीं आएगा, निकालो बाहर, फ्रैक्शन क्रिएट कर देगा। दूसरा, अब ये फ्रैक्शन क्रिएट हो भी सकता है, क्या पता फिर बैलेंस हो जाए, आपके मन में भी यही आ रहा होगा, तो आप अप्लाई करके देखो इधर, यहाँ पर कोई फ्रैक्शन क्रिएट हो रहा है, इधर तो डिवाइडेड बाय का साइन ही नहीं है भाई। आपके मन में ये आ सकता है ना, क्या पता इधर भी फ्रैक्शन क्रिएट होता हो, यहाँ पर भी फ्रैक्शन क्रिएट होता हो, ये आ सकता है आपके मन में, ठीक है। बट यहाँ पर तो साइन डिवाइडेड बाय का है ही नहीं, जब तक भाग का साइन नहीं है तब तक फ्रैक्शन कहाँ से क्रिएट होगी, समझ में आ गई ना। छः और चार सत्ताईस और तीस, छः चार के साथ इंटरचेंज हो सकता है, दो सौ चौरासी जो है वो चार का मल्टीपल है, सत्ताईस और तीस भी इंटरचेंज हो सकते हैं, मतलब ये मेरे क्वेश्चन का आंसर हो सकता है। गॉट इट। तीन सौ छब्बीस एक सौ तिरसठ का डबल है, ये भी वैलिड है, तो ये मेरा आंसर हो सकता है। आगे देखिए दो सौ चौरासी और एक सौ चवालीस, दो सौ चौरासी की जगह एक सौ चवालीस आ जाएगा, पच्चीस और तीस इंटरचेंज हो जाएंगे, तो ये भी हो सकता है, फिर वैलिड है। दो सौ चौरासी की जगह एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस छः का मल्टीपल है, ये मेरा आंसर हो सकता है। इधर आ जाइए एक सौ पच्चीस और एक सौ तिरसठ अगर इंटरचेंज हो भी जाते हैं, बट तीन सौ छब्बीस भाग एक सौ पच्चीस एक फ्रैक्शन बन जाएगी, निकालो बाहर, तो बी और सी में से ऑप्ट कर लो, कोई एक ऑप्शन, सी ऑप्ट कर लेते हैं। तो दो सौ चौरासी की जगह यहाँ पर क्या आ जाएगा एक सौ चवालीस, और एक सौ चवालीस का जगह क्या आ जाएगा दो सौ चौरासी। थोड़ा कैलकुलेटिव हो जाएगा बट दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आपको कॉम्प्लेक्स लगे, कैलकुलेटिव लगे तो स्किप कर दो, लास्ट में जाके अटेम्प्ट कर लेना। तो एक सौ छियालीस को, सॉरी एक सौ चवालीस को छः से डिवाइड करते हैं, छः दूनी बारह, छः चौक चौबीस, यही बनेगा, ठीक है। प्लस टू एट्टी फोर को फोर से गुणा करना है, ठीक है। टू एट्टी फोर को किससे गुना करना है, चार से। कैसे करना है, पहले दो सौ को चार से करो आठ सौ, फिर अस्सी को चार से करो तीन सौ बीस, फिर चार को चार से करो सोलह, ये आंसर आ गया ग्यारह सौ छत्तीस डायरेक्टली। मैथ वाले सर से सीखना कैलकुलेशंस, मुझे तो ऐसे आती हैं। माइनस तीन सौ छब्बीस बटा एक सौ तिरसठ कितना हो गया, दो, दो गुना एक सौ पच्चीस, मतलब कि दो सौ पचास डायरेक्टली लिख दो, इज इक्वल टू. अब सी ऑप्शन को पहले ऑप्ट किया, पच्चीस और तीस इंटरचेंज होंगे। अगर पच्चीस और तीस इंटरचेंज होंगे, ये देखो, तो सत्ताईस गुना तीस कितना हो गया आठ सौ दस, तीस की जगह आ गया पच्चीस, प्लस कितना हो जाएगा, डायरेक्टली लिख रहा हूँ सौ, तीस की जगह पच्चीस आ गया, पच्चीस गुना चार कितना हो गया सौ। इसको ऑप्ट करो। अब ध्यान से देखिए, यूनिट प्लेस जीरो भी बन रहा है, उधर भी जीरो है, ये देखो छः चार दस, जीरो में से जीरो कम करो जीरो ही होगा। तो यहाँ से देखिए कैलकुलेशंस कर लेते हैं, छत्तीस और चौबीस कितना हो गया साठ, मतलब ये हो गया ग्यारह सौ साठ माइनस का ढाई सौ, तो कितना हो गया नौ सौ दस। तो ये भी तो देखो नौ सौ दस ही बन रहा है, तो left hand side right hand side के इक्वल हो चुकी है, आंसर आ गया सी ऑप्शन। समझ आ गया। बी भी हो सकता, अगर बी हो सकता था तो बी को चूज कर लेते, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट इससे अगर आंसर नहीं आता तो सी ऑप्शन आंसर हो जाता। मतलब दोनों में से एक ऑप्ट करना था, रिमेनिंग ए और डी को हम एलिमिनेट कर चुके थे। अगला देखिए, इसी तरह कैलकुलेटिव लगेगा क्योंकि वैल्यूज बहुत ज़्यादा हैं, बट घबराने वाली बात नहीं है, इजीली सॉल्व करेंगे। तीन सौ छियानवे और सात सौ बहत्तर को अगर इंटरचेंज कर भी दें तो सात सौ बहत्तर जो है वो चार का मल्टीपल होगा, वहाँ सोलह और साठ इंटरचेंज हो जाएंगे, तो मेरा ये आंसर हो सकता है। चार और पाँच, दो और आठ, अगर चार और पाँच इंटरचेंज करेंगे तो तीन सौ छियानवे पाँच का मल्टीपल नहीं है, फ्रैक्शन क्रिएट करेगा। तो अगर फ्रैक्शन लेफ्ट हैंड साइड पे क्रिएट होगी तो इधर क्रिएट होने के लिए फ्रैक्शन को एक डिवाइडेड बाय का साइन चाहिए था, निकालो बाहर। दो सौ सत्तावन और double seven two, double seven two और टू फिफ्टी सेवन इंटरचेंज कर लेते हैं, बट तीन सौ छियानवे और नौ सौ चवालीस भी इंटरचेंज होंगे, तो नौ सौ चवालीस आ जाएगा इधर, ठीक है। तो नौ सौ चवालीस चार का मल्टीपल है नो डाउट, बट दो सौ सत्तावन और डबल सेवन टू अगर इंटरचेंज हो भी जाते हैं तो ये डबल सेवन टू यहाँ पर आया, मैं इसे मान के चलता हूँ सात सौ सत्तर, ये मान के चलते हैं। तो वैल्यू पता है कितनी बनेगी? सात सौ सत्तर गुना पाँच, मल्टीप्लाई करो कितना हो जाएगा, सात सौ सत्तर का पाँच गुना, मतलब चार हज़ार के करीब आपकी यहाँ पर वैल्यू जाएगी। ठीक है, अगर चार हज़ार के करीब यहाँ पर वैल्यू चली भी जाती है तो उसमें से लिमिटेड वैल्यू ही ऐड और सब्ट्रैक्ट होगी। मैं कहता हूँ हद मार के हज़ार हो जाएगी, तो भी तकरीबन आपका पच्चीस सौ से तीन हज़ार के बीच यहाँ पर एग्जैक्ट आंसर आएगा। दो हज़ार मान लो बेयर मिनिमम, यही होगा। सी ऑप्शन की बात कर रहा हूँ, बट यहाँ पर देखो क्या बनेगा, बत्तीस और चार सौ अस्सी, सिर्फ पाँच सौ के करीब। ये मैं मान के चलता हूँ, चलो दो हज़ार तो आंसर आएगा, बट वो है देखो कितना, पाँच सौ अस्सी, पाँच सौ के करीब, तो ये भी आंसर नहीं आ रहा। अप्रोक्सीमेशन लेके चलना है, रेफरेंस लेना है वैल्यूज़ का। तीन सौ छियानवे सात सौ बहत्तर, तीन सौ छियानवे सात सौ बहत्तर, कुछ नहीं है, इन दोनों ऑप्शन को ऑप्ट करके देख लो। जो कॉमन चेंजेस हैं वो अप्लाई करो। इधर सोलह साठ के साथ हो रहा है इंटरचेंज, इधर सोलह आठ के साथ। मैं पहले इसे सॉल्व कर लेता हूँ, फिर अकॉर्डिंगली हम वहाँ पर हिट एंड ट्रायल अप्लाई कर देंगे। इधर सॉल्व करके देखो, तीन सौ छियानवे सात सौ बहत्तर के साथ इंटरचेंज होगा, तो इधर आ गया सात सौ बहत्तर, इधर आ गया तीन सौ छियानवे। ठीक है जी, चलो करो सॉल्व। ये कितना आ जाएगा, चार, ठीक है, नौ चौक छत्तीस, चार तीन बारह, प्लस तीन सौ छियानवे माइनस का टू फिफ्टी सेवन इंटू फाइव करना है। वही बात आती है, कैसे करेंगे, पहले दो सौ को पाँच से करो, हज़ार आ गया, पचास को पाँच से करो ढाई सौ आ गया, सात को पाँच से करो पैंतीस आ गया। तो ये हमारा फाइनल आंसर two fifty seven into five मतलब कि बारह सौ पिचासी प्लस का नाइन डबल फोर। ओ भाई क्या खतरनाक कैलकुलेशंस आ गई हैं। चलो कोई नहीं, छः और चार दस, ठीक है, अगर ऐसे करना है ऐसे कर लो, नहीं तो एक चीज़ काम करो, ये सौ है, ये तीन सौ है, ये नौ सौ है, नौ सौ और सौ कितना हो गया हज़ार, प्लस तीन सौ कितना हो गया तेरह सौ। ठीक है, उसके बाद टेंस प्लेस उठा लो, ये नब्बे है और ये भी नब्बे है, नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी प्लस चालीस कितना हो गया दो सौ बीस। यूनिट प्लेस उठा लो, तीन और छः नौ, नौ और चार कितना हो गया तेरह। मैंने सभी को ऐड कर दिया, ये इसे, इसे और इसे। ठीक है जी, तो कितना आ गया तीन तीन पाँच और एक, पंद्रह सौ तैंतीस माइनस बारह सौ पिचासी, तेरह में पाँच कम करो, ये माइनस करो, ये ऐड हो रहे थे, तेरह में पाँच कम करो आठ, बारह में आठ कम करो चार, चार में दो कम करो कितना हो जाएगा दो, तो टू फोर्टी एट यहाँ पर बना। अब अगर इधर टू फोर्टी एट है तो इज इक्वल टू यहाँ का रिजल्ट भी टू फोर्टी एट बनना चाहिए। अब डिपेंड करेगा सोलह को साठ के साथ इंटरचेंज करेंगे या सोलह को आठ के साथ। अगर मैं सोलह को आठ से इंटरचेंज करता भी हूँ तो आठ की जगह सोलह आ गया, तो सोलह को साठ से गुना करेंगे नौ सौ साठ में कुछ जुड़ जाएगा और।
तो साढ़े नौ सौ से ऊपर वैल्यू है, बट इधर कितनी बन रही है, टू फोर्टी एट वैल्यू बन रही है। तो मतलब सोलह और साठ ही इंटरचेंज होंगे, सोलह और आठ नहीं होंगे। तो फिर ए ऑप्शन ऑप्ट करना पड़ेगा अभी तक के लिए। सोलह और आठ साठ इंटरचेंज करेंगे, देखो साठ गुना दो एक सौ बीस, सोलह इधर आ गया, सोलह आठे एक सौ अट्ठाईस, तो एक सौ बीस और एक सौ अट्ठाईस कितना होता है, टू फोर्टी एट ही तो होता है। मतलब ए ऑप्शन में जो चेंजेस गिवन है उसी से ही मेरी इक्वेशन बैलेंस हो रही है। कैलकुलेटिव है, एग्जाम में कभी मत फर्स्ट राउंड में अटेम्प्ट करना, हमेशा सेकंड राउंड में ही ऐसे क्वेश्चंस को ऑप्ट करना। वो आपको नंबर देख देखते ही डर लगने लग जाएगा, डर लग रहा है ना मतलब छोड़ना है, ठीक है, फर्स्ट राउंड में, उसे फर्स्ट राउंड में अटेम्प्ट नहीं करना। नेक्स्ट, यहां पर भी सेम है, देखो चौदह सौ पच्चीस और दो सौ सतासठ, पाँच और तीन, ठीक है, चौदह सौ पच्चीस, दो सौ सतासठ, पाँच और तीन अगर इंटरचेंज कर भी देते हैं तो इधर दो सौ सतासठ आया, इधर तीन आ जाएगा, तो दो सौ सतासठ जो है वो तीन का मल्टीपल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट थोड़ी अप्रोक्सीमेशन में वैल्यू अगर मान के चलें, अगर 1425 यहाँ पर आ भी जाता है, जस्ट अ सेकेंड, 1425 आ गया, 1425 का कितना, पाँच गुना, 1425 का पाँच गुना, तो कितना हो जाएगा, इकहत्तर सौ पच्चीस, ठीक है, इकहत्तर सात हजार मान लो, ये वैल्यू बन जाएगी सात हजार। अगर पंद्रह चौदह सौ पच्चीस इधर आ गया, पहले ऑप्शन की बात कर रहा हूँ, तीन की जगह क्या आ गया, पाँच, तो ये सात हज़ार हो गया। रफली आइडिया लेके चलो, माइनस का सात हज़ार हो जाएगा। चलो नो डाउट दो सौ सतासठ जो है वो तीन से डिवाइड हो जाएगा, कितना रिजल्ट आ जाएगा वो भी मैं लिख लेता हूँ, एट्टी नाइन आ जाएगा। प्लस ये देखो क्या है, ये देखो क्या है, इसको हम मान लेते हैं पंद्रह छिक नब्बे, नौ हज़ार, ठीक है, दस हज़ार के करीब वैल्यू बनेगी। तो दस हज़ार माइनस सात हज़ार, तीन हज़ार हो गया। आंसर दे सकता है, ऐसे ही अप्रोक्सीमेशन अप्रोक्सीमेशन में ही आइडिया लगाना पड़ेगा। तो ये तीन हज़ार के करीब वैल्यू आ जाएगी। ये है पाँच सौ उनहत्तर का आठ गुना, ठीक है, उसे पाँच सौ भी मान लें, ये हो गया चार हज़ार, पाँच हज़ार के करीब ये वैल्यू आ जाएगी। ये तीन हज़ार के करीब है, वो पाँच हज़ार के करीब है। तो थोड़ा कैलकुलेशंस में गड़बड़ सी लग रही है मेरे को, बट फिर भी मैं इसे ऑप्ट नहीं करूँगा। सबसे पहले कैलकुलेशंस का डिफरेंस आ रहा है यहाँ पर, इसे ऑप्ट करके देखते हैं। छः सौ अठहत्तर दो सौ सतासठ, छः सौ अठहत्तर दो सौ सतासठ, ठीक है जी, और चार और आठ भी इंटरचेंज होंगे, वो उधर की तरफ रह गए। छः सौ अठहत्तर अगर दो सौ सतासठ के साथ इंटरचेंज होगा भी सही तो ये मेरा आंसर दे सकते हैं। चौदह सौ पच्चीस पाँच का भी मल्टीपल है, ये भी आंसर दे सकता है भाई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पाँच पंद्रह इक्यावन एक सौ उनहत्तर, सॉरी पाँच सौ उनहत्तर, पाँच और पंद्रह, अगर इधर पंद्रह आ भी जाता है।
तो क्या ये 1425 15 का मल्टीपल है? देखो ये अगर 15 का मल्टीपल है तो ये तीन और पाँच दोनों का मल्टीपल होना चाहिए। तीन का है, पाँच और दो सात, सात और पाँच बारह, ये है तीन का भी है फिर पाँच का भी होगा, ठीक है। तो ये पंद्रह का मल्टीपल है। देखो सी और डी में कॉमन नंबर्स है ना जो इंटरचेंज होने वाले हैं, तो मैं आपको एक आइडिया दे देता हूँ। अगर तो आप फर्स्ट राउंड में इसे अटेम्प्ट करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि नहीं ये फ्री के नंबर देगा, थोड़ा कैलकुलेटिव ही है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट आपको फ्री के नंबर मिलने वाले हैं, चाहे इसे Tier 1 में आ जाए चाहे Tier 2 में आ जाए। Tier 1 में आ जाएगा दो नंबर फ्री के मिलेंगे, Tier 2 में आ जाएगा तो तीन नंबर फ्री के मिलेंगे। आप ऑप्ट करना चाहते हो, मतलब आप क्वेश्चन को फर्स्ट गो में चाहते हो कि जल्दी से जल्दी सॉल्व हो जाए, तो कॉमन चेंजेस को अप्लाई कर दो। जैसे पाँच और पंद्रह यहाँ पर इंटरचेंज होने वाले हैं, आप इसे अप्लाई कर दो यहाँ तक। 1425 भाग इधर कितना आ जाएगा पंद्रह, इस पंद्रह की जगह क्या आ जाएगा पाँच। चलो सॉल्व करके देखते हैं। ये आ जाएगा पंद्रह नाया एक सौ पैंतीस, बचा सात, पंद्रह पाँच पचहत्तर, ठीक है, प्लस छः सौ अठहत्तर का पाँच गुना। अब मल्टीप्लाई करना मैंने आपको सिखाई दिया है, पहले 600 का पाँच गुना कितना हो गया तीन हज़ार, सत्तर का पाँच गुना कितना हो गया साढ़े तीन सौ, आठ का पाँच गुना कितना हो गया चालीस, तो तैंतीस सौ नब्बे आ गया ये। ये हो गया तैंतीस सौ नब्बे माइनस दो सौ सतासठ का तीन गुना, दो सौ का तीन गुना छः सौ, छः सौ प्लस एक सौ अस्सी सात सौ अस्सी, सात सौ अस्सी और इक्कीस कितने हो गए, सात सौ अस्सी और इक्कीस आठ सौ एक, ठीक है जी। तो ये कैलकुलेशंस बनी। अब इधर देखो और सिंप्लीफाई करें तो तैतीस नब्बे प्लस पचानवे कितना हो गया पाँच अठारह चौंतीस सौ पिचासी, माइनस करेंगे आठ सौ एक, चार आठ छः छब्बीस सौ चौरासी। इधर रिजल्ट आ रहा है टू सिक्स एट फोर जब मैंने पाँच और पंद्रह को इंटरचेंज किया, इज इक्वल टू। अब उधर बात आती है, या तो इक्यावन पाँच सौ उनहत्तर के साथ इंटरचेंज होगा या तो चार पाँच सौ उनहत्तर के साथ इंटरचेंज होगा। चार और पाँच सौ उनहत्तर तो भूल जाओ, क्यों? अगर इधर पाँच सौ उनहत्तर आ भी गया उसका फिफ्टी टाइम्स छब्बीस सत्ताईस हज़ार के करीब वैल्यू जाएगी, तो ये तो होगा ही नहीं कतई इस स्पेसिफिक इंटरचेंजेस के लिए, ठीक है। तो इक्यावन और पाँच सौ उनहत्तर ही हो सकते हैं। अगर इक्यावन और पाँच सौ उनहत्तर इंटरचेंज करेंगे, इसकी जगह फिफ्टी वन आ जाएगा। देखो क्या होगा, पाँच सौ का चार गुना दो हज़ार, दो हज़ार में जुड़ेंगे दो सौ चालीस, बाईस सौ चालीस, बाईस सौ चालीस और छत्तीस कितने हो गए, बाईस सौ चालीस और छत्तीस, बाईस सौ छिहत्तर, प्लस इक्यावन का आठ गुना कितना हो गया चार सौ आठ। देखो यूनिट प्लेस भी क्या बन रहा है आपके पास, आठ बन चार बन रहा है। ये देखो आठ और छः चौदह, हासिल एक, सात और एक आठ, चार और दो छः, ये देखो आया।
मैच कर गया ना रिजल्ट। तो मतलब जहां पर कॉमन इंटरचेंजेस हो ना, हमेशा उसी से आप ऑप्ट कर सकते हो क्वेश्चन का सॉल्यूशन निकालना। टाइम कंज्यूमिंग ज़रूर है, पर दिक्कत वाली बात नहीं है, वहाँ से आएगा आंसर। मतलब इसका इतना भी नहीं मतलब जल्लाद बना हुआ एग्जामिनर कि आपको इतना कॉम्प्लेक्स लेवल का क्वेश्चन देगा। थोड़ा रहम दिल है वो, वो कहाँ पर रहम दिल बन रहा है ऐसे क्वेश्चन के साथ, ये देखो, ठीक है। ऑप्शन है उसने थोड़ा सिंप्लीफाई करके दिए हैं आपको। बाकी फर्स्ट राउंड में मैं कभी भी सजेस्ट नहीं करूंगा कि नंबर्स को देख के थोड़ा कैलकुलेटिव है तो नंबर को देख के अगर आपको डर लगता है तो छोड़ दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इसे रहने ही दो। जितना टाइम आप इस पे देंगे ना, इतने में आपके क्वांट सेक्शन के दो तीन क्वेश्चन हो जाएंगे, क्योंकि ये कैलकुलेटिव है और कैलकुलेशंस में भी मिस्टेक्स कर ही सकते हो आप, जल्दबाजी में करोगे तो गलतियां होंगी। If plus means minus minus, ये तो नॉर्मल इंटरचेंजेस वाली चीज़ें आ गई, बट यहाँ पर क्या है, हमें यहाँ पर ये बताना है ये क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सी संख्या आएगी, क्योंकि रिजल्ट ऑलरेडी गिवन है, तो थोड़ा रिवर्स सिचुएशन में है, तो कोई बात नहीं, सिंप्लीफाई कर लो। तो क्या बनेगा, बहत्तर मल्टीप्लाई का मतलब क्या है, प्लस उन्नीस, डिवाइड का वहाँ पर मतलब क्या है, डिवाइड का मतलब है मल्टीप्लाई, तेरह प्लस सोलह, सॉरी प्लस नहीं, प्लस का मतलब क्या है माइनस, प्लस की जगह यहाँ आएगा माइनस, तेरह माइनस सोलह, माइनस का मतलब क्या है, माइनस का मतलब है डिवाइडेड बाय, इसको मैं एक्स मान लेता हूँ, ठीक है। डिवाइड का मतलब क्या है, मल्टीप्लाई पंद्रह, और मल्टीप्लाई का मतलब क्या है, plus, is equal to two sixty six. ये सभी को ऐसे ही सॉल्व करना पड़ेगा, ओके। चलो सॉल्व करते हैं। तो बहत्तर में कितना जुड़ेगा, एक सौ नब्बे और फिफ्टी सेवन, कितना हो गया, two forty seven, two forty seven minus का सिक्सटीन डिवाइडेड बाय एक्स, ऐसे कर दूं, गुना पंद्रह प्लस सात, ठीक है जी, ऐसे लिख दिया मैंने। अब देखो होगा क्या, दो सौ सैंतालीस और सात, ठीक है, सारी ऐड ही हो रही है ना वैल्यू, तो सात और सात चौदह, चौदह और दो कितना हो गया सोलह, कैरी फॉरवर्ड वन, सात और चार ग्यारह और एक कितना हो गया बारह, कैरी फॉरवर्ड वन तीन, तीन सौ छब्बीस माइनस की ये वैल्यू होगी, देखो ये वाली सारी वैल्यू होगी माइनस की, इस माइनस को मैं उधर ले जाता हूँ, दो सौ छियासठ को इधर ले आता हूँ, तो तीन सौ छब्बीस माइनस दो सौ छियासठ इज इक्वल टू किसके बनेगा, सोलह बटा एक्स गुना पंद्रह, ये चीज़ बन जाएगी, ठीक है। चलो तीन सौ छब्बीस में से दो सौ छियासठ माइनस करते हैं, पहले छब्बीस माइनस करो, या डायरेक्टली अगर करना चाहें तो कितना आएगा, साठ, तीन सौ छब्बीस में से साठ छिया दो सौ छियासठ माइनस करो, साठ ही आएगा। तो किस तरह से आएगा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दें तो इसका रिजल्ट हो गया साठ। सिंपली कह दो, या अगर दो सौ छियासठ में साठ माइनस करोगे तो ही तीन सौ छब्बीस आएगा। तो किस तरह से लिखेंगे, सोलह गुना पंद्रह, थोड़ा कैलकुलेटिव है क्योंकि क्वेश्चन मार्क की जगह हमें डिटरमिन करना है क्या आएगा, बटा साठ इज इक्वल टू एक्स। तो पंद्रह चौके साठ, चार चौके सोलह, तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू आ जाएगी फोर। ठीक है, नॉर्मल कैलकुलेशंस के ऊपर है, सभी ऐसे ही करेंगे, मैं भी ऐसे ही करूँगा, आप भी ऐसे ही करेंगे, या तो ऑप्शन के थ्रू उठा लो, और क्या हो सकता है फिर। What will be the value of the following expression if x multiply and minus are interchanged and plus and divide are interchanged? ठीक है, मल्टीप्लाई को प्लस के साथ माइनस के साथ इंटरचेंज करना है, प्लस को डिवाइड के साथ। तो देखिए यहीं पर ही कर सक, कर रहा हूँ मैं इक्वेशन में ही चेंजेस, तो लिख ही देता हूँ। दो सौ प्लस सौ मल्टीप्लाई हो रहा है माइनस के साथ, माइनस का तीन सौ डिवाइड हो रहा है प्लस के साथ, प्लस दो सौ प्लस हो रहा है किसके साथ, डिवाइड के साथ, माइनस हो रहा है मल्टीप्लाई के साथ, माइनस चालीस। चलो इक्वेशन सॉल्व कर लो। ये कितना हो गया तीन सौ, देखो ये तीन सौ है, ये तीन सौ है, इसको ख़त्म करो सभी को। ये दो सौ भाग दस, बीस, बीस गुना दो कितना हो गया चालीस, चालीस माइनस चालीस रिजल्ट इज ज़ीरो. ठीक है जी, रिजल्ट कितना आ गया ज़ीरो। टोटली आपका कैलकुलेशंस के ऊपर बेस्ड है। ठीक है, तो दैट्स इट. ये हमारा आखिरी क्वेश्चन था इस सेशन का। हालांकि मैंने लास्ट स्लाइड यहाँ पर ऐड ऑन नहीं की, भूल गया, चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और कैसा लगा सेशन कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। खुद से पीडीएफ को सॉल्व करना, तो मैं आपको बता देता हूँ पीडीएफ का सोर्स क्या रहेगा। ऐप डाउनलोड की हो रखी होगी आपने, अंडरस्टूड है, नहीं की तो कर लो। उसमें आपको यूट्यूब पीडीएफ नाम का एक टैब मिलेगा। ठीक है, यूट्यूब पीडीएफ का नाम का एक टैब मिलेगा, उस पर जैसे ही आप उसे ओपन करेंगे उसी के अंदर आपको जून दो हज़ार तेईस का फोल्डर मिलेगा। क्योंकि ये वीडियो जून दो हज़ार तेईस में जा रही है तो जून दो हज़ार तेईस का फोल्डर मिलेगा। उसी फोल्डर में इस सेशन की आपको पीडीएफ मिलेगी मैथमेटिकल ऑपरेशन के नाम से। खुद से पहले सॉल्व करके देखो, अगर आप कहीं से भी नहीं पढ़ रखे हो पहले, फर्स्ट टाइम मैथमेटिकल ऑपरेशन देख रहे हो, तो पहले आप असाइनमेंट ये जो है वो वीडियो जो है वो कंप्लीटली देख सकते हो, उसके बाद खुद से सॉल्व ज़रूर करना। एग्जाम से पहले दो तीन बार निकाल ली ना, मोर देन इनफ है। इस असाइनमेंट को दो तीन बार कर लो, दैट्स इट, कभी भी मार नहीं खाओगे। बट जो करने का तरीका है उसे ध्यान से फॉलो करना, क्योंकि यहाँ पर अप्रोच मैटर करती है कि कम से कम टाइम में कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है। बाकी आपको मेरी बुक के बारे में तो पता ही है, भरमार लगा हुआ है उसमें, क्वेश्चंस का भंडार है, करना चाहते हो तो उसे भी फॉलो कर सकते हो। ठीक है, उस बुक का लिंक भी आपको ऐप के अंदर अवेलेबल है।
तो कैसी लग रही है सीरीज़ बताइएगा ज़रूर। बहुत से टॉपिक्स हम कवर कर चुके हैं, जल्दी ही सीरीज़ के हम एंड छोर पे पहुंचने वाले हैं। पेंडिंग टॉपिक्स को भी जल्दी कवर अप कर लेंगे, ठीक है, एग्जाम से पहले पहले, उम्मीद पूरी है, दिक्कत वाली बात नहीं है, सब कुछ कवर हो जाएगा, टेंशन मत लेना। रिजल्ट पे फोकस कर रहे हैं हम, ठीक है, सिलेक्शंस मैटर करेंगे। ओके, बहुत से बच्चे सिलेक्ट होंगे, फिंगर क्रॉस्ड, ठीक है, क्योंकि अपनी तरफ से तो पूरा जोर लगा रहे हैं। ओके, चलो इस सेशन में इतना ही, बाकी जल्दी ही मिलते हैं अगले नए चैप्टर के साथ, बेहतरीन क्वेश्चन के साथ। बने रहिएगा, stay tuned, take care guys, good luck.